हेलो एवरीवन, स्वागत है pw OnlyIAS में एक और नया चैप्टर, चैप्टर नंबर 26। इस बुक के पार्ट 3 का 26वां चैप्टर है। अदरवाइज संविधान में पार्ट 5 में आता है the supreme court. अब supreme court से शुरू होगा हमारे सेंटर हायर लेवल की जुडिशरी का प्रोसीजर, सारा प्रोसेस। और बहुत बहुत ही उम्दा चैप्टर है, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इसका एग्जाम्पल ये है कितनी इंपॉर्टेंस रखता है कि देख लो क्वेश्चंस भर भर के क्वेश्चंस आए हैं। यूपीएससी का बहुत ही ज्यादा फेवरेट टॉपिक है और मेरा पर्सनल फेवरेट टॉपिक भी है जुडिशरी। खैर, तो क्वेश्चन सारे बाद में देखेंगे लास्ट में। अभी चलते हैं हम अपनी कहानी पे। तो हमारी कहानी शुरू होती है बहुत पीछे से। कैसे शुरू हुई? जब हमने देखा कि हमें आदित्य सर ने पहला चैप्टर पढ़ाया था, उसमें रेगुलेटिंग एक्ट पढ़ा था हमने 1773, ठीक है, जिसमें कल्पना करी गई थी कि हां एक supreme court होना चाहिए जिसकी सीट होगी उस समय कैलकाटा में। अब वो ये supreme court बना है ब्रिटेन के आए हुए एक एक्ट की वजह से, जिसका नाम था रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773। हमारे इस बुक के पहले चैप्टर का पहला पेज ही होगा, वहीं आपको मिल गया होगा इसमें। अब उस समय ये बताओ मुझे कि यहां पे हमारे इंडिया के जो ब्रिटिश ऑफिशियल थे, वो हाईएस्ट ऑफिसर, वो कौन थे और उनकी डेजिग्नेशन क्या थी, ठीक है। अब इस supreme court के ऊपर सारी जिम्मेदारी दे दी गई कि आपके पास है पूरी जिम्मेदारी, पूरा पूरा जुरिस्डिक्शन है इसके कलकत्ता का, और आप हो खुद ही से एक कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड भी हो। अभी आगे देखेंगे ये सब क्या होता है, कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड क्या होता है, जुरिस्डिक्शन क्या होता है, इनके पास अथॉरिटी कितनी है, क्या सब है, सब इनके पास जो पावर आनी शुरू हुई वो इस एक्ट के तहत आई। ऐसी बिल्डिंग में हमने सोचा कि हाँ जो कलकत्ता प्रेसिडेंसी है यहां पे एक ऐसी बना लो और यहां से ही हमारे इस समय जजेस बैठेंगे। अब मुझे आप ये बता दो, जब ये पहली बार जब ये supreme court बना था कलकत्ता में, तो इसमें एक चीफ जस्टिस तो होंगे ही होंगे, प्लस कितने और चीफ जस्टिस थे शुरू में? बस ठीक है, याद आना शुरू हो गया होगा, कहानी बहुत पीछे से चल रही थी। फिर हमने supreme court को और उभरते हुए देखा। शुरू में supreme court के पास ज्यादा पावर नहीं थी वहां पे। याद है जब कंपनी रूल के तहत, कंपनी रूल में एम्प्लॉइज जो है कंपनी के सर्वेंट हैं, जो वहां के गवर्नर साहब हैं, उनके अपने काउंसिल पे भी supreme court का कोई बस नहीं चलता था, कोई रेवेन्यू मैटर पे supreme court का हाथ नहीं चलता था। वहां पे क्या होता था, वो पर्सनल लॉज जो उस समय के पर्सनल लॉज होते थे उनके तहत supreme court इंसाफ दिलवाता था। याद आया जब उस समय कैलकाटा में, यानी कि बेसिकली बंगाल, बिहार, उड़ीसा में जब कोई जुडिशियल ऐसी इंस्टीट्यूशन नहीं थी, तब supreme court आई और इस supreme court के पास थोड़ी थोड़ी पावर देना शुरू किया गया। यही पावर हमने देखा, ये हमने इंग्लैंड से सीखा है कि इंग्लैंड में जो एक जुडिशरी है वो वहां पे जैसे फंक्शन कर रही है उसी का एक प्रारूप यहां बना लेते हैं, देखते हैं उसका नाटकीय रूपांतरण। अभी पूरे पूरी तौर से पूरी पावर नहीं दी गई, जैसे supreme court जैसा नाम होना चाहिए वैसी पावर हो, वो तो नहीं आई। अब हमने देखा कि जब ये फॉर्म हुई तो इसने सुने और डिसाइड किए ऐसे criminal charges as well as to entertain, decide, hear all cases and proceedings in Bengal, Bihar and Orissa.
ठीक बात आ गई। यहां पे हमने देखा कि इनको पावर देनी शुरू कर दी गई है धीमे धीमे, क्योंकि ब्रिटेन ऑफिशियल्स वहां बैठ के कहते थे कि अभी इंडिया में कोई ऐसी जुडिशियल इंस्टीट्यूशन है नहीं जो कॉमन इंग्लिश लॉ का पालन ना करने वालों पे सजा का प्रावधान निकाले, ऐसी कोई बॉडी थी नहीं। तब supreme court आके हमारे सामने यहां खड़ी होती है। उस समय तक मुंसिफ अदालतें वगैरह होती थी, अपने पंचायतें होती थी, अपने और बाकी छोटे छोटे कोर्ट्स होते थे, लेकिन वो इनफॉर्मल थे, वो फॉर्मल नहीं थे। फिर किंग जॉर्ज the third के सील के साथ हमने देखा कि हाँ, एक supreme court की एस्टेब्लिशमेंट हुई है मद्रास में भी और बॉम्बे में भी, अपनी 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 प्रेसिडेंसी में 1800 और 1823 में। पर 1773 में हमारा एक पहला supreme court कलकत्ता में आ ही गया। कलकत्ता में ही क्यों? क्योंकि कलकत्ता उस समय 1773 में इंडिया की ब्रिटेन प्रोविंसेस की गद्दी थी, सीट ऑफ पावर थी कैलकटा, यानी बंगाल बिहार। अब क्यों बंगाल बिहार के बारे में हमेशा क्यों जिक्र करते हो सर? बात ऐसी है, आप शुरू से सोच के देखो कि बंगाल बिहार उड़ीसा ऐसे एरिया हैं जहां पे बहुत ज्यादा पैसा है। उस समय का पैसा आप कैसे नापोगे? फसल से नापोगे, वहां की रिहाइश के लोगों की रिहाइश से नापोगे, वहां की इससे नापोगे कि यहां पे लोग कितने खुशहाल हैं। तो हमने देखा कि यहां पे इतनी सारी नदियों का डेल्टा बन रहा है, सुंदरबन रिजर्व्स हैं वहां पे, फॉरेस्ट हैं वहां पे, इतना अच्छा वहां फर्टाइल सॉइल है। और यहां तक कहते थे वहां के लोग कि अगर आप कहीं कुछ ऐसा कुछ बोल भी दोगे तो वहां से कोई नया आदमी पैदा हो जाएगा। ठीक है, मतलब वहां की मिट्टी इतनी उपजाऊ है, तो वहां पे इतनी ज्यादा फसल है। बिहार उड़ीसा उस समय के जो प्रोविंस थे वहां पे बहुत ज्यादा खनन भी होता था, मिट्टी का भी और बाकी मिनरल्स का भी। तो वहां पे देखो फसलें खूब हो रही हैं और वहां पे पैसा भी लोगों पे खूब है। अब यानी कि वहां के लोग काफी अच्छे ओहदे पर हैं। और बंगाल में ही पहली बार जाके नवाब भी जाके अलग हो गए थे मुगल सल्तनत से। फिर हमने देखा कि अच्छा जब ऐसा हो रहा है मतलब यानी बंगाल में पावर है, बंगाल में सी पोर्ट्स भी हैं, बहुत सारी वहां से ट्रेड भी हो रहा है। तो बंगाल में ही ब्रिटेन जब आया, ब्रिटेन ने जब अपने अधीन किया किसी एक बहुत बड़ी बैटल के बाद, जब इस पे बंगाल बिहार उड़ीसा पे इनकी पूरी हुकूमत छाने लग गई, तब इन्होंने बंगाल में चुना कलकत्ता को कि भाई कलकत्ता होगी हमारी सीट ऑफ पावर। अब यहां से ये गवर्न होना शुरू हुआ, लेकिन सिलसिला 1764 से ही शुरू हो चुका था। 73 में जाके इन्हें याद आया कि अरे यार एक supreme court भी तो लेके आओ, कौन कौन कोई कोई कुछ भाई कोई ऐसे कोई जुर्म कर रहा है, कुछ अपराध कर रहा है, कौन सजा देगा, इतना काम इतना समय नहीं है गवर्नर जनरल साहब के पास। फिर हमने supreme court का यहां पे उद्घाटन होते हुए देखा। ठीक बात है। अभी ये कहानी बहुत पीछे गए, थोड़ा सा आगे आते जाओ, आजादी पास आ रही है हमारे। हमने देखा कि हमारे फ्रीडम फाइटर्स ने आखिरकार लड़ झगड़ के पूरी पूरी ताकत के साथ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 पास करवा लिया है। अब इस 1935 एक्ट में, जो कि हमारे संविधान का एक मोटा मोटा खाका था इनिशियली ही, वहां पे बात हुई थी कि हाँ एक फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया बना लो, इसमें ऐसे खूब सारे जजेस बैठेंगे हमारे। और उस समय ये काला बिल्कुल चोगा पहन के, काला कोट पहन के, व्हाइट बैंड लगा के अच्छे खासे, अब ये जज पूरे फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया जिसकी सीट अभी तय नहीं है, तो ये होगी एक देश की सबसे हाईएस्ट बॉडी।
हमने बोला कि ना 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 ना, आजाद तो होने दो, फिर इसको फेडरल कोर्ट तो नहीं बोलेंगे हम, ठीक है। फिर जब इस इवेंट से हमारा मार्क हो गया कि हाँ इंडिया का पहला सेंट्रल जुडिशियल इंस्टीट्यूशन स्थापित होने जाएगा, कब होगा कैसे होगा अभी आगे देख लेंगे, लेकिन इस एक्ट ने कह दिया है कि होना तो है। और ये एक्ट कहां से आया है? ये एक्ट आया है ब्रिटेन से। ब्रिटेन के उस समय सेक्रेटरी ऑफ स्टेट कौन थे जिन्होंने उस समय ये इस एक्ट को पास करवाया? ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट थे वो। और इसके साथ ही इंडिया में जो उस समय वाइसरॉय थे वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर इस फेडरल कोर्ट के पास जुरिस्डिक्शन होना चाहिए सारे डिस्प्यूट्स को सॉल्व करने का बिटवीन प्रोविंसेस एंड स्टेट्स, जो हमारे फेडरल स्टेट्स हैं, and hear appeal against judgments from higher courts, जो उस समय हाई कोर्ट चल रहे हैं। अब एक फेडरल कोर्ट तो बोल दिया हमने, जो होगा कहीं, कहां होगा, दिल्ली में होना चाहिए खैर, लेकिन उस समय मद्रास में, बॉम्बे में, पंजाब में या और कहीं और जो हमारे ब्रिटेन के प्रोविंसेस थे वहां पे भी हाई कोर्ट चल रहे थे अपने अपने, लोअर कोर्ट चल रहे थे अपने अपने। फिर हमने सोचा कि एक धागे में पिरोना शुरू करते हैं, तो जो नीचे वाले जो कोर्ट्स होंगे वो जो केसेस का फैसला दे रहे होंगे अपने अपने जुरिस्डिक्शन में, अपने अपने पावर के तहत, अगर उन फैसलों के खिलाफ किसी को कहीं जाना है तो कहां जाए? तो पहले तक होता था कि अगर यहां से ऊपर जाना है तो वो जाते थे प्रिवी काउंसिल के पास। हमने कहा अब नहीं होगा, अब यहां के ऊपर, इसके ऊपर के फैसले जाएंगे फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया में, ठीक है। जुरिस्डिक्शन वाज लिमिटेड, अभी भी decisions were subject to review by the Privy Council. ये प्रिवी काउंसिल क्या चीज है सर? तो प्रिवी काउंसिल ऐसी बॉडी हुई जिसमें क्या होंगे, वाइसरॉय साहब होंगे, जिसमें इंग्लैंड के बड़े बड़े राजे अधिकारी होंगे, मंत्री मंत्री होंगे। तो इसको हम बोलेंगे प्रिवी काउंसिल, कि छोटा सा काउंसिल है, बहुत ही प्राइवेट मेंबर्स का ग्रुप का एक ये बॉडी है, और ये तय कर रही होगी 1935 में, अभी आजाद नहीं हुए हैं, अभी भी ब्रिटेन की तो हुकूमत चली रही है ना, तो क्या हो रहा है कि यहां इस समय अगर ये एक्ट पास हुआ है, this means कि अगर कि ये तो पास किया इनके ब्रिटेन के लोगों ने, तो ब्रिटेन के लोग फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया के डिसीजंस को सुपरवाइज भी कर रहे होंगे, जो फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया बनाना चाह रहे हैं यहाँ पे, हमारे इंडिया के जुडिशियल सिस्टम का सबसे बड़ा हाईएस्ट इंस्टीट्यूशन। अब यहां पे जो डिसीजन ये ले रही होगी बॉडी, तो इस बॉडी को डिसीजन लेने का अधिकार तो है, कितना है वो कम है, और जो डिसीजन ले भी रही होगी वो डिसीजन रिव्यू किए जा रहे होंगे बाय the privy council. ये मान लो इसको, ये ब्रिटेन, ये इस समय ब्रिटिश इंडियन गवर्नमेंट है, ठीक है। तो एक ऊपर मतलब जुडिशरी के ऊपर भी हम देख रहे हैं कि एक एग्जीक्यूटिव की उस समय भी लहर चल रही है, वो अभी भी ऊपर ऊपर बैठे हुए हैं जुडिशरी के, अभी भी जुडिशरी इंडिपेंडेंट नहीं हो पाई है। फिर हमने देखा कि इन्होंने इंटीग्रेट तो किया है जुडिशल सिस्टम को। ये क्या होता है इंटीग्रेट करना? इंटीग्रेट करना होता है मतलब समाहित करना, एक साथ लेके आना। अब इन्होंने क्या किया, decisions made by higher courts are binding on the lower courts, ऐसे ही हो जाती है इंटीग्रेशन। अब मान के चलो कि कोई एक बहुत बड़ा इंस्टीट्यूशन है, कोई एक बहुत बड़ी संस्था है, तो वहां पे क्या होगा, जो ऊपर जो बॉस होंगे वो जो डिसीजन लेंगे बाकी सारों को मानना पड़ेगा, क्योंकि वो उनके अधीन है, क्योंकि वो उनके डायरेक्ट रिपोर्टिंग में है। तो अब क्या हो रहा है कि ऊपर से जो डिसीजन आ रहा है वो सब पे बाइंडिंग है। अब इसीलिए हमने देखा कि अच्छा, अगर ये जुडिशरी को इंटीग्रेट करना है, इसका मतलब ये होना चाहिए कि ऊपर वाली जो बॉडी होगी, जो बड़ी बॉडी होगी, जैसे ये बॉडी है, ये रही, तो supreme court यहां पे ऊपर बैठी है। supreme court ने अगर कोई डिसीजन लिया तो इनके नीचे के सारों को वो डिसीजन मानना पड़ेगा, ठीक बात। अब हाई कोर्ट्स को, हाई कोर्ट्स के नीचे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, सेशन कोर्ट, सत्र न्यायालय, इन्हें कहते हैं जिला न्यायालय कहते हैं, सबऑर्डिनेट कोर्ट्स होंगे, फैमिली कोर्ट्स होंगे, सिविल कोर्ट्स होंगे, बहुत सारे कोर्ट्स होंगे, ठीक है। और नीचे चलो, सिविल जज होंगे इसमें, मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट होंगे इसमें। तो यानी कि ये जितने जो इसमें लैडर में, इस फूड चेन में जितने ये नीचे हैं, इनको अपने ऊपर वालों की तो बात माननी माननी है। ऐसे हो जाती है इंटीग्रेट। जैसे आर्मी, अब आर्मी में अगर जनरल साहब कोई आदेश दें तो वो आदेश मेजर लेफ्टिनेंट के पास भी, कैप्टन के पास भी, कर्नल के पास भी, सब सारे नीचे जितने उनके कमांड में हैं, लोएस्ट रैंक तक सबको ये बात माननी पड़ेगी उनकी, क्योंकि जनरल साहब ने बोला है और जनरल साहब के ऊपर कोई है ही नहीं। तो अब ऐसा नहीं होगा कि कर्नल साहब बोल दें कि ऐसा है आज से मेरी आर्मी ऐसे करेगी, नहीं, आर्मी नहीं कर, अब कर्नल साहब की आर्मी कैसे कर लेगी, कर्नल साहब की आर्मी है ही नहीं, वो तो जनरल साहब के पूरे डायरेक्शन में रहती है पूरी आर्मी। तो ऊपर से टॉप डाउन फ्लो होता है, the orders and decree and powers, सारे के सारे जितने ऊपर से ऑर्डर आते हैं, ठीक है। Now all the lower courts, जितने ये लोअर कोर्ट्स हैं, from the gram panchayat to the high courts. Gram panchayat याद आया, बिल्कुल निचले स्तर पे, ग्राउंड लेवल पे जो ग्राम सभाएं होती है, ग्राम पंचायत होती है, वहां पे क्या होगा, ये are integrated into the Supreme Court of India. ऊपर से लेकर नीचे तक को एक साथ पिरो दिया गया कि तुम इसके, कि तुम इनके नीचे हो, तुम इनके नीचे हो, तुम इनके नीचे हो, तुम इनके नीचे हो, ऐसे करके। अब ठीक है, यूएस में ये चीज उल्टी हो गई। यूएस में हमने देखा कि ये लोग तो आजाद हो लिए बहुत पहले ही, इन्होंने क्या किया है, इन्होंने अपने यहां बाइफर्केशन किया हुआ है। That is, वहां पे डबल सिस्टम है ऑफ कोर्ट्स इन यूएसए। ये क्या हुआ सर, ये ऐसा हुआ कि एक तो ये पूरा यूएस मान लेते हैं इसको। अब इस यूएस में अलग अलग स्टेट्स हैं, 50 स्टेट्स हैं इसमें। तो इसमें टेक्सास है, कैलिफोर्निया है, मोंटाना है, आयोवा है, जितने सारे स्टेट्स हैं, हर स्टेट में अपना अपना supreme court है। इन सारे स्टेट्स के पास एक यहां भी होगा, एक यहां भी होगा, यहां भी होगा, यहां भी होगा, यहां भी होगा। अब यहां पे क्या हो रहा है, जो आपको अगर थोड़ा बहुत याद हो पुराने लेक्चर तो पता होगा आपको कि जो स्टेट्स हैं वहां के स्टेट्स थोड़े से ज्यादा पावरफुल हैं, जैसे इंडिया में नहीं है, ठीक है। तो वहां के स्टेट्स के पास अपना अपना संविधान है, अपना अपना झंडा है, अपनी अपनी नागरिकता है, ऐसे ही अपनी अपनी वहां पे supreme court भी है उनके पास, हर छोटे छोटे स्टेट के पास, भले ही वो छोटा सा स्टेट हो, चुटकू सा, South Carolina, North Carolina, Washington, Washington DC नहीं, वॉशिंगटन स्टेट भी है एक, तो ऐसे हर स्टेट के पास अपना अपना supreme court भी है। अब वो सारे जो supreme court होंगे जो उन उन स्टेट्स में हैं, वो उन्हीं उन स्टेट्स का कानून का पालन करवा रहे होंगे।
वो ऐसा नहीं होगा कि वो यूएस के संविधान को मनवा दें, नहीं नहीं, यूएस के संविधान को मनवाने के लिए वहां पे सेपरेट एक फेडरल कोर्ट ऑफ यूएस है, जो supreme court ऑफ यूएस है, ठीक है। वहां पे 9 जजेस का स्ट्रेंथ रहती है, अब शायद बढ़ गई है तो, लेकिन क्या है वहां पे बाइफर्केशन है कि जो स्टेट के कानून होंगे वो स्टेट के supreme court और नीचे उसके कोर्ट सारे मनवाएंगे। जो नेशनल लेवल के कानून होंगे, जैसे अगर वहां के रिजर्व बैंक को अगर कुछ बात बोलनी है, अगर वहां की आर्मी को कुछ बात बोलनी है, अगर वहां के एम्बेसडर, अगर वहां के किसी और फॉरेन अगर ट्रीटी के बारे में बात करनी है, तो बात करेगा यूएस का अपना Supreme Court of India, Supreme Court of US. अब वहां पे टेक्सास का supreme court ये नहीं बोलेगा कि यूएस की आर्मी इराक में ना जाए, नहीं, वो नहीं बोल सकते। पर जो फेडरल कोर्ट ऑफ यूएस है, जो supreme court ऑफ यूएस है, जो एक ही होगा, वो बोल सकता है ये बात, ठीक है। तो इसलिए वहां पे हम कहते हैं वहां पे डबल सिस्टम ऑफ कोर्ट्स है यूएस में। कैसे? Federal laws are enforced by the federal judiciary and the state laws are enforced by the state judiciary. ठीक बात आई बात समझ में? बहुत आसान है। यहां पे हमारा इंडिया और यूएस का सिस्टम जो है थोड़ा सा डिफर करता है। अब हमने क्या बोला कि हम इसको करते हैं पहले तो रिप्लेस इस वर्ड को, ये वर्ड नहीं अच्छा लग रहा हमें, हमें वर्ड अच्छा लगता है supreme court, ठीक है। तो हमने जब हम गणतंत्र हुए, जैसे ही हम आजाद हुए, हमारा संविधान तो फोर्स में आ गया था ऑन 26 जनवरी 1950, ठीक है। फिर 2 दिन बाद ही 28 जनवरी को हमारा supreme court का इनॉग्रेशन हो गया है। अब आपको याद होगा, मैंने अभी एक दो क्लास पहले बताया भी था कि supreme court की जो उस समय की जो बिल्डिंग थी वो तैयार नहीं थी। तो इत्तेफाक से, और जिस दिन हमने वो क्लास पढ़ी थी वो दिन भी बहुत इंपॉर्टेंट था, तो इत्तेफाक से हमारा supreme court फंक्शन होता था in the very building of parliament, हमारा सर्कुलर हाउस। तो वहीं उसी प्रेमिसेस में सोचो, एक तरफ से एग्जीक्यूटिव काम कर रही है, वहीं लेजिस्लेचर भी काम कर रही है, और वहां के एक ब्लॉक में supreme court भी काम कर रही है, हमारी जुडिशरी काम कर रही है। तो हम कितना भी सेपरेशन ऑफ पावर बोल रहे हैं, कितना भी डिवीजन ऑफ पावर बोल रहे हैं, लेकिन एक मौका था, एक समय था जब तीनों ऑर्गन्स को पूरे यूनिसन के साथ, पूरे यूनिसन कहते हैं, यूनिसन माने एक साथ, तो यूनिसन में रह के काम करना पड़ रहा था। अब ठीक है, काम किया इन्होंने, तो supreme court का उद्घाटन हो गया, supreme court का एग्जिस्टेंस आ गया, सामने आ गया। अब पहली सिटिंग हुई थी 28 जनवरी 1950 को, जब फीता काटा गया था, ठीक है। Now the jurisdiction of the Supreme Court is greater than the federal court है हमारे यहाँ, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया जो फेडरल कोर्ट तो भैया ऐसा होता है कि वहां पे तो कुछ ज्यादा स्टेट लॉज वो नहीं बनवा सकते, पर supreme court के पास यहाँ पे फुल अथॉरिटी है, फुल ऑटोनॉमी है। Now Supreme Court has replaced the British Privy Council as the highest court of appeal. याद आया ब्रिटिश प्रिवी काउंसिल? अभी अभी पिछले स्लाइड पे देखा था हमने कि ब्रिटिश के कुछ आला अधिकारी, कुछ अफसर ऐसे थे, हुक्मरान, जो supreme court के उस समय के supreme court के 1935 के समय की, तो वो supreme court के डिसीजंस को भी मॉनिटर करते थे, सुपरवाइज करते थे। उन्हें लगता था अगर supreme court सही से काम नहीं कर रही है, लाओ ऊपर ले आओ फैसला हमारे पास, हम इसको सही कर देंगे। तो वो समझते थे खुद को एकदम लाड साहेब कि उनके ऊपर तो कुछ भी नहीं है, वही है जो नोबल आदमी है इस समय, तो उन्हीं की चल रही है। अब हमने कहा ये सब हटाओ, ये सब बेकार की बातें, supreme court हमारा है, supreme court सब कुछ संभाल लेगा, supreme court के पास फुल अथॉरिटी है, फुल पावर है। Now article 124 से लेके 147 in the part 5 of the constitution, दो तरह से पार्ट चल रहे हैं। laxmikant की आपकी बुक का पार्ट 3 में आता है ये चैप्टर, वो तो ठीक है, वो तो बुक का नॉमेनक्लेचर ऐसा है, ठीक है, पर जो कॉन्स्टिट्यूशन है, हमारा संविधान है, उसमें पार्ट 5 में जिसमें यूनियन भी है पूरा, बाकी हमारा president, prime minister, council of minister, पूरा यूनियन गवर्नमेंट भी है, उसी में यूनियन गवर्नमेंट के आगे supreme court भी है। पार्ट 5 में ही आता है, जिसमें जिस पार्ट 5 का नाम है the union, ठीक है। अब यहां पे हमारे इन सारे आर्टिकल्स के अंदर यह तय हो चुका है कि हमारे supreme court का ऑर्गेनाइजेशन कैसा होगा, कितनी इंडिपेंडेंस है इनके पास, कहां तक जुरिस्डिक्शन है इनके पास, क्या पावर्स हैं, कैसी प्रोसीजर होगी इनकी, सब चीजें इसमें सारी यहां पे सारी डिफाइन कर दी गई हैं। और काफी चीजें बोल दी गई कि जो अभी हम डिफाइन नहीं कर पा रहे हैं, जो आगे आने वाले समय में बदल जाएगी, वो चीजों को हम पार्लियामेंट के ऊपर छोड़ देंगे कि पार्लियामेंट उस समय अपने हिसाब से, समय के अनुसार, स्वादानुसार चीजें उसमें सही कर ले जब उनको जो करना हो, ठीक है। तो parliament is also authorised to regulate them. कब कब कितने जजेस होने चाहिए, जजेस की सैलरी कितनी होनी चाहिए। अब संविधान तो लिख दिया गया 1950 में, तब की सैलरी अब थोड़ी चलेगी, उस समय तो सैलरी मिलती थी 16-32 रुपए, तो अब उससे तो बढ़ना पड़ेगा आगे। अब जब आज तो हम आगे आ चुके हैं, ठीक है। अब आगे चल के जब पार्लियामेंट के ऊपर जिम्मेदारी आती है कि साहब बताओ चीजें सही करो, तो फिर पार्लियामेंट का ठीक है हम कर देंगे, लाओ करते हैं। ऐसे ही जैसे supreme court की कॉम्पोजिशन, तो supreme court की कॉम्पोजिशन माने supreme court में कितने जजेस होने चाहिए। तो supreme court की जो स्ट्रेंथ संविधान में फिक्स थी वो थी 8, 1 CJI plus 7 other जजेस, 1 + 7। जब पहला supreme court बना था 1773 में तो कितने थे, 1 प्लस वो, वहां से बढ़ के हम पहुंच चुके हैं 1 + 7 पे। अब पार्लियामेंट ने समय समय पे प्रोग्रेसिवली इस नंबर को इंक्रीज किया गया है। कैसे कैसे किया है उन्होंने? उन्होंने किया है 1956 में 10 किए गए, आजाद होते ही 6 साल के अंदर हमारे 8 से 10 हुए, ठीक है। फिर 4 साल बाद हमने कहा और चाहिए, 13 कर दिए गए, फिर 17 हुए, 25 हुए, 30 हुए, आज जाके 33 हैं जो लास्ट बढ़े थे 2019 में, ठीक बात है। ये अभी समय प्रेजेंट हमारी सिचुएशन है। अब 1 + 33, ये याद कर लेना, नंबर में हमेशा कंफ्यूज हो जाओगे। जैसे अभी कई बच्चों को तो इस साल गांधी जी का कौन सा जन्मदिन है ये भी कंफ्यूजन था, क्या किया जाए, ये तो मतलब क्या बताऊं मैं। खैर 1 + 33 यानी कि 33 जजेस किए गए हैं प्लस 1 चीफ जस्टिस। कैसे किए जाते हैं ये? ऐसे किए जाते हैं। सबसे पहले एक आर्टिकल था 124 जिसने बोला कि भैया Excluding the chief justice होंगे 7, ठीक है। फिर हम लेके आए अमेंडमेंट, 1956 में अमेंडमेंट आया supreme court ब्रैकेट में नंबर ऑफ जजेस एक्ट 1956, जिसमें हमने एक्सक्लूडिंग सीजेआई हमने किया 10, ठीक है, टोटल हो गए 11। फिर इसके बाद दूसरा अमेंडमेंट एक्ट आया, supreme court number of जजेस अमेंडमेंट एक्ट 1960, जिसमें 13 हुए, टोटल मिला के 14। ऐसे ही इनको आगे ये क्रम आगे चलता गया है। आज 33 हैं प्लस 1 that is 34। 34 जजेस की हमारी supreme court की स्ट्रेंथ है इस समय करंटली फंक्शनिंग वर्किंग। अब इसके बाद जब हम देखेंगे कि कंपोजिशन तो इतने हैं, ठीक है, कौन बैठाएगा इनको, कैसे बैठेंगे ये, फिर हमने देखा कि अच्छा संविधान ने ये चीज कह रखी है, क्या बोला हुआ है कि राष्ट्रपति जी अपॉइंट करेंगे चीफ जस्टिस को in consultation with such जजेस of the Supreme Court and High Court as she deems necessary. ये क्या लाइन है सर, ये कैसी बात हुई? तो बात ऐसी हुई कि अभी मान लो supreme court खाली है, अभी नहीं पता, फिर क्या होगा, हम मान के चल रहे हैं कि अभी इससे पहले तो कोई चीफ जस्टिस नहीं थे, ठीक है, कभी ऐसी घटना थी, हम पता नहीं कैसे हो गई है, पर आज अभी इस समय ऐसी है। फिर क्या हुआ, supreme court में बोला गया कि भाई सीजेआई तो पहले लाओ, सीजेआई चाहिए पहले। तो सीजेआई लाने के लिए प्रेसिडेंट साहब यानी कि हमारी सरकार और सरकार के जो मुखिया हैं, सरकार के हेड हैं, वो हमारे प्राइम मिनिस्टर, तो प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट अपने तालमेल के साथ ऐसे बात करेंगे कि सर हमें चाहिए supreme court में चीफ जस्टिस, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करें, अभी हम देख रहे हैं supreme court में बाकी 2-4 जजेस हैं जो नहीं हुए हैं, चलो कोई बात नहीं, हाई कोर्ट में जजेस बचे हुए हैं, दिल्ली हाई कोर्ट में है, एमपी हाई कोर्ट में है, यूपी का इलाहाबाद हाई कोर्ट में है, कहीं ना कहीं पूरे देश में हाई कोर्ट के जजेस हैं। सबको जजेस से फोन किया गया कि साहब बताओ एक बात ऐसी करनी है कि supreme court का इस समय सीजेआई चाहिए हमें, कैसे आएगा? तो जजेस बोलेंगे sir we will tell you, हम बता रहे हैं आपको, हम में से आप सीनियर मोस्ट ये जनाब हैं, आप इन जस्टिस साहब को ऊपर लेके जाइए, इनको सीजेआई बना दो, ठीक है। मान लेते हैं जब कुछ नहीं था तो ऐसे तय हुआ। अभी क्या हो रहा है, अभी तो एक पूरा सिस्टम चेन चली रहा आई रही है, चल के आई रही है। जैसे अभी इस समय करंट चीफ जस्टिस जी हमारे चंद्रचूड़ जी हैं, इनके पहले कौन थे, उनके पहले कौन थे, उनके पहले कौन थे, जजेस तो थे। तो क्या हो रहा था कि जजेस जो एग्जिस्टिंग जजेस हैं वो अपना आने वाला उत्तराधिकारी खुद ही राष्ट्रपति जी को कन्वे कर देते हैं कि सर मैं और मेरे बाकी के जजेस, हमारी राय ऐसी है कि हमारे आगे आने वाले जो चीफ जस्टिस हों वो ये साहब हों, ठीक है। और आपको चाहिए तो आप और कंसल्टेशन कर लो बाकियों से, हाई कोर्ट के जजेस से भी कर लो, आपकी मर्जी है, पर हमारी तरफ से नाम ये है, यही बनेंगे, ठीक है। अभी ऐसे हो रहा है, ठीक है। तो फिलहाल के लिए हमारे एक चीफ जस्टिस जी बन चुके हैं। अब बाकी जजेस चाहिए 1 + 33, 33 भी तो चाहिए, और तो 33 के लिए क्या किया गया, फिर चीफ जस्टिस जी बोलेंगे कि सर मैं चाहता हूं इन इन व्यक्ति को बनाया जाए चीफ हमारे यहां का supreme court का जज, ठीक है। तो राष्ट्रपति ही अपॉइंट करेंगे बाकी जजेस को इन कंसल्टेशन विद सीजेआई, जो ऑब्लिगेटरी होगी।
यानी कि जो सीजेआई साहब जो कंसल्टेशन में जो सलाह दे रहे हैं, that is जो ये एडवाइस दे रहे हैं, ये एडवाइस दी गई होगी कोई ना कोई, तो ये एडवाइस जो है वो ऑब्लिगेटरी है, and such other जजेस of the Supreme Court and High Court as she deems necessary. बाकी जजेस का अपॉइंटमेंट कैसे हुआ कि इन साहब से सलाह मशवरा किया गया, चीफ जस्टिस जी से, इनसे पूछा गया कि सर आपके बाकी जजेस बनाने हैं, कैसे बने, कौन कौन है, आप ही बता दो नाम। तो वो कहेंगे कि सर मैंने नाम छांट रखे हैं, गुवाहाटी हाई कोर्ट से इन 3 जजेस को लेके आइए, मद्रास हाई कोर्ट से इन 2 जजेस को लेके आइए, ऐसे करके मेरा आप पूरा बना दो supreme court. ठीक है, तो ये जो नाम देंगे इनको, ये नाम तो बाइंडिंग है, ये ही बनेंगे, बस फैक्ट बात है। अब उसके बाद भी अगर राष्ट्रपति जी को चाहिए तो कंसल्टेशन कर लें हाई कोर्ट के जजेस से, पर वो एक बहुत बड़े ऑफिस की अवमानना होगी कि उनसे सीनियर ने आगे जब बोला हुआ है कि भाई कि इनको राष्ट्रपति जी को कि कौन बनना है, फिर आप उनसे जाके जूनियर वाले से पूछोगे तो नहीं पूछोगे, ऑब्वियसली आप नहीं पूछोगे ऐसा, पर कॉन्स्टिट्यूशन ने बोल रखा है कि आप supreme court के हाई कोर्ट के जजेस से आप सलाह मशवरा कर सकते हो। ठीक है, तो ये बात एक थ्योरी की बात है। अब यहीं पे जब अपॉइंटमेंट हो रहा है तो कंट्रोवर्सी होनी होनी है ऑफकोर्स कि कैसे बन रहा है, कौन बन रहा है। हमारे यहां क्या हुआ है, Supreme Court has given different interpretation of the word consultation. जो ये कंसल्टेशन का जो वर्ड है, कंसल्ट करने का, इस वर्ड के ऊपर खूब घमासान हुई है। अब जब से supreme court ने मैंडेट किया हुआ है कि consultation with the CJI is necessary for appointments to judiciary, तब से हमारा एक मॉडल आया है, कोलेजियम मॉडल, जो बहुत ही ज्यादा विवादों में घिरा हुआ है, बहुत लोग दुखी हैं उससे, बहुत लोग परेशान हैं। अब क्या है ये कॉलेजियम, मतलब कहना क्या चाह रहे हैं सर? तो हम ये कहना चाह रहे हैं कि जब भी किसी जज का अपॉइंटमेंट होना है, ट्रांसफर होना है, तब उस समय कोलेजियम एक्शन में आएगा। कैसे, ये क्या करेगा, ये एक पहली बात तो एक फोरम है, फोरम माने एक ऐसा डिस्कशन का ये प्लेस है। तो अब यहां बैठ के जजेस, मतलब सीनियर बड़े बड़े जजेस बैठ के डिस्कशन करेंगे कि कौन अपॉइंट होगा, किनका ट्रांसफर करना है, क्या आगे किसी को एलिवेट करना है, जो चीजें सारी। तो इसमें कौन होते हैं, इसमें होते हैं सीजेआई प्लस 4 supreme court के जजेस, बस 1 + 4। इन्हीं 33 में से बाकी 4 और होंगे जो चीफ जस्टिस जी के साथ बैठ के एक कोलेजियम का निर्माण करेंगे। कोलेजियम कुछ नहीं है, कोलेजियम माने यही होता है कि बैठ के एक मीटिंग प्लेस, वो अपना इनका पूरा जो एक क्लोज रूम मीटिंग, बस वही है। अब ये कहां से आया है? This came from the 3 जजेस केस। ऐसे कुछ केसेस हुए हैं इंडिया में, 4 केसेस हुए हैं, फर्स्ट जजेस केस, सेकंड जजेस केस, 3 जजेस केस, फोर्थ जजेस केस। ठीक है, तो यहां पे 3 ऐसे जजेस केस हुए थे which gave primacy to CJI's call on appointment and transfers.
कि क्या हुआ, कुछ कुछ जो ऐसे समय समय पे supreme court के पास जो केसेस आए थे, हमने उनको बोला जजेस केस। तो फर्स्ट जजेस केस एक आया, बहुत पहले आया था, फिर आया सेकंड जजेस केस, फिर थर्ड जजेस केस, फिर फोर्थ जजेस केस। ये केस आगे अभी हम पढ़ेंगे, अभी आगे हैं ये, पर मोटी मोटी बात समझ लो कि तीन ऐसे जो केसेस हुए थे, तीन जजेस केस हुए थे, इनकी वजह से कोलेजियम का निर्माण हुआ है। और कोलेजियम के निर्माण के बाद से हम देख रहे हैं कि सीजेआई जो कॉल लेते हैं, सीजेआई जो एक्शन लेते हैं, वो एक्शन की प्राइमेसी है, वो एक्शन पहले है, वो एक्शन ऊपर है। Now judiciary gets greater say than executive on appointment and transfers. Judiciary की इंडिपेंडेंस बरकरार रहे, जुडिशरी की स्वायत्तता बिल्कुल मेंटेन रहे, इसलिए हमने देखा कोलेजियम के पास एक्सेसिव पावर है, बढ़िया पावर है। अब यही क्रिटिसिज्म का पॉइंट बनता है कि एडमिनिस्ट्रेटिव बर्डन है of checking professional background data, ये है ही नहीं, क्या करें। दूसरा, close door affair, lacks transparency. जब ऐसे बंद कमरे के पीछे जब डिस्कशन कर लोगे, कोई इंटरव्यू के मार्क्स बाहर नहीं आते, जैसे यूपीएससी मार्क्स बाहर निकालती है। तो अब क्या होगा, जब कौन से जजेस को अपॉइंट होना है, कौन जजेस अपॉइंट नहीं हो पा रहे हैं, कुछ कुछ ऐसा भी हो सकता है। Exclusivity sidelines talented junior जजेस एडवोकेट्स, क्योंकि कई ऐसे टैलेंटेड लोग होते हैं जो अगर जजेस के फेवर में नहीं हो रहे होंगे, जजेस के पक्ष के नहीं लगते होंगे, तो क्या पता जज उनको ना ले रहे होंगे, पता ही नहीं है ना, ये भी तो नहीं पता कि ले रहे हैं कि नहीं ले रहे हैं। तो बस ये पता है कि किनको ले रहे हैं, बस ये बता दिया गया। तो ये एक बोन ऑफ कंटेंशन है between executive, legislature and judiciary, और ये एक चल ही रहा है, ये ऑनगोइंग प्रोसेस भी है। अब president merely approve CJI's choice, कुछ बचा ही नहीं। राष्ट्रपति जी माने सरकार के पास खाली एक रास्ता है जो है कि सीजेआई की चॉइस को अपॉइंट करो, दूसरी कोई बात ही नहीं है, एक ही बात चलेगी, वही बात चलनी है, ठीक है। ये इशू हुआ। फिर अब ये क्या, जो आप कोलेजियम सिस्टम जो आप पूछ रहे थे कि सर ये बताओ ये कोलेजियम क्या क्या है ये, तो अब कोलेजियम की जो जननी है वो है थ्री जजेस केस। अब यहां पे केस का नाम थ्री जजेस नहीं है, यहां पे है तीन ऐसे केस हुए हैं, फर्स्ट जजेस केस, सेकंड जजेस केस, थर्ड जजेस केस, ठीक है, ऐसे आए हैं। तो अभी हम पढ़ेंगे फर्स्ट जजेस case which came in 1982। इनके सामने supreme court के सामने पहली बार फैसला आया, केस आया कि साहब आप लोग कैसे अपॉइंट हो रहे हो, ऐसे थोड़ी अपॉइंट होते हैं, ऐसे नहीं, हम बताएंगे कैसे हो गए। supreme court ने कहा अच्छा बताओ जरा क्या कर रहे हो तुम। तो supreme court ने बोला वहां पे डिसीजन लेते हुए कि ऐसा है, जो ये कंसल्टेशन वर्ड है, ये consultation word it does not mean concurrence, it does not mean concurrence. Concurrence समझ में आता है क्या होता है? कॉन्करेंस जैसे अगर आप थोड़े अगर कोई मैथ्स के बच्चे हो तो आपको ज्योमेट्री में कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल समझ में आता होगा। कॉन्करेंस माने थ्योरेटिकल भाषा में या in common parlance, in common language बोला जाता है कि yes I concur with your advice, I concur with your opinion. तो कॉन्करेंस वर्ड का उत्पात हुआ है from the word concur. Concur जैसे जब दो डॉक्टर्स बात करते हैं आपस में, तो एक डॉक्टर कोई ओपिनियन देता है केस के ऊपर कि साहब जो पेशेंट है उसको ये भी प्रॉब्लम है, ये भी प्रॉब्लम है, ऐसी प्रॉब्लम है, my opinion is this and my opinion is कि सर्जरी हो जानी चाहिए। फिर दूसरा डॉक्टर कहता है कि अच्छा आप कैसे पहुंचे इस एडवाइस पे? उन्होंने कहा कि मैंने ये ये पॉइंटर्स देखे, ऐसे डायग्नोज किया है। फिर पहला डॉक्टर बोलेगा कि डॉक्टर साहब सेकंड वालों को कि do you concur with my advice, do you concur with my opinion. तो कॉन्कर माने कि हाँ हम और आप एक ही पेज पे हैं, बस इतनी सी बात है और कुछ नहीं है। तो यहां पे पहले जजेस केस में supreme court ने बोला कि अच्छा जो केस आ रहा है हमारे पास, this means कि इस केस में कुछ दम तो है, पहली बार आया कोई तो हो सकता है बहुत बहुत परेशान होने के बाद आए हो, ठीक है इनकी बात मान लेते हैं कि ये जो कंसल्टेशन वर्ड है, कंसल्ट करने का वर्ड है, this means it only means exchange of views, खाली विचारों का आदान प्रदान। कोई इस समय ये नहीं कि मंजूरी यही देनी पड़ेगी नहीं तो नहीं देनी पड़ेगी, उस समय ऐसी कोई बात नहीं बोली। supreme court ने कहा नहीं, कंसल्टेशन मतलब कॉन्करेंस नहीं होता है। कंसल्टेशन माने अगर संविधान की लैंग्वेज है consultation with the chief justice, this means in आम बोलचाल की भाषा में कंसल्टेशन का मतलब है कि हाँ बस बात सुन ली, ठीक है, मानेंगे तो नहीं मानेंगे, नहीं मानेंगे तो नहीं मानेंगे, ठीक है। तो यहां पे supreme court ने पूरी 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 छूट दे दी appointment of जजेस टू the executive को, कुल मिला के एग्जीक्यूटिव को। फिर तो सरकार का, फिर तो अब तो सरकार की चौड़ है, सरकार बोलेगी आपने ही बोला है कि supreme court में कि कंसल्टेशन का मतलब कॉन्करेंस नहीं होता है। तो यानी कि हमारे जो एग्जीक्यूटिव है, हमारा जो लेजिस्लेचर है, एग्जीक्यूटिव है, ये दोनों एक ही साथ हैं, इनका पलड़ा भारी है जजेस के ऊपर से। जजेस अभी इस समय हल्के हैं, तो अभी अपॉइंटमेंट होगा वो होगा सरकार की मर्जी से। होता रहा होता रहा होता रहा, 9-10 साल बीत गए। फिर 9 साल बाद आया सेकंड जजेस केस 1993 में। supreme court ने कहा अरे नहीं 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 नहीं, हमसे गलती हुई है, अब हम अपनी गलती को रेक्टिफाई कर रहे हैं। जो हमसे सीनियर जजेस हुआ करते थे उन्होंने 9 साल पहले एक गलती कर दी थी, हम उस गलती में थोड़ा सा सुधार कर रहे हैं। क्या सुधार किया? कोर्ट ने बोला कि नहीं नहीं नहीं, we reverse our ruling, जो हमारी पहले की रूलिंग थी हम उससे पीछे हट रहे हैं और हम कंसल्टेशन वर्ड का मतलब बोल रहे हैं this is equal to concurrence. अब जो कंसल्टेशन है मतलब कुल मिला के ये कहने का मतलब है कि अगर राष्ट्रपति जी या सरकार ऑफ कोर्स हमसे सलाह मशवरा कर रही है, तो अगर उस सलाह को नहीं मान रही है तो कंसल्टेशन का मतलब ही क्या है, फिर कंसल्टेशन है ही क्यों, हटाइए दो वर्ड को इसको। तो इन्होंने कहा नहीं, अगर कंसल्टेशन वर्ड है मतलब वो word is equal to concurrence, मानना पड़ेगा, सलाह ले रहे हो तो मानो। फिर ये बोला गया with this the advice tendered by CJI became binding. अब सीजीआई साहब जो बोलेंगे वो बात माननी पड़ेगी, दूसरी कोई बात ही नहीं होगी, ठीक है। पर यहां पे बोला गया कि जो चीफ जस्टिस जी हैं वो इतने ज्यादा एकदम अथॉरिटेटिव ना हो जाएं अपने supreme court में, तो इसका मतलब है कि इनकी अथॉरिटी को अगर थोड़ा सा कंट्रोल करना है, क्योंकि अगर राष्ट्रपति जी को इनकी एडवाइस माननी ही माननी है तो इनकी एडवाइस इनकी अकेले की ना हो, साथ में बोल दिया जाए 2 of his senior most जजेस भी उसी supreme court में 1993 में जितने भी supreme court में जो जजेस होंगे तो उनमें से चुनिए चीफ जस्टिस जी, साथ में दो और। अब ये दो जो सीनियर मोस्ट जजेस होंगे, साथ में ये भी एडवाइस दे रहे हो चीफ जस्टिस जी को कि आप ये जाके एडवाइस दो राष्ट्रपति जी को। ऐसे नहीं खाली चीफ जस्टिस जी अकेले एडवाइस देके आ जाएं, वो नहीं चलेगा। नहीं, यहां पे दो सीनियर मोस्ट जजेस प्लस सीजेआई, ये तीनों मिलके जो एडवाइस दे रहे होंगे वो एडवाइस बाइंडिंग होगी, प्रेसिडेंट को वो एडवाइस माननी पड़ेगी, प्रेसिडेंट माने सरकार। सो फिर आया थर्ड जजेस केस। अब सरकार को थोड़ा सा चिड़चिड़ापन आने लगा कि यार ये तो यार हमसे चीटिंग हो गई हमारे साथ, हमने अच्छा खासा तो हम जीत के आए थे, उन्होंने कहा अब तो इन्होंने बदल लिया पलड़ा अपना, पूरा पूरा साइड ही बदल दी इन्होंने, पूरा एकदम वक्त बदल दिया। फिर थर्ड जजेस केस हुआ 1998 में, कुल 5 साल बाद। यहां पे कोर्ट ने कहा बिल्कुल सही कहा था हमने, 5 साल पहले हमने जो कहा है एकदम करेक्ट बात है। और कोर्ट ने बोला कि consultation process to be adopted by the chief justice of India requires, यहां पे हम कर रहे हैं requires consultation of plurality of जजेस। अब ऐसा कुछ संविधान में कहीं नहीं लिखा है ये सब बातें जो यहां से आई हैं कि कंसल्टेशन मतलब कॉन्करेंस और दो सीनियर मोस्ट जजेस की बात होनी चाहिए, और अगर कंसल्टेशन है that means not only of the single chief justice but plurality of जजेस, मतलब थोड़े से और मोर देन वन जजेस। तो सीजेआई प्लस प्लूरल ऑफ जजेस, 2, 4, 5, 6 जितने आपको चाहिए वो आप ले लो, ठीक है। इसका मतलब है sole opinion of the CJI does not constitute the consultation process, क्योंकि जो सीजेआई होते हैं he is first amongst the equals. ये बात याद रखना कि ऐसा नहीं है कि सीजेआई जी जो हैं वो बहुत ऊंची चीज है, नहीं नहीं नहीं, सीजेआई बाकी जजेस से बस पहले हैं, first amongst the equals. Equals यानी कि ये इनके जितने बाकी कॉलीग्स हैं ये सारे के सारे कॉलीग्स पीयर इनका बराबर है। जैसे मैं एक लॉ मिनिस्टर हूं अगर मान लेते हैं, तो प्राइम मिनिस्टर जी भी एक मिनिस्टर हैं, बस वो फर्स्ट अमंग्स the equals हैं। मैं लॉ मिनिस्टर हूं, कोई फाइनेंस मिनिस्टर है, कोई एजुकेशन मिनिस्टर है, मान लेते हैं अलग सर एजुकेशन मिनिस्टर है, मैं लॉ मिनिस्टर हूं और कोई और व्यक्ति जो है वो फाइनेंस मिनिस्टर है, तो हम तीनों के तीनों हम इक्वल हैं, बराबर हैं, क्योंकि हम एक लेवल पे हैं, कैबिनेट मंत्री के लेवल पे हैं। अब बस हम में से जो एक पीएम होगा वो पीएम हमसे पहला है, हमसे फर्स्ट है। तो ऐसे ही यहां पे सीजेआई साहब हैं, वो भी अपने बाकी कॉलीग्स के बराबर हैं, बस पहले हैं सबसे, ठीक है। वो रोस्टर में वो is the master of the roster, तो क्या करें, रहेंगे तो रहेंगे। ये सारे ऐसे टर्म्स हैं जो आपको लिखने पड़ेंगे कभी कभी एग्जाम में। Master of the roster, master of the roster. अगर आप अखबार पढ़ रहे हो तो ये वर्ड आपके सामने बार बार आ रहे होंगे, है ना।
Master of the roster. Roster क्या होता है? रोस्टर होता है कौन सा केस किस बेंच के पास जाएगा, कौन सा केस किस बेंच के पास जाएगा, कौन सी बेंच में कितने जजेस होंगे, ये रोस्टर तय करता है। तो सीजेआई साहब के पास इस रोस्टर का चाबी होती है। रोस्टर माने रजिस्टर मान लो, उसको कुछ भी कह लो। तो रोस्टर एक एनरोल कॉल होती है, रोल कॉल होती है। अब यहां पे सीजेआई की खाली अकेली ओपिनियन नहीं चलेगी, यहां पे ओपिनियन चलेगी सीजेआई के साथ बाकी जजेस की कॉन्करेंस की भी। So CJI should consult a collegium of 4 senior most जजेस ऑफ the supreme court. के 4 सीनियर मोस्ट जजेस को आप उठाइए जो आपके साथ बैठे हैं एक कोलेजियम में, और कोलेजियम में जो ये चारों पांचों मिला के, क्योंकि खुद ये भी तो हैं, तो 1+4 का ये जो पैनल है, ये 1+4 का पैनल ये बताएगा कि अगला अपॉइंटमेंट किसका होगा, कौन एलिवेट होगा, कौन ट्रांसफर होगा, कौन रिटायर होगा, सब कुछ जो भी है, ठीक है। तो वो यहां से आएगा। अब कुल मिला के कोलेजियम यही है। supreme court में अपॉइंटमेंट और ट्रांसफर ऑफ जजेस और एलिवेशन ऑफ जजेस यहां से तय होगा। अब इन पांचों में हो सकता है कुछ लोग ऐसे हों जो ये बोल रहे हों चीफ जस्टिस जी कि सर आप एडवाइस जो देने वाले हो प्रेसिडेंट को, हम उससे ना खुश हैं, हमारी मंजूरी नहीं है। तो अब ऐसे में क्या होगा, अगर कुछ जजेस होंगे, even if 2 जजेस give an adverse opinion, he or she, जो भी जजेस हों वो, तो he or she should not send the recommendation to the government. कि अगर 2 जजेस भी मिलके ये बोलने लग गए, क्योंकि आप देख रहे हो टोटल 5 है, तो 5 में से जीतने के लिए कितने चाहिए होंगे, 3 लोगों को एक तरफ होना पड़ेगा। अब 3 एक तरफ हैं, उसमें सीजेआई साहब भी होंगे कहीं ना कहीं, या तो 3 या 2। अगर सीजेआई साहब ही कॉन्करेंस में नहीं है तो फिर वो तो जाएगी नहीं एडवाइस। पर अगर वो 3 और 2 में ये सीजेआई साहब जीत रहे होंगे, तब भी सीजेआई साहब को वो एडवाइस भेजनी नहीं है सरकार को, नहीं भेजोगे जब तक आपकी पूरी आपकी कोलेजियम आपके सपोर्ट में नहीं है, आपके पूरा आपका supreme court का इंस्टीट्यूशन आपके साथ नहीं जुड़ा हुआ है, तब तक उस एडवाइस को आप मत भेजो, वहां मत भेजो, सरकार के पास मत भेजो। तो ये बोला गया 3 जजेस केस में, यहां से कोलेजियम की स्थापना हो गई। अब ये आपके लिए एक छोटा सा ब्रीफ में एक समरी है, ये इसी से आपका ऐसे भी बन जाएगा, इसी से आपका GS2 का आंसर भी बन जाएगा, इसको आप बाद में पढ़ लेना। कुल मिला के इसमें डेटा ही डेटा है, which is fundamentally not important for UPSC, क्योंकि आपको बस जानना है कंसेप्ट क्या है, ठीक है। अब आया 99th amendment act जो आया था हमारे NDA 2 सरकार में, ठीक है, NDA sorry 2014 सरकार में, तो एनजैक एक्ट बोलते थे इसको 2014 में, और इसमें बोला जा रहा था कि हम क्या करेंगे कि supreme court का जो कोलेजियम सिस्टम है इसको हम रिप्लेस करेंगे और हम बनाएंगे एक नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन। इस एक्ट में यह बोला गया कि ये जो एनजैक है, इस एनजैक के अंदर होंगे चीफ जस्टिस जी भी होंगे, प्राइम मिनिस्टर भी होंगे, इसमें लॉ मिनिस्टर भी होंगे, इसमें 2 एमिनेंट जूरिस्ट भी होंगे। तो इसके बाद जब ये बिल पास हो रहा था, क्योंकि बहुत बार हम देख रहे थे लोग, पिछली सरकारें भी, आगे आने वाली सरकारें भी, उससे पुरानी सरकारें भी, सबके सब supreme court के अपने इंडिपेंडेंस से दुखी थे, परेशान थे, क्योंकि कई बार सब सरकार के ही केसेस जाते थे supreme court में और supreme court निरस्त कर देती थी कि बेकार है तुम्हारा, तुम्हारा ओपिनियन ठीक नहीं है, तुम्हारा स्टैंड ही गलत है। तो कई सरकारें नाखुश रही हैं। अब ऐसे में कई सरकारों ने सोचा कि यार क्या किया जाए, कि कैसे supreme court को कंट्रोल में किया जाए, कैसे इनका अपॉइंटमेंट जजेस कैसे अपने हाथ में लिया जाए। तो इस तरीके से लिया गया कि इसमें होंगे 1 CJI और 1 प्राइम मिनिस्टर और 1 लॉ मिनिस्टर और बाकी और भी 2 एमिनेंट जूरिस्ट और साथ में इनके साथ 2 जजेस और हैं, ठीक है, तो ये भी हैं, ठीक है, 2 सीनियर मोस्ट जजेस भी हैं, CJI साहब भी हैं, प्राइम मिनिस्टर हैं, लॉ मिनिस्टर हैं, 2 एमिनेंट जूरिस्ट भी हैं। अब ये प्रॉब्लम का जड़ था। तो supreme court ने बोला कि क्या करने जा रहे हो आप लोग, ये क्यों करने जा रहे हो? और बार काउंसिल ऑफ इंडिया बोल रही है, supreme court बार एसोसिएशन बोल रही है इनसे supreme court से कि सर देखो राज्यसभा में लोकसभा में बिल पास हो रहा है, एनजैक बिल, NJAC, और ये उसका टेक्स्ट है, क्या कह रहे हैं देखो। तो supreme court ने बोला अभी वो बिल है ना, एक्ट बनने दो, तो एक्ट बनेगा उस दिन हम इसको ले लेंगे PIL। जैसे ही वो एक्ट बना, जैसे ही राष्ट्रपति जी की असेंट लगी उस बिल पे, तो वो बिल एक्ट बन गया। एक्ट बनते ही PIL तुरंत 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 supreme court में दाखिल हुई, supreme court ने उसको एनलिस्ट किया, आ जाओ ऊपर। अक्टूबर में इसके ऊपर चर्चा शुरू हो गई और इस केस को ही बोला गया फोर्थ जजेस केस 2015। अब ठीक है, फिर क्या बोला supreme court ने? बोला कि ये जो 99 CAA आप लेके आए हो, साथ में आप जो एनजैक एक्ट लेके आए हो, this is unconstitutional and this we term as void, null, zero, null vector, कुछ नहीं बचा इसमें, कुछ भी नहीं है। कॉन्सिक्वेंटली जो अर्लियर कॉलेजियम सिस्टम था वो फिर से काम करने लग गया, जो हमने पीछे देखा था अभी 3 जजेस केस में, तो वो आ गया वापस। The court opined that the new system, that is the NJAC, would affect the independence of the judiciary. क्यों? क्योंकि supreme court ने कहा दो रीजन है, हम दो रीजन दे रहे हैं इसके। पहला रीजन ये कि इसमें लॉ मिनिस्टर क्यों है, जब संविधान ही मेंशन किए हुए है प्रियम्बल से लेके DPSP तक कि जुडिशरी इंडिपेंडेंट है, जुडिशरी इंटीग्रेटेड है, वर्टिकल है, अपने आप से सिंगल है, सब कुछ है, इंडिपेंडेंट है, तो एग्जीक्यूटिव क्यों है यहाँ पे? वाई, क्या मतलब है इसका? और दूसरा, ये एमिनेंट जूरिस्ट का जो मतलब है आपका, इसका आप हमें मतलब बताइए। एमिनेंट जूरिस्ट आप किसको मानते हैं, आप किसको बोलते हैं कि ये जो हैं, ये साहब जो बहुत लॉ के स्कॉलर हैं, कोई बहुत बड़े ज्यादा ज्ञाता हैं ये, तो इन सब का पॉइंट क्या है? हमें आप ये बता दो कि इन सब में एमिनेंट जूरिस्ट का पॉइंट क्या है, कौन एमिनेंट जूरिस्ट है और कौन आप कहते हो कि लॉ आपकी नज़र में ये बहुत ज़्यादा इन्हें लॉ का ज्ञान है, सब कुछ है, कौन से प्रोफेसर, कौन सी यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर, बताओ हमको। तो इन्होंने कहा सर वो तो बाद में पता चलेगा जब आ जाएंगे। तो इन्होंने कहा नहीं, Supreme court के अपॉइंटमेंट में और supreme court के फंक्शनिंग में this is creating hindrance, this takes away the independence of judiciary. तो इसलिए ये जो एनजैक आपका एक्ट है, this is unconstitutional and this stands void, this stands null, zero vector, कुछ नहीं बचा इसमें, दम खत्म इसका। फिर एनजैक खत्म हो गया, और एनजैक खत्म होने के बाद जब आपको याद होगा लेट हमारे फाइनेंस मिनिस्टर स्वर्गीय श्री अरुण जेटली जी, तो उन्होंने बोला था कि ये है टायरनी, ये है तानाशाही, टायरनी, अरे यार आर नहीं आ रहा इसमें, हाँ, टायरनी ऑफ अनइलेक्टेड, अनइलेक्टेड मतलब समझ रहे हो आप क्या बोल रहे हैं ये। तो अरुण जेटली जी ने बोला था कि हम चुन के आए हैं, हमको लोगों ने चुन के भेजा है, हम एमपी हैं, हम राज्यसभा लोकसभा में बैठ के जनता का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, और हमने जनता के जो मैंडेट थी, जनता का आशीर्वाद हमारे पास है, इसलिए हमने एक बिल बनाया था, उसी की ताकत से हमने बिल बनाया एनजैक, और हमारे इस पूरे पावर को, प्रोसेस को नलिफाई कर दिया गया है, जीरो कर दिया गया है by someone who is not elected, जो इलेक्ट होके नहीं आए हैं, जो अपॉइंट होते हुए आए हैं, जिनका सिलेक्शन हुआ है, जो HJS exam clear करके, जुडिशरी का एग्जाम क्लियर करके वो सब बैठे हैं, तो वो जनता का आशीर्वाद तो नहीं है उनके पास, लेकिन उन्होंने जिनके पास जनता का आशीर्वाद था उनको खत्म कर दिया। तो इसीलिए उस समय लेट श्री अरुण जेटली जी ने ऐसा बयान दिया था कि ये टिरनी है ऑफ अनइलेक्टेड, कि ये उन लोगों की तानाशाही है जो जनता के आशीर्वाद से नहीं बैठे हैं वहां पे। अब ऐसा भी हुआ था कि कुछ कुछ समय पे जब एग्जीक्यूटिव के पास पावर रहती थी तो उन्होंने खूब टालम टोल किया है। supreme court के चीफ जस्टिस जी का जो अपॉइंटमेंट होना था वो उसमें छेड़छाड़ करी। जैसे 1950 से 73 तक तो क्या होता था कि जो भी सीनियर मोस्ट जज होते थे, सीनियर मोस्ट, सबसे वरिष्ठ, सबसे एक्सपीरियंस वाले जज, उन्हीं को बनाया जाता था सीजेआई। पर क्या हुआ, ये हुए, जब ये हुए तो इस समय पे हमारे supreme court में थोड़ा उथल पथल देखने को मिली। क्या हुआ, जो 7-6 की बेंच एक ने, जिसने देश की डेमोक्रेसी बचाई, जिसने देश को एक बहुत बड़ा डॉक्ट्राइन दिया है बेसिक स्ट्रक्चर का, तो इस बेंच में कुछ ऐसे जजेस थे जो जनता के साथ, जो सरकार के साथ थे, जो सरकार के साथ नहीं थे। ठीक है, तो खाली एक जज की बस प्रॉब्लम थी, बस एक जज भी अगर इधर से उधर हो जाते तो आज रूपरेखा कुछ और होती हमारे संविधान की, हमारे डेमोक्रेसी की, हमारे पार्लियामेंट की। खैर ठीक है, तो यहां पे जो माइनॉरिटी बेंच में जो थे, जो इस केस के अंदर, ये केस ऑफ कोर्स मतलब ये शक्ल देखते ही आपको आधी बात समझ में आ चुकी है क्या हुआ होगा। तो जब ये हुआ तो ऐसे में क्या किया गया, जो जस्टिस AN रे साहब थे, एन रे साहब जो माइनॉरिटी बेंच में थे, जो माइनॉरिटी ओपिनियन में थे, माइनॉरिटी तो क्या है, 7-6 में माइनॉरिटी क्या है, एक ही तो जज की कमी थी बस, खैर ठीक है। एन रे साहब जो थे वो यंग थे उस समय, वो सीनियर मोस्ट नहीं थे, पर क्या किया सरकार ने, बोला ये supreme court हमारे साथ की नहीं थी, इस supreme court में से हम उसको जज बनाएंगे, सीजेआई बनाएंगे जो हमारे साथ है। तो एन रे साहब को अपॉइंट किया गया as CJI on April 25, 1973 by superseding 3 senior most जजेस, जस्टिस शेलात जी, जस्टिस हेगड़े जी, जस्टिस ग्रोवर जी। कहां गए ग्रोवर जी, ये रहे। तो इन तीनों जजेस को जो इनसे सीनियर थे, अगर किसी को बनना था उस समय सीजेआई तो इनमें से कोई तीन बनते, लेकिन सरकार ने कहा नो। सरकार ने एन रे साहब को चुना और इनको उठा के बना दिया सीजेआई। फिर तो उसके बाद एक के बाद एक तीनों ने इस्तीफा दिया कि क्या है ये, हट, छोड़ दिया इन्होंने अपनी कुर्सी छोड़ दी, इन्होंने अपनी चीफ जस्टिसशिप छोड़ दी कि हम अब से नहीं रहेंगे। और अभी यही केस नहीं था, इसके बाद भी जब आपको याद होगा एक बहुत बड़ा केस आया था, नाम ही नहीं है यहां पे, सो ये केस याद करो, एडीएम जबलपुर, याद आ गया। अब इस केस में क्या हुआ था कि एक बहुत बड़े सम्माननीय जजेस ने 1977 में भी यह हुआ था कि एमयू बेग साहब को बनाया गया था, was appointed the chief justice of India by superseding the then senior most जज। कौन थे पता है वो जो सबसे सीनियर मोस्ट जज थे उस समय जिनको बनना था? और मैंने कई बार बताया भी है कि वो जज साहब इतने स्ट्रांग थे, इतने स्ट्रांग विल्ड थे वो, और उन्होंने जजमेंट के एक रात पहले अपनी सिस्टर को बोलते हैं वो कि मुझे पता है मैं कल क्या करने वाला हूँ, और मैं जो करने वाला हूँ उसकी वजह से मेरी कुर्सी जाने वाली है चीफ जस्टिसशिप की, मैं चीफ जस्टिस नहीं बन पाऊंगा आगे चल के, पर मुझे सच का साथ देना पड़ेगा, मैं सच के साथ हूँ और जो हो मैं भुगतने को तैयार हूँ। फिर इन्होंने अगले दिन वो जजमेंट दिया इसी केस में, और ADM Jabalpur versus Shivkant Shukla case. तो इस केस में जजमेंट दिया गया और बोला गया कि फंडामेंटल राइट्स आर्टिकल 20 और 21 can not be taken away even in case of emergency. Sorry, नहीं हो सकते, नहीं जा सकते। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट था ये, और इस केस का नाम आपको याद आ जाना चाहिए। केस का नाम तो भले ही ये है, पर टेक्स्ट बुक में, थ्योरी में, supreme court के रिकॉर्ड में उस केस का नाम कुछ और है, एच से शुरू होता है, प्लीज बता देना। सो ये डिस्क्रिप्शन था उस समय सरकार का कि ये कर्टेल हुआ by the Supreme Court in the second जजेस केस ऑफ 1993, क्योंकि सरकार ने दो बार अपने डिस्क्रिप्शन पे 73 में और 4 साल बाद 77 में ऐसा किया गया कि यंग जज को उठा के सीजीआई बना दिया गया। अभी उनको सीढ़ी चढ़नी थी और बनना था, पर नहीं, सरकार ने कहा कि हमारा मन है, हम सरकार हैं और हम ही अपॉइंट करते हैं, हम ही सैलरी देते हैं, हम ही अपॉइंटमेंट करवाते हैं, तो हम बताएंगे फिर कौन बनेगा। इसके बाद तो सेकंड जजेस केस आया 1993 में, इन्होंने कहा सरकार की नहीं चलनी, sorry, bye bye, tata, all the best, अब नहीं होगा। फिर supreme court ने बोला कि senior most जज of the Supreme Court should alone be appointed as to the office of the CJI।
खत्म कर दी उन्होंने बात। सेकंड जजेस केस से ही उन्होंने बोल दिया कि सीजेआई की जो सलाह है वो माननी पड़ेगी और जो सीनियर मोस्ट जज होगा, जो कन्वेंशन है वो फॉलो होगा, तो वो फॉलो करवाया गया। ठीक है, फिर अब आगे चलो, कौन जज बन सकता है बताओ मुझे, कौन जज बन सकता है? क्या डोनाल्ड ट्रंप आके यहां के जज बन सकते हैं? No, he should be citizen of India. बस पहली बात तो ये, सबसे पहले तो इसी पर हो कि नागरिक तो हो पहले, कहीं बाहर का नहीं आ जाए। ठीक है, फिर दूसरा, he should have been a जज of the high court और high court in succession for at least 5 years। या तो वो जज रहे हो किसी ना किसी हाई कोर्ट के कम से कम 5 साल, या बहुत सारी हाई कोर्टों के मिला के 5 साल मान लेते हैं, पर कंटिन्यूएशन में, ऐसे नहीं 2 साल वो हाई कोर्ट के जज रहे हैं इलाहाबाद हाई कोर्ट के, फिर वो छुट्टी ले गए 3 साल की, फिर उसके बाद 1 साल जज बने हैं गुवाहाटी हाई कोर्ट के, फिर 1 साल बाद और छुट्टी ले ली, फिर गए। नहीं नहीं, ऐसे नहीं होगा। सक्सेशन में 5 साल में ये मल्टीपल हाई कोर्ट्स में चाहे गए हो, चाहे एक ही हाई कोर्ट में 5 साल तक रहे हो, या तो जज हो हाई कोर्ट के, या वो एडवोकेट रहे हो कम से कम 10 साल के हाई कोर्ट के। हाई कोर्ट के एडवोकेट कम से कम 10 साल के वो रहने चाहिए, तब जाके, भले ही वो जज ना रहे हो, या फिर वो एक बहुत ही डिस्टिंग्विश्ड जूरिस्ट होने चाहिए in the opinion of the president. Distinguished jurist माने क्या होता है कि जिनको लॉ का ज्ञान बहुत ज्यादा है, जिनको जुडिशियल नॉलेज बहुत है। मान लेते हैं कोई प्रोफेसर हैं जो नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हैं बहुत बड़े, और हेड ऑफ डिपार्टमेंट हैं कॉन्स्टिट्यूशन के, ठीक, वहाँ के बहुत सारे डिपार्टमेंट होते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन लॉ होता है, लॉ ऑफ टॉर्ट्स होता है, कॉन्ट्रैक्ट लॉ होता है, बहुत सारे एक्ट्स होते हैं, ठीक है। तो मान लेते हैं डिपार्टमेंट बने हुए हैं सिविल केसेस के, क्रिमिनल केसेस के। अब कोई एक प्रोफेसर साहब हैं जिनके की बहुत अच्छे आर्टिकल्स आते हैं, जिनके बहुत अच्छी किताबें आ रखी हैं, जिनके बहुत अच्छे इंटरव्यूज हैं, बहुत अच्छे सेमिनार देते हैं वो, उन्हें बहुत ज़्यादा नॉलेज है और वो डिस्टिंग्विश्ड है, वो मतलब एमिनेंट पर्सन है बिल्कुल। उन्हें ऐसा है कि वो हैं आखिरी लॉ का जो उन्होंने बोल दिया पत्थर की लकीर है वो जो बोलेंगे। तो अगर राष्ट्रपति जी की नज़र में, that means सरकार की नज़र में, अगर वो एक एमिनेंट जूरिस्ट हैं, that means they can also be a part of Supreme Court के बेंच, supreme court के जजेस का। नाउ संविधान ने बिल्कुल नहीं बोला है कि कितनी मिनिमम एज होनी चाहिए। हो सकता है आज मैं आदित्य हूं और सरकार की नज़र में मैं बहुत एमिनेंट जूरिस्ट हूं, ठीक है, मुझे बहुत नॉलेज है लॉ की, मैंने पूरा लॉ पढ़ लिया है, मुझे सब आता है, ठीक है। हो सकता है सरकार को मैं पसंद आ जाऊं तो मेरा नाम भी चला जाए, क्या पता, खैर who knows. सो किसी कोई मिनिमम एज नहीं दी गई है, ऐसा नहीं होना चाहिए कि कम से कम 25 साल का होना चाहिए, कम से कम 30 साल का होना चाहिए, नहीं नहीं नहीं। हो सकता है आप में बहुत ज़्यादा टैलेंट हो, हो सकता है आपके पास फोटोग्राफिक मेमोरी हो, आप एकदम ऐसे हो कि बस आपने पढ़ा और आपने सारा बता दिया। हो सकता है आपको वर्ल्ड के सारे कॉन्स्टिट्यूशन याद हो, वर्ल्ड के सारे supreme court के सारे केसेस आपको याद हो, क्या पता इंटरनेट ही हो। तो अब ये हो सकता है कि हाँ, किसी को भी हम उठा के chief justice sorry supreme court का जज बना सकते हैं, ये बोला जाएगा, ठीक है। तो ये लोग बन सकते हैं supreme court के जज। Now coming to, अब ये जज बनने से पहले, before taking office, before Taking office, taking office. याद रखिएगा ये हर पब्लिक ऑफिस का ये हाल है, जहां भी आप कोई ऑफिस ग्रहण करने जाते हो फ्यूचर में आपको भी शपथ लेनी पड़ेगी, ठीक है। तो जब भी आप ऑफिस लेते हो, ऑफिस में आप अपना जो आपके ऊपर भार आने वाला है, जो ड्यूटीज आपके ऊपर आने वाली हैं, उससे पहले आपको you have to make and subscribe, आपको एक शपथ लेनी पड़ेगी और शपथ को ग्रहण भी करना पड़ेगा, ठीक है। एन ओथ और एफर्मेशन बिफोर the president, राष्ट्रपति जी के सामने, या राष्ट्रपति जी किसी का नामांकन करते हैं कि साहब इस फलाने व्यक्ति को मेरा जो चीफ ऑफ स्टाफ है, मैं मान के चल रहा हूं चीफ ऑफ स्टाफ जो है वो सीजेआई साहब को शपथ दिलवा दे, ठीक है, सीजेआई बाकी जजेस, ठीक है। लेकिन नॉर्म यही है कि जो चीफ जस्टिस हों तो चीफ जस्टिस जी को शपथ राष्ट्रपति ही दिलवाए, ठीक है, तो राष्ट्रपति ही दिलवाते हैं जाहिर तौर पे, ठीक है। नाउ जब ये ओथ लेते हैं तो कोई भी जज, चाहे वो चीफ जस्टिस हो चाहे बाकी जजेस हों, उनको ओथ का जो पार्ट है, जो उनका टेक्स्ट है, वो ये कहता है to bear true faith and allegiance to the constitution of India, कि संविधान के प्रति सच्ची निष्ठा, सच्ची ईमानदारी, सच्ची बिल्कुल श्रद्धा, सब कुछ रखूंगा। दूसरा, to uphold the sovereignty and integrity of India, देश की संप्रभुता, देश की अखंडता, इसको बचा के बना के रखूंगा। To duly and faithfully and to the best of my ability, knowledge and judgement perform the duties of the office without fear or favour, affection or ill will. के जहां तक भी मतलब मेरी एबिलिटी है, जहां तक मेरी नॉलेज है, जहां तक मेरा जजमेंट कहता है, जहां जितनी मेरी कैपेसिटी है, वहां तक मैं अपने जितना जो मेरा कर्तव्य है, मेरे ऑफिस का जितना भार है, मैं सारी ड्यूटीज निभाऊंगा बिना किसी इलविल के, बिना किसी डर के, बिना किसी ख्वाहिश के, बिना किसी फेवर के, बिना किसी के अफेक्शन से जुड़ के। मैं अपने सच्ची निष्ठा से पूरा अपना काम करूंगा जितनी मेरी कैपेसिटी में है। Now to uphold the constitution and the laws. साफ बात है, जब जिसके प्रति हमने श्रद्धा रखी है, हमने निष्ठा रखी है, सच्ची निष्ठा रखी है, उसको तो अपहोल्ड करेंगे ही ना, उसको तो अपहोल्ड करवाएंगे ही ना, ये सारे लॉज हमारे, तो इनको हम, ये इनकी ओथ का पार्ट है। सैलरीज की बात करो, सैलरीज जो इनकी आती है, तो इनकी चाहे सैलरी हो, चाहे इनके भत्ते जो मिलते हैं, चाहे इनको जो प्रिविलेज मिलती है, ये प्रिविलेज की स्पेलिंग गलत है, यहाँ पे ई आएगा, ठीक है, प्रिविलेज मिलती है, लीव्स मिलती है, पेंशन मिलती है, ये सारी की सारी डिटरमाइन करता है पार्लियामेंट। अब मत सोचना कि पार्लियामेंट अगर डिटरमाइन कर रहा है तो क्या हमारी supreme court इंडिपेंडेंट नहीं है? नहीं नहीं नहीं, इंडिपेंडेंट है। आर्टिकल 360 ने बोला कि they can not be varied to their disadvantage after their appointment except during a financial emergency. मतलब क्या हुआ इसका? मतलब इसका यह हुआ कि अगर एक बार कोई जज अपनी कुर्सी पे आ चुका, फिर तो बस फाइनेंशियल इमरजेंसी ना लगे, बस ये याद कर लेना कि देश में वित्तीय आपदा ना आई हो। पर अगर वो जज अपनी कुर्सी पे आ चुका है तो भले ही वो सरकार के फेवर में जजमेंट दे या ना दे, इससे फर्क नहीं पड़ेगा। और उनको जो सैलरी मिल रही है, उनको जो भत्ते मिल रहे हैं, जो उनकी प्रिविलेज मिल रही है, उनको जितनी जो सेवाएं सुख जितना उनको सर्विसेज मिल रही हैं, उनमें कटौती नहीं हो सकती। आप उसको बढ़ा सकते हो, आप उसको आगे और ले जा सकते हो कि इनको 4 कमरे का बंगला नहीं देके इनको 6 कमरे का बंगला दे दो, ठीक है, वो अच्छा कर सकते हो आप। पर ऐसा नहीं हो सकता कि 4 कमरे का बंगला इनसे छीन के इनको बोल दो कि जाओ अपने आप से रहो बाहर, हम नहीं जानते। नहीं, ये नहीं हो सकता। वो एक बार अगर आ गए अपने अपने चेयर पे, अपने ऑफिस में, that means they are entitled until जब तक वो सर्विस में है, that is 65 साल की उम्र तक नॉर्मली। पर फाइनेंशियल इमरजेंसी जिस दिन आ जाएगी, जिस दिन वित्तीय आपदा आ जाएगी, उस दिन देश में फाइनेंशियल इमरजेंसी घोषित हो चुकी है, राष्ट्रपति ने प्रोक्लेम कर दिया है अपने सील के साथ, that means उस समय फाइनेंशियल इमरजेंसी के दौरान स्टेट सब सैलरी, सारे एम्प्लॉयज की सैलरी, जितने देश में जितने भर में, चाहे सेंटर में हो चाहे स्टेट में, जितने एम्प्लॉय हो, जितने सर्विस में लोग हों, उनकी सैलरी में कटौती कर सकता है, पर उतने ही समय तक करेगा जब तक फाइनेंशियल इमरजेंसी लागू है, और फाइनेंशियल इमरजेंसी के फाइनेंशियल ईयर जब तक एंड हो रहा है तभी तक, ठीक है। अब ये याद रखना कि जो इनका सैलरी होती है जजेस of high court, they are charge upon CFS। फिर से पढ़ना, फिर से पढ़ना, ये CFI नहीं है, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट लिखा हुआ है। अभी एक CFI अलग होता है, वो नीचे वाला है, ठीक है। Pensions of जजेस of high court are charge upon CFI। ये क्या बोला मैंने? मैंने बोला कि जो हाई कोर्ट के जजेस होते हैं उनकी सैलरी, जो जब वो काम कर रहे होते हैं, जो उनकी वर्किंग चल रही होती है, वो पैसा तो आता है स्टेट के कंसोलिडेटेड फंड में, यानी जितने ये स्टेट हैं, यूपी, एमपी, बिहार, कर्नाटक, राजस्थान, बंगाल, इन सारे के सारे स्टेट्स में अपना अपना एक CFS होता है। जैसे देश का संचित राजकोष होता है, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया, जिसमें सारा पैसा आ रखा होता है, तो ऐसे ही स्टेट्स का भी अपना अपना खजाना होगा छोटा छोटा, तो उन खजानों से काम करने वाले हाई कोर्ट के जजेस की सैलरी जारी होगी। अब जो हाई कोर्ट के जजेस रिटायर हो चुके हैं, वो पेंशन जो उनको जानी है वो जाएगी CFI से। CFI, CFS, clear हुआ? यानी कि जब जज रिटायर हो चुके हैं हाई कोर्ट से, तब उनकी जो पेंशन आएगी वो पेंशन आएगी देश के खजाने से, और जब वो काम कर रहे हैं अपने हाई कोर्ट में तब उनकी सैलरी आएगी स्टेट के खजाने से। हर स्टेट का अपना अपना, हाई कोर्ट स्टेट में ही तो होते हैं, तो वहीं से आएगी जहां से काम कर रहे हैं वो। कब तक काम करेंगे ये? तो संविधान ने वैसे तो बोला नहीं है कि कितना समय है इनके पास, जैसे बाकी कोई MP है 5 साल रह सकते हैं वो, कोई CVC है, कोई CAG है, कोई ये है, तो उनका टेन्योर फिक्स कर दिया गया। इनको बोला कुछ नहीं, हम नहीं जानते, जब तक आप 65 के ना हो जाओ, ठीक है, तब तक आप रह लो, या अगर ये प्रॉब्लम आ रही है कि 65 के हैं कि नहीं है, कब कितनी एज चल रही है इनकी, तो पार्लियामेंट निर्धारित करेगा किसी ऐसी अथॉरिटी बना के, कोई ऐसी कमीशन, कोई कमेटी बॉडी बना के जो ये तय करेगा इन जजेस की एज जरा चेक करो कितनी है, कंफर्म करो जरा, इनका पूरा डीएनए टेस्टिंग करा लो, इनकी पूरी डीएनए फिंगरप्रिंटिंग करा लो, कार्बन डेटिंग करा लो जज की। तो तब पार्लियामेंट के पास पावर होगी कि ऐसे कुछ 3 प्रोविजन अगर आ रहे हैं कि भैया पार्लियामेंट फिर तय करे कि जजेस की एज कितनी है। ये 3 प्रोविजन है फॉर the tenure of जजेस। या फिर पहले बात तो ये कि वो या तो 65 साल तक के काम कर रहे हो, दूसरा वो रिजाइन ही कर सकते हैं राष्ट्रपति अपने राष्ट्रपति को अपना लेटर देके कि sorry sir I am done, मैं अब घर जाना चाह रहा हूं, मैं जीना चाह रहा हूं और मुझे अब मेरे से अब बोर नहीं हो रहा है, ठीक है। तीसरा ये हो सकता है कि उनको हटाया जाए। अगर उन्हें हटाया जाएगा तो बहुत बड़ी प्रोसेस चलेगी by the president on the recommendation of the parliament. जिनको अपॉइंट किया है राष्ट्रपति ने तो रिमूव भी तो वही करेंगे, पर उनको रिकमेंड कौन कर रहा है? पार्लियामेंट कर रहा है रिकमेंड। ये बहुत बड़ी चीज है, ये तो भैया ऐसी चीज है कि अब तो बस पूछो ही मत। तो अब उसी को देख लेते हैं एक बार, अब पूछ लो, फिर पूछो मत क्या होता है, पूछो। तो रिमूवल ऑफ जजेस कैसे होंगे? जजेस को इंपीच करने वाली जो प्रोसेस होती है, हम उसको इंपीचमेंट नहीं बोलेंगे। इंपीचमेंट वर्ड खाली राष्ट्रपति के लिए रिजर्व है, पर जो प्रोसेस है वो इंपीचमेंट वाली ही है। कैसे? मतलब एक जज को, supreme court के सिटिंग जज को आप रिमूव कर सकते हो by only an order of the president. कैसे किया जाएगा? Only after an address by the parliament has been presented to him in the same session for such removal. अगर किसी जज को हटाना है तो पहले पार्लियामेंट एक लिखित में दे राष्ट्रपति जी को कि सर इन जज को हटाना पड़ेगा, इन जज को हटाने की अब आज समय आ चुका है, प्लीज कृपा करो और इनको हट जाने का ऑर्डर पास कर दो, ठीक है। तो ये जो एड्रेस होना चाहिए, they must be supported by a special majority of each house of parliament. दोनों हाउसेज, राज्यसभा लोकसभा, वहां की स्पेशल मेजोरिटी से पास होना चाहिए। स्पेशल मेजोरिटी समझ में आ गया? 2/3 प्रेजेंट एंड वोटिंग, जो पूरे टोटल का 50% क्रॉस करना चाहिए वो नंबर, ठीक है। That is a majority of the total membership of that house and a majority of not less than 2/3 of the members of that house present and voting. बताऊं फिर से क्या होता है ये भूल तो नहीं गए हो, ये याद आ रहा है? मान लेते हैं कि भाई एक सभा में लोग हैं कुल मिला के 500, वैसे कितने अभी उससे ज्यादा ही है ना, मैं मान के चल रहा हूं 500 है, ठीक है। अब मैं कह रहा हूं कि जिस दिन इन जज साहब को रिमूव करना है उस दिन इस हाउस में लोग आए हैं 250, ठीक है। अब 250 में से 50 लोग तो कह रहे हैं हम तो वोट नहीं दे रहे, अब बचे कितने? 200 लोग। अब ये 200 का 2/3 ये हां बोलना चाहिए, ये वाला नंबर 200 इंटू 2/3, अब अगर ये नंबर जो भी आएगा ये 500 में 50% से ऊपर है तब तो हो पाएगा। अब मान लेते हैं ये नंबर जितना भी आ रहा है, ठीक है, तो आने दो इसको 400 बाई 3, 400 के 3 हिस्से कर दो, तो ऑब्वियसली हमें समझ में आ रहा है कि ये जो नंबर है ये 250 से तो कम ही है यार, मतलब वो नहीं रिमूव हो पा रहे। ये नंबर क्रॉस होना चाहिए 2/3 of present and voting, more than 50% of the total. Special majority ऐसे नहीं है लगा सकते आप, हर दिन सुबह उठ के नहीं बोल सकते कि जज साहब को हटाना है, राष्ट्रपति साहब को हटाना है, ये करना है, वो ना, इम्पॉसिबल, बहुत टफ है। और ये कितनी बड़ी बात है, आप इसका एग्जाम्पल के तौर पर देखो कि आज तक हमारे यहाँ कोई जज इंपीच नहीं हुए, हो ही नहीं पाए, ये यही तो केस है। अब ठीक है, the grounds of removal, क्यों रिमूव करना है किसी को, तो दो ग्राउंड्स दिए हुए हैं। पहला ग्राउंड है प्रूवन मिसबिहेवियर, कि उनका कोई बदमिजाजी प्रूव हो गई हो, उनका कोई बद व्यवहार दुर्व्यवहार प्रूव हो गया हो, जिसका सबूत भी है, गवाह भी है, गुनाह भी है, सब कुछ मिल गया। दूसरा, या तो वो उनकी कैपेसिटी नहीं रही, he is incapacitated. क्या तो जज साहब हो सकता है खुदा ना खास्ता कोमा में चले गए हों, हो सकता है जज साहब को एमनीशिया हो रखा है, भूलने की बीमारी है। अब जो जिनको भूलने की बीमारी है उनसे आप कैसे किसी के जीवन और मौत का सवाल उनसे पूछ सकते हो, कैसे कैसे किसी से कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर कोई सवाल पूछ सकते हो जिनकी मेमोरी पे आपको शक है। तो अगर कोई ऐसा काम चीज बाहर आ गई किसी जज की, तब तो फिर ये होगा कि साहब रिमूव करो, ठीक है। अभी ऐसे भी नहीं होंगे रिमूव, अभी इसके पीछे पहले पूरी कमेटी बनेगी, पहले उस पर डिस्कशन होगा, सब कुछ होगा। आप ये याद करो, जो पहला केस था इंपीचमेंट का वो था justice Shri V Ramaswamy of the Supreme Court, 1991 से 1993 ये केस चला और कुछ नहीं निकला, ठीक है। तो क्या हुआ, Though the inquiry committee found him or her guilty of misbehavior, he could not be removed as the bill was defeated, as the impeachment motion was defeated in the Lok Sabha. पता है क्यों? क्योंकि कांग्रेस एब्सटेन कर गई थी, हम वोट नहीं देंगे, कांग्रेस वोट वॉकआउट कर गई थी। तो हुआ क्या कि इन जज साहब के ऊपर जो महाभियोग अभियान चालू हो चुका था और राज्यसभा से पास हो गया था, लेकिन वो अभियान लोकसभा में फेल हो गया, वो इंपीच नहीं हो पाए। एक बार प्रोसीडिंग शुरू हुई है जस्टिस श्री वी रामास्वामी के ऊपर, पर ठीक है, नहीं हो पाए, नहीं हो पाए। नाउ आगे चलो, ये जजेस इंक्वायरी एक्ट जो है 1968 का, ये रेगुलेट करता है कि कैसे किसी जज को रिमूव करने वाले हो आप, ठीक है, by the process of impeachment. अब ये कैसे होगा, तो कहानी सुनो। कहानी ऐसी है, removal motion signed by 100 members, 100 members in Lok Sabha, 50 members in the Rajya Sabha. ये लोग मिलके अपने स्पीकर को, अपने अपने चेयरमैन को लिख के दें, हम 100 लोग मिलके साइन कर रहे हैं, हम 50 लोग मिलके साइन कर रहे हैं कि साहब प्लीज इनको हटाओ। अब ये मोशन, रिमूवल का मोशन किसी भी हाउस से निकल सकता है, किसी भी हाउस में आ सकता है। ऐसा नहीं लोकसभा राज्यसभा में सेम टाइम पे है, नहीं, जरूरत नहीं है। लोकसभा को लगा जरूरत नहीं, हम क्या करेंगे। राज्यसभा उधर से राज्यसभा खड़े होकर कह रही है हम तो हटाएंगे, हम तो हटा के मानेंगे। तो राज्यसभा में मान लो 20 लोग खड़े होकर कह रहे हैं कि साहब फलाने जज को रिमूव कर दो, तो स्पीकर साहब कहेंगे, चेयरमैन साहब कहेंगे भाई तुम 20 लोग हो, संविधान में देख रहे हो क्या लिखा हुआ है, जैसे इंक्वायरी एक्ट में देखो क्या लिखा हुआ है, उसमें लिखा है 50 लोग चाहिए, क्या 50 लोग हैं आपके पास? बोलेंगे नहीं 50 तो नहीं है। हाँ तो बैठ जाओ, चलो बैठ जाओ। फिर उधर राज्यसभा में तो ये बिल हो गया, इसका तो काम खत्म। लोकसभा में 100 मेंबर चाहिए ऐसे जो ये बोलें कि सर हम इस मोशन पे बात करना चाह रहे हैं, इन जजेस के रिमूवल का बात करनी है, कराओ। अब स्पीकर ने, अब भले ही अब 150 मेंबर आ भी गए, तो स्पीकर या चेयरमैन जो भी राज्यसभा के हैं, दे मे एडमिट और रिफ्यूज टू एडमिट इस मोशन को। भले ही 100 लोग हैं उनके पास, स्पीकर साहब कहेंगे क्या मजाक कर रहे हो, जज है, जज है, जज supreme court का जज है। तो बोलेंगे हाँ लेकिन हटाना है, वो ऐसे नहीं हटाना, बैठ जाओ, तो वो बिठा भी देंगे, हो भी सकता है ये भी। अगर ये मोशन एडमिट हो गया, then speaker और chairman is to constitute a committee, 3 member committee to investigate into the charges. अब इसमें कौन कौन होंगे इस कमेटी में? इस कमेटी में होंगे खुद चीफ जस्टिस या जज of the Supreme Court, a chief justice of a high court और डिस्टिंग्विश्ड जूरिस्ट। यहां पे 3 लोग आ रहे हैं और तीनों लोग जुडिशरी के हैं, जो जुडिशरी के ही लोग होंगे और अपने ही किसी भाई को, अपने ही किसी ब्रदर जज को रिमूव करने वाले ये लोग होंगे। और ये तय करेंगे कि क्या ये जो मोशन आया है, क्या ये मोशन कोई वैलिड ग्राउंड पे है या बस ये ऐसी डाल दिया गया है बिना बात के लिए। तो स्पीकर साहब या चेयरमैन साहब को ये कमेटी फिर बनवानी पड़ेगी। इस कमेटी का फिर काम होगा कि साहब बना के दो, लाओ देखें क्या है। फिर क्या होगा, जब ये कमेटी अपनी अपनी फाइंडिंग निकालेगी, find the जज to be guilty of misbehaviour और suffering from an incapacity, then the house can take up the consideration of the motion. जब ये कमेटी अपनी फाइंडिंग दे दे कि हाँ साहब हमने ढूंढ लिया है और गलती है, हाँ प्रूवन मिसबिहेवियर है, बहुत बड़ी गलती हो गई है, ये मिसबिहेवियर बहुत बड़ी चीज होती है, ठीक है, या तो ये हो या भैया वो जज के सामने प्रूव हो जाए कि साहब ये जज अब जो है जज रहने लायक नहीं रहे हैं, अब ये इनकैपेसिटेटेड हो गए, अब इनकी कैपेसिटी में नहीं है जजमेंट प्रोनाउंस करना, ठीक है। अगर ऐसा हो रहा है तो फिर वो हाउस, जिस हाउस पे वो कमेटी बनी है, फिर वो house can take up the consideration of the motion. Now after the motion is passed by each house of parliament by special majority, फिर दोनों हाउस से पास होना चाहिए ये मोशन, दोनों हाउस से पास होगा बाय स्पेशल मेजोरिटी, तब an address is presented to the president for removal of the जज। जब दोनों हाउस से अपना अपना इन्होंने 2/3 मेजोरिटी से पास करवा लिया, अब ये रेडी हो गए कि साहब हटवाओ ना, हटवा के मानेंगे, नहीं तो नहीं मानेंगे। तो उसके बाद राष्ट्रपति जी को एक एड्रेस दिया जाएगा कि सर दोनों हाउस से आ चुका है, पार्लियामेंट ने बोल दिया है, पार्लियामेंट मींस देश की विल, देश की जनता, देश का आशीर्वाद, देश का मैंडेट, देश का सब कुछ, अब आपको हटाना पड़ेगा। फिर राष्ट्रपति जी क्या करेंगे, he will pass an order removing the जज।
इतना लंबा काम है, सोच रहे हो, बहुत लंबा काम है ये। किसी जज को आप उसकी कुर्सी से हटाना मतलब कि बहुत बड़ा काम। नाउ अब एक्टिंग चीफ जस्टिस, कुछ ऐसे भी जजेस होते हैं जो ऐसे एडिशनल नाम से आते हैं, acting chief justice, ad hoc जजेस। तो ये सब क्या है? 126 कहता है the president can appoint a जज of the Supreme Court as an acting CJI। जब, कब? supreme court का कोई और जज जिनको वो सीजेआई बना सकते हैं राष्ट्रपति जी, कब? जब सीजेआई की कुर्सी खाली हो या CJI is temporarily absent, CJI साहब की तबीयत बहुत खराब है, सीजेआई साहब जो है वो यूके गए हैं, यूएस गए हैं, किसी काम से गए हैं, CJI is unable to perform the duties of his or her office, कि मान लो सीजेआई के घर के बाहर ऐसा तगड़ा प्रोटेस्ट हो रहा है कि सीजेआई साहब निकल ही नहीं पा रहे हैं घर से, लो हैं भी, वेकेंट भी नहीं है कुर्सी और यहीं भी हैं पर टेम्परेली एब्सेंट भी नहीं है, रोज अपने घर से फोन कर रहे हैं कैसे आऊं, लेकिन वो हटा ही नहीं पा रहा उन्हें, वो आ ही नहीं पा रहे हैं, तब ऐसे में एक एक्टिंग चीफ जस्टिस बनाए जाएंगे। ठीक है। एडहॉक जजेस 127 क्या कहता है कि अगर कोरम का लैक हो, if there is a lack of quorum, quorum समझ में आता है ना, minimum number of members required, मतलब कम से कम इतने लोग तो हों। कोरम हमने वर्ड सुना था पार्लियामेंट चैप्टर में, कोरम वहां पे क्या कहता था? Minimum number of MPs required to make a session possible. कितने से कितने मेंबर चाहिए होते हैं वहां पे कोरम में? तो minimum number of members required to conduct any meeting और सेशन, ए मीटिंग। ठीक है, ऐसे समझ लो इसको। तो ये होता है कोरम। फिर अगर कोरम नहीं है of permanent जजेस to hold और continue any session of the Supreme Court, अगर कोरम नहीं पहुंच पा रहा है क्या करें, नहीं है, है ही नहीं जज, मतलब आ ही नहीं पा रहे जज, कहां से लाएं? तब ऐसे में क्या होगा कि CJI can appoint a जज of high court as ad hoc जज। पर यह भी तब हो जब उनके पास कंसल्टेशन हो of the concern high court plus the previous consent of the president. क्या हुआ, क्या किया हमने? हमने बोला कि supreme court में जो है वो कोरम नहीं हो पा रही है, 33 जज हैं प्लस 1 सीजेआई हैं, मान लेते हैं कि 30 जज गायब है, लो 30 जज है ही नहीं, जाने कहां है, किडनैप हो गए, खुदा ना खास्ता कभी ऐसा हो, पर जज नहीं है supreme court में, जज ही खत्म, मतलब मिल नहीं पा रहे हैं, जाने कहां। तो ऐसे में क्या हुआ, सीजेआई बोलेंगे कि मैं हाई कोर्ट से एक जज को उठा रहा हूं, लाओ आ जाओ। अब ये जो जज हों, पहली बात तो ये जिस हाई कोर्ट से आए हैं वहां के चीफ जस्टिस जी के इनके पास कंसल्टेशन हो, दूसरा उनके पास राष्ट्रपति जी का पहले से प्रीवियस कंसेंट हो कि हाँ हाँ मुझे मालूम है जरूरत है आपको, लेके आओ जज, ठीक है जल्दी जाओ। फिर उसके बाद ये जो एडहॉक जज होंगे, ये एडहॉक जज तो पहली बात तो देखो, पहली बात तो ये वो होने चाहिए जो ऑलरेडी कभी भी supreme court के जज बनने की काबिलियत रखते हो पहले से ही। अभी हमने काबिलियत पढ़ी है पीछे, क्या क्या क्वालिफिकेशन चाहिए होती है। जो क्वालिफिकेशन चाहिए वो क्वालिफिकेशन ऑलरेडी इन जज के पास होनी चाहिए जिनको उठा के लाया जा रहा है एडहॉक बेसिस पे। एडहॉक माने टेम्पररी, हम अभी कुछ दिन के लिए। फिर इन एडहॉक जज के पास वो सारा ज्यूरिसडिक्शन होगा, वो सारी पावर होगी, सारी प्रिविलेज होगी जो एक supreme court के जज को ऑलरेडी मिलती है बाकायदा। ठीक है, ये चीज। अब ये तो हो गया हमारा एक्टिंग चीफ जस्टिस और एडहॉक जजेस। आई बात समझ में? ये हो जाएगा। अब आगे चलो, जजों को रिटायर करते हैं। चलो लाओ, जब कोई जज रिटायर होकर घर बैठ के अपना अखबार पढ़ रहे हैं, सुबह सुबह आराम से बैठे हैं, चाय वाय पी रहे हैं, जिंदगी ठीक चल रही है, एकदम से रातों रात फोन आ जाएगा कि जज साहब प्लीज अगर आपके पास 2 महीने का समय हो तो ज़रा आ जाओ। हैं, क्या हो गया? कि नहीं बहुत ज़रूरत है, आपके पास बहुत एक्सपर्टीज़ है, आप कॉन्ट्रैक्ट लॉ समझते हो, आप कंपनी लॉ समझते हो, जो भी है, ठीक है, आप प्लीज़ आ जाओ ज़रा 2-4 महीने के लिए, ज़रूरत है। तो एट एनी टाइम ये भी अकॉर्डिंग टू भाई ये तो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन के तहत ही है कि CJI can request a retired जज of the Supreme Court और High Court who is duly qualified for appointment. अगर हाई कोर्ट का जज होगा कोई भी जो supreme court में लाया जा रहा है, चाहे एडहॉक बेसिस पे चाहे रिटायर हुआ जज को, तब वो जज वो हो जो ऑलरेडी क्वालिफिकेशन रखता हो कभी भी supreme court का जज बनने की। बस ये याद होना चाहिए। जैसे राष्ट्रपति जी वो पर्सन बन सकता है जो ऑलरेडी क्वालिफिकेशन रखे कम से कम लोकसभा का मेंबर बनने की, ठीक है। तो ऐसे ही यहाँ पे हाई कोर्ट के जज को अगर ला रहे हो आप जो रिटायर होके घर बैठे हुए हैं, कि आप तब आओगे जब आपके पास ऑलरेडी आपके पास supreme court के जज बनने की काबिलियत हो, ठीक है। As a जज of the Supreme Court to act as a जज of the Supreme Court for a temporary period, कुछ समय के लिए, 2-4 महीने के लिए। कब? Only with the previous consent of the president and also of the person to be so appointed. कहीं ये नहीं हो कि तुमको भेज दिया समन, तुम आए क्यों नहीं, तुमको तो हमने जज बनाया था 2 महीने के लिए, और कहेगा पूछा काम उससे नहीं नहीं नहीं, अब पूछ रहे हैं ना, आ जाओ। तो उस पर्सन का खुद का उनकी मंजूरी प्लस राष्ट्रपति जी की मंजूरी दोनों हो, ठीक है। Such a जज is entitled to such allowances as the president may determine. अब फिर प्रेसिडेंट साहब कहेंगे आपने 2 महीने के लिए जज बनाया है, अरे तो देख लो क्या पूरा इनको सब देना पड़ेगा, पूरी सुख सुविधा। तो चीफ जस्टिस बोलेंगे कि मैं बताऊंगा, अभी रुक जाओ, पहले मुझे जज चाहिए, ठीक है। तो ऐसे केस में राष्ट्रपति जी तय करते हैं कि हम इनको क्या सुख सुविधाएं, क्या इनको एंटाइटल देते हैं, इनको अलाउंसेज जो इनको मिल रहे हैं, ठीक है। He will enjoy all the jurisdiction, powers and privilege of a जज of a Supreme Court. यहां पे याद करना, यहां पे मैंने सैलरी, पेंशन, अलाउंसेज ये वर्ड नहीं लिखे हैं, यहां मैंने इनके ऑफिशियल ड्यूटीज लिखी हैं जो एक जज को उस जज की चेयर पे बैठने की वजह से जो उनको जो पावर मिलती है, जो उनको ज्यूरिसडिक्शन मिलता है, जो उनको प्रिविलेज मिलती है, वो सब वो एंजॉय करेंगे जितने दिन वो यहां पर हैं। Now He will not otherwise be deemed to be a जज of the Supreme Court. पैसे नहीं मिलेंगे क्योंकि आप ऑलरेडी रिटायर हो, आप तो बुलाए गए हैं कोई स्पेशल काम के लिए, तो जब वो काम हो जाएगा फिर आपको बोला जाएगा sir thank you very much, आप जा सकते हैं। तो जब तक वो हैं तब तक उनको वो सारी जुरिस्डिक्शन मिलेगी, उनको वो पूरा क्षेत्राधिकार मिलेगा जहां जहां पे अपना जजमेंट दे सकते हैं, प्रोनाउंस कर सकते हैं। अब supreme court की सीट कहां पर होनी चाहिए? तो कॉन्स्टिट्यूशन ने बोला हुआ है कि Delhi will be declared as the seat of the Supreme Court, but ऐसा भी पॉसिबल है कि कभी दिल्ली में ऐसी कोई पोल्यूशन की प्रॉब्लम आ जाए, दिल्ली में कभी इतना ज़्यादा ट्रैफिक जाम हो जाए कि लोग अपने निवास से supreme court ऑफिस नहीं पहुंच पा रहे, तो ऐसे में क्या होगा? CJI is authorised to appoint other place और places as seat of the Supreme Court. मान लेते हैं कल को supreme court के 4 बेंच बन गए, एक बेंच बन गई साउथ इंडिया बेंच जहां वो मद्रास में है, एक बेंच बन गई ईस्टर्न बेंच बिल्कुल जो नॉर्थ ईस्ट में है, और ऐसे सीजीआई साहब ये तय कर सकते हैं कि हम दूसरी और कौन कौन सी प्लेस हैं जो बना। अभी supreme court की एक ही बेंच होती है, जैसे इलाहाबाद हाई कोर्ट की 2 बेंच है, इलाहाबाद हाई कोर्ट और लखनऊ बेंच। तो एमपी हाई कोर्ट की 2 से 3 बेंचेस हैं, भोपाल, इंदौर, जबलपुर, यहां यहां पे एमपी हाई कोर्ट बैठती है, ठीक है। अब सीजीआई साहब ये डिसीजन ले सकते हैं in this regard only with the approval of the president, राष्ट्रपति जी का अप्रूवल होना चाहिए, बट ये प्रोविजन जो है वो ओनली ऑप्शनल है एंड not compulsory. जरूरी नहीं है कि राष्ट्रपति जी बोलेंगे हाँ मुझे तो सीट चाहिए बेंगलोर में, तो कब अरे ठीक है काम चल रहा करो। तो no court can give any direction either to president और टू the chief justice के to appoint any other place as a seat of the Supreme Court. अब कोई और कोर्ट क्यों बोले कि भाई supreme court की गरज है, supreme court का काम है, supreme court करना है, तो आप कौन हुए बोलने वाले, आपसे क्या लेना देना है हमें, नहीं नहीं, नहीं जरूरत है। सीजेआई अकेले खुद बोलेंगे अगर उनको लगेगा कि हाँ ये जरूरी है कि अब supreme court जो है यहाँ पे प्रॉब्लम ज़्यादा हो रही है, बहुत सारे ऐसे लोग हैं साउथ इंडिया के जिनको बार बार आना पड़ता है supreme court, तो एक काम करते हैं एक नई बेंच बना लेते हैं साउथ में, काम हो जाएगा, ठीक है। ये तब हो सकता है जब सीजेआई साहब खुद कहें और राष्ट्रपति जी का मंजूरी उनके पास हो। अब चलो हमारा supreme court काम कैसे कर रहा है। Supreme Court can with the approval of the president make rules for itself for regulating generally the practice and procedure of the court, के खुद ही बनाते हैं अपने आप से। अब कॉन्स्टिट्यूशनल केसेस होते हैं और reference made by the president जो होते हैं, जैसे बेरूबारी यूनियन जो एक केस था, तो वो राष्ट्रपति जी रेफर करते हैं to the Supreme Court. या फिर कोई कॉन्स्टिट्यूशनल केस आया उनके पास, जैसे आधार एक्ट, तो आधार केस जो आया था पुट्टास्वामी जजमेंट, अब ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के पास गया था, तो they are decided by a bench consisting of at least 5 जजेस। अब जो 5 जजेस की बेंच होती है, 5 से बड़ी बेंच होती है, हम उसको बोलते हैं कॉन्स्टिट्यूशन बेंच, संविधान पीठ। कॉन्स्टिट्यूशन बेंच ने ये फैसला दिया है 3-2 से, 3-1 से, सॉरी 4-1 से या 5-0 से, जो भी, ठीक है। या दूसरा, जब कोई रेफरेंस राष्ट्रपति जी भेजते हैं टू the supreme court, तो जब राष्ट्रपति जी कोई जब रेफरेंस भेजते हैं उसको बोलते हैं इन री Berubari Union. ठीक है, मतलब क्या हुआ कि राष्ट्रपति जी ने supreme court को बोला कि मैं तुम्हारे पास एक फैसला, एक केस भेज रहा हूं, जरा इसको सॉल्व करके दिखाओ। तो राष्ट्रपति जी का वो रेफरेंस है, इसको बोला जाएगा इन री बेरुबारी यूनियन या इन री केशव सिंह केस। तो ठीक है, तो ऐसे केस में क्या हो रहा है कि राष्ट्रपति जी ने रेफरेंस मेड किया है to the Supreme Court under article 143 के राष्ट्रपति जी की तरफ से ये रेफरेंस है, सरकार की तरफ से रेफरेंस है। नाउ ये जो इस बेंच, जो इस बेंच को छोड़ दो, संविधान बेंच को, इसके अलावा सारे बाकी cases are decided by single जजेस and division benches. Single जज बेंच, एक ही जज है उस बेंच पे, वन जजेस बेंच या टू जजेस बेंच, डिवीजन बेंच बोलते हैं उसको। तो डिवीजन बेंच माने अब ठीक है ये तो बेंच अपनी है, तो दो जजेस की बेंच है, तीन जजेस की बेंच है, इसको बोलेंगे हम डिवीजन बेंच। यहां पे ये खत्म हो जाएगा। फिर judgments are delivered by the open court, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये ना हो तो फिर तो सारा गेम ही ओवर हो चुका है। अब आपको अगर नार्कोज याद हो, नार्कोज एक टीवी सीरीज आई थी, तो उसमें क्या हो रहा था, एक समय पे जुडिशरी डरी हुई थी नार्कोज से, कार्टेल से। तो क्या हो रहा था कि उसमें एक सीन आता है जिसमें जजेस लोग मुंह पे नकाब डाल के फिर जजमेंट देते थे कार्टेल के खिलाफ, क्योंकि पता था अगर कार्टेल को पता चल गया जज कौन है तो वो जज रातों रात गायब हो जाता था। तो अब ऐसे केस में क्या हो रहा था कि जुडिशरी वॉज ओपेक, आपको नहीं पता है वो कौन सा जज था जिसने नकाब डाल के उसको पनिश किया है, उसको सजा दी है, उसको जेल भेजा है, जो कार्टेल का कोई गिरोह का कोई मेंबर है, जो भी है। अब हमारे यहाँ लेकिन जो जजमेंट होंगे ओपन कोर्ट से आएंगे, ओपन कोर्ट से आएंगे, सारे के सारे judgments are by majority vote. पर अगर किसी में किसी मतभेद है, किसी में मुठभेड़ हो रही है, then जजेस can give dissenting judgments और ओपिनियंस। के 5 जजेस की बेंच है, 5 में से 3 जजेस तो कह रहे हैं कि हम तो राजी हैं, ठीक है बढ़िया है, 2 जजेस कह रहे हैं कि no no we don't stand with you, sorry. तो ऐसे केस में ये भी अपनी जो ओपिनियन देंगे वो भी देंगे ओपन कोर्ट में, इनके भी जो वर्डिक्ट आएगी वो ओपन कोर्ट में लोग ये पढ़ के बोलते हैं कॉन्फिडेंस के साथ, पूरी हिम्मत के साथ कि हम जो बोल रहे हैं उसका ये लॉजिक है, उसका ये फैक्ट है, हम इस बिना पे ये बात बोल रहे हैं। तो ओपन कोर्ट में हो रहा है, सारे मैटर सॉल्व हो रहे हैं, कोई क्लोज रूम में अंदर कोई बैठ के पीछे बात होके रिजल्ट बाहर नहीं आ रहा है, नो, सामने होगा, एविडेंस सामने लेके आओ, सारे विटनेस को सामने लेके आओ, सारा जो जितना लेखा जोखा होना है केस का, ऑपोजिशन पार्टी, खिलाफ पार्टी, दोनों पार्टियों को बुला के तब सामने हम करेंगे। तो कोई बिना डर के, बिना किसी फेवर के कुछ नहीं, जो जजमेंट आएगा पूरी पब्लिक के लिए, सबके लिए पब्लिक है, सब जाके पढ़ लो, कोई भी जाके पढ़ लो, सबके लिए वैलिड है वो। तो जजमेंट सारे ओपन कोर्ट से आ रहे हैं। अब supreme court के पास इतनी ज्यादा, जब इतना इनके पास जिम्मेदारी है, Supreme Court has been assigned a very significant role. क्यों? क्योंकि भाई वो हाईएस्ट कोर्ट ऑफ अपील है, वो गारंटर है फंडामेंटल राइट्स का, वो गार्डियन है संविधान का, तो जाहिर बात है कि इनके पास एब्सोल्यूट रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो अब इसी की वजह से इनकी इंडिपेंडेंस, इनकी स्वायत्तता, इनकी आज़ादी को मेंटेन करे रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत क्रूशियल है। नाउ ये जो हमारा supreme court है, it should be free from encroachment, pressures and interference by the executive और the legislature. सब के सब से इनको दूर रहना पड़ेगा। ये किसी पार्टी के साथ नहीं दे सकते, ये किसी एमपी का, किसी सरकार का, किसी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर मंत्री दल का साथ नहीं दे सकते। ये कोई अतिक्रमण नहीं हो इनकी टेरिटरी में। टेरिटरी माने not physical territory but Supreme Court की जितनी डोमेन है उस सब के अंदर इनका ये किसी कोई और इन पर दबाव ना डाले, कोई इन पे प्रेशर ना डाले, कोई इनको इंटरफियर ना करे इनके काम करने से। और कौन, कोई कौन, एग्जीक्यूटिव या खुद पार्लियामेंट पूरा। Now it should be allowed to do justice without fear और फेवर। ऐसा नहीं हो कि किसी से डर के डिसीजन दे रहे हैं ये लोग, नहीं, या किसी के फेवर में डिसीजन दे रहे हैं ये लोग उसके साथ दोस्ती करके, नहीं। They have to be impartial, they have to remain neutral and they have to remain stuck with the truth. बस। अब संविधान ने कैसे इंश्योर किया हुआ है? बहुत तरीके से इंश्योर किया हुआ है कि इनकी इंडिपेंडेंस कैसे बरकरार रखनी है। कैसे करेंगे हम वो? ऐसे, इनका अपॉइंटमेंट कैसे हो रहा है? Appointment are by the president after consulting the judiciary itself, that is जजेस of Supreme Court and High Court. याद आया? हाई कोर्ट के जजेस कैसे बनाए जाते हैं, supreme court के जजेस कैसे बनाए जाते हैं? राष्ट्रपति जी शपथ दिलवाते हैं, राष्ट्रपति अपॉइंट करवाते हैं by the consultation, judiciary consult करती है खुद ही से। Now this curtails the absolute discretion of the executive. यहां पे जो कार्यपालिका का यानी कि मंत्रिमंडल का, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का, जो टेम्पररी एग्जीक्यूटिव जो है, इनका जो डिस्क्रेशन है, जो इनका विवेक है, जो इनका अपने इनकी मन मर्जी थी, उसको कर्टेल कर दिया गया कि नहीं चलेगी आपकी। दूसरा, इनकी जो सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर, जो अभी हमने पढ़ा कि इनको हटाना ही बहुत बड़ी प्रक्रिया है अपने आप में। जजेस are removed only on the manner prescribed by the constitution. जो संविधान में लिखा है उसी के तहत हटाए जा सकते हो, नहीं तो नहीं हटा पाओगे। दूसरा, this means they do not hold their office during the pleasure of the president. जैसे आम बोलचाल की भाषा में आपको याद होगा, यूएस में और इंडिया में कई कई दफे हमने बोला है कि ये जो साहब हैं, he works only under the pleasure of president. जैसे गवर्नर साहब हैं, गवर्नर साहब किसी स्टेट के जो होते हैं, राज्यपाल साहब जो महामहिम होते हैं, they serve under the pleasure of president. जब तक राष्ट्रपति जी, सरकार उनसे खुश है तब तक ही वो है, अदरवाइज नहीं है। supreme court के लिए ऐसा कुछ नहीं है, जजेस के लिए ऐसा कुछ नहीं है। नहीं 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 नहीं, they do not hold their office until the pleasure of president. क्या राष्ट्रपति खुश है तो काम कर लो, नहीं तो नहीं हटा देंगे। ओह सॉरी, हम बैठे हैं और हमको हटाने के लिए जरा देखे करके दिखाओ, लाओ देखें इंपीचमेंट प्रोसेस, और इंपीचमेंट प्रोसेस के बाद उसमें जो कमेटी बनेगी उसमें भी जजेस ही हैं, तो हटा लेते हैं, लाओ देखें। फिर fixed service conditions can not be change to their disadvantage after their appointment except during financial emergency. अभी पढ़ा हमने, जब 360 के तहत जब फाइनेंशियल इमरजेंसी लगाई जाएगी, केवल उसी समय इनकी सैलरी, अलाउंस, सारे जो समटरी अलाउंस, भत्ते जो मिलते हैं उन पे कटौती कर सकते हो, अदरवाइज नहीं कर सकते हो। अदरवाइज खाली बढ़ा सकते हो आप, अच्छा और करना चाहो तो कर दो, अदरवाइज वो नहीं हो सकता। इनका जो खर्चा आता है, expenses as salaries, allowances and pension of जजेस, स्टाफ एंड एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, जो जितना भी एक्सपेंस होता है supreme court का, they are charge on the CFI। That means अगर वो संचित राजकोष के ऊपर वो पैसा जाता है, मतलब पैसा वहां से खर्चा होगा, तो वो नॉन वोटेबल है by parliament, non votable by parliament. Parliament can discuss, parliament can discuss कि साहब देख लो कैसे खर्चा कर रहे हैं ये लोग, कितना खर्चा हो रहा है, देखो कितने कितने सारे पेपर की कॉपियां वेस्ट हो जाती हैं, इतना ज़्यादा थोड़ा इनसे पूछ लो अगर कम कर ले तो, वरना वो वोट नहीं कर सकते उस पर कुछ भी। पार्लियामेंट वोट नहीं कर, जो खर्चा CFI से जा रहा है, एक्सपेंसेस चार्ज्ड ऑन, एक होता है एक्सपेंसेस मेड टू, याद आ गया, मेड टू और चार्ज ऑन, मैंने बताया था लाइन बना के दोनों तरफ अलग अलग करके, तो चार्ज ऑन ये होते हैं, मेड टू ये होता है। तो जो एक्सपेंस चार्ज ऑन होते हैं उस पर आप वोटिंग कर ही नहीं सकते हो, नहीं, वो खर्चा जाना ही जाना है, सीधा बिल फाड़ के supreme court भेज देगी, लो ये रहा 3 कप चाय का बिल है, ये भर देना, जाओ, भरा जाएगा, ठीक है करेंगे। फिर ये होगा। अब और बाकी चीजें देखो, जो इनका जजेस का कंडक्ट है, जजेस का जो व्यवहार है, जजेस का जो तौर तरीका है, जो चलन है, वो it can not be discussed except when impeachment motion is in consideration of the parliament. कि इनका जो व्यवहार है, इनका जो भी तौर तरीका है जजेस का, वो व्यवहार को आप पार्लियामेंट में डिस्कस नहीं कर सकते हो अनलेस एंड अनटिल अगर इंपीचमेंट प्रोसेस चालू है तभी, बस उसके पहले नहीं होगा। This means the constitution prohibits this in both parliament and state legislature. ऐसा नहीं है supreme court के चीफ जस्टिस जी के बारे में कर्नाटका विधानसभा में चर्चाएं हो रही हैं, हो ही नहीं सकती, इम्पॉसिबल है, नो सॉरी। वाइस वर्सा, जो एमपीज का जो आचरण होगा वो भी डिस्कस नहीं हो सकता इन the courts. ये दोनों जगह बराबर है, लेजिस्लेचर और जुडिशरी, इन दोनों जगहों पे हमने देखा हुआ है कि दोनों जगहों का आचरण दूसरी किसी जगह पे डिस्कस नहीं हो सकता है। ठीक बात है। Now ban on practice after retirement, ये इसलिए बैन लगाया गया है ताकि ये जज जो है किसी को फेवर ना करें, किसी को in the hope of future favours, कि किसी को कभी किसी को ज़्यादा हेल्प ना कर दें। तो हमने बोल दिया है कि जो भी जज होंगे जब वो रिटायर होंगे तो तो ऐसा नहीं हो कहीं प्रैक्टिस करना शुरू कर दें, किसी और हाईकोर्ट में जाके वहां पे जाके एडवोकेट की तरह लग जाए, या किसी और कंपनी में जाके कोई कंसल्टेंट बन के कोई और प्रैक्टिस करें। नहीं, रिटायर मीन्स रिटायर। आप अब घर जाइए, पेंशन खाइए प्लीज बैठ के, और पेंशन आपको मिलेगी इसीलिए मिल रही है क्योंकि आपने इतने साल आपने सेवा दी है, ठीक है। तो जजेस are prohibited from pleading or acting in any court or before any authority within the territory of India, नहीं जा सकते ये। Now power to punish for its contempt, Supreme Court can punish any person for its contempt. ये जुडिशरी की इंडिपेंडेंस है। जुडिशरी ने अगर supreme court ने बोला था कि हमें 2 हफ्ते के अंदर ये आप अंडरटेकिंग जो आप साइन करा के दे के गए हो इसको लेके आओ, और आप नहीं आए, supreme court contempt notice, सीधा सीधे के सीधे 6 महीने के जेल या फाइन या जो भी, ठीक है। Freedom to appoint its staff, CJI appoints officers and servants of Supreme Court independently without any interference from executive. नहीं करती है सुप्रीम, कोई एग्जीक्यूटिव कोई बात कह ही नहीं सकती है। supreme court का मन है, सीजेआई का मन है कि उन्हें कितने उन्हें स्टाफ चाहिए, कितना ऑफिसर चाहिए, कितने उन्हें अपने और ज़्यादा एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज में चाहिए, रख लेंगे, उनका अपना मन है। Jurisdiction and powers can not be curtailed but can be extended by parliament. जो इनका अपना क्षेत्राधिकार है, जो इनकी अपनी पावर्स हैं, they can not be curtailed, वो कम नहीं हो सकती हैं, वो बढ़ाई ही जा सकती है। अब दूसरा जो डीपीएसपी में आर्टिकल 50 कहता है कि separation of judiciary from executive, संविधान ने क्रिस्टल क्लियर करके रखा हुआ है, state shall endeavour, state shall strive towards, वो सब। Now jurisdiction and powers of Supreme Court, ये इंपॉर्टेंट है। ऐसा हुआ, ये हमारे सामने जो हैं ये हैं श्री AK Iyer साहब। तो इन्होंने बोला कि मैंने जितना संविधान पढ़ा, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट कमेटी के मेंबर भी थे, संविधान सभा की बहुत इंपॉर्टेंट कमेटी के मेंबर थे ये, ठीक है, बताना मुझे कौन सी है। अब संविधान ने बहुत सारी power, very extensive jurisdiction and vast power दे रखी supreme court को। इन्होंने बोला कि क्योंकि मैंने ये सब देखा इतना सारा, इसकी वजह से मुझे लग रहा है कि हमारे supreme court के पास has more powers than any other Supreme Court in any part of the world. कि किसी भी पार्ट, किसी भी दुनिया के किसी supreme court के पास चले जाओ, उससे ज्यादा पावर हमारे supreme court के पास है हमारे इंडिया में। क्यों? क्यों? क्योंकि हमारा फेडरल कोर्ट नहीं है ये मतलब हमारा ये अमेरिकन supreme court की तरह फेडरल कोर्ट भी है, ब्रिटिश हाउस ऑफ लॉर्ड्स की तरह हमारा फाइनल कोर्ट ऑफ अपील भी है ये। दूसरा, ये फाइनल इंटरप्रेटर है और गार्डियन है ऑफ the constitution और गारंटर ऑफ फंडामेंटल राइट्स है हमारे यहाँ, एडवाइजरी और सुपरवाइजरी पावर्स भी हैं इसके पास। ये सारी की सारी चीजों की वजह से ऐसा लगता है कि हमारा जो supreme court है ये बहुत ज्यादा पावरफुल है दुनिया के किसी और supreme court की कंपैरिजन, किसी और कंपैरिजन में। क्यों? क्योंकि ये सब फीचर है। अमेरिकन supreme court की तरह फेडरल कैरेक्टर भी है, ब्रिटेन का जो हाउस ऑफ लॉर्ड्स है, जो ऊपर वाली जो उनका हाउस ऑफ, उनका एल्डर हाउस होता है, बड़ा वाला हाउस होता है, सेनेट वाला हाउस होता है उनका, upper house of the British Parliament. तो हाउस ऑफ लॉर्ड्स के पास कोर्ट ऑफ अपील वाली पावर भी होती है। वो जो माई लॉर्ड्स जाके बैठे हैं वहां पे हाउस ऑफ लॉर्ड्स, तो वो बड़े वाले एमपी हैं, उनके पास फाइनल अपील होती है। हमारे यहाँ supreme court के पास वो पावर भी है। फाइनल इंटरप्रेटर है, हमारा ही supreme court इंटरप्रेट करता है संविधान की लैंग्वेज क्या कहती है, कोई और नहीं करेगा। <clears throat> हम और आप खाली supreme court का इंटरप्रिटेशन पढ़ सकते हैं, पढ़ा सकते हैं, ठीक है, हम खुद से इंटरप्रेट नहीं करेंगे supreme court को। दूसरा, हम संविधान के गार्डियन नहीं है, राष्ट्रपति भी नहीं है, supreme court है, ठीक है। इसके बाद संविधान में जो फंडामेंटल राइट्स हैं उसका गारंटर है हमारा supreme court. अब it has advisory and supervisory jurisdiction, ये एडवाइस भी देते हैं राष्ट्रपति जी को, ये सुपरवाइज भी करते हैं काम होते हुए, देखते भी हैं उसको। तो बहुत ज्यादा तगड़ी पावर है इनके पास। और श्री ए.के. अय्यर साहब ने ये स्टेटमेंट दी थी, I want you to name, to tell me the committee he was the member of. So coming to इनका जुरिस्डिक्शन और इनकी कितनी पावर है, कैसी कैसी, ये सारी इनकी पावर है। एक एक करके अभी सारी देखनी है कि इनका ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन क्या है, रिट जुरिस्डिक्शन क्या है, अपीलेट जुरिस्डिक्शन क्या है, ये सब क्या है। आगे चलो तो ओरिजिनल पे चलो। ओरिजिनल माने क्या होता है? ओरिजिनल माने पहला, अपने आप से नया। तो आर्टिकल 131 ये एम्पावर करता है फेडरल कोर्ट को, सॉरी supreme court को, क्योंकि वो as a federal court act कर रही है, तो Supreme Court can decide the disputes between different units of the Indian federation. जो इंडियन फेडरेशन थी, हमने पढ़ा है फेडरल फीचर हमारे देश के, तो हमारे जो फेडरल फीचर्स हैं उसमें क्या है, संघ है और स्टेट्स हैं, तो इनके बीच में जो तालमेल है इसको बोलते हैं फेडरलिज्म। अब क्योंकि ये as a federal court behave कर रही है जैसे यूएस का है, <coughs> तो supreme court के पास ये अथॉरिटी है कि वो डिसाइड करे ऐसे झगड़े, ऐसे लफड़े जो किन किन के बीच में हो, between centre and one or more states, या फिर सेंटर और कोई स्टेट एक तरफ और बाकी दूसरी तरफ one or more than others, one or more than one states on the other side, या disputes between two or more states. Simply तीनों केस हैं, एक तरफ सेंटर है और बाकी सारे स्टेट लड़ रहे हैं, दूसरी तरफ सेंटर और कुछ स्टेट हैं और कुछ स्टेट एक तरफ है, तीसरी स्टेट ही स्टेट आपस में लड़ मरे हैं। तो ऐसे केस में हमारे जो फैसले होंगे वो supreme court के पास जाएंगे। अब supreme court के पास एक्सक्लूसिव, मतलब एक्सक्लूसिव माने सिर्फ supreme court के पास ये ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन है in above mentioned these cases. पर इसमें कुछ लिमिटेशन आती है, वो लिमिटेशन आगे बाद में देखेंगे। No other court can decide such disputes and original means, original का मतलब है कि the power to hear such disputes in the first instance only, not by way of appeal. ऐसा नहीं होगा कि सेंटर और दो स्टेट्स के बीच में झगड़े हैं तो पहले वो डिस्प्यूट जा रहा है किसी दूसरी लोअर कोर्ट के पास, किसी हाई कोर्ट के पास, या दो स्टेट के बीच में लफड़े हैं तो स्टेट कह रहे हैं कि नहीं नहीं मेरे हाई कोर्ट में आके सुनो तब चलेंगे बाद में supreme court. नहीं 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 नहीं, ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन माने कि ओरिजिनल माने पहले ही मेरे पास ही आ जाओ सीधे, कोई की मत सुनो। तो अगर ऐसा कोई लफड़ा चल रहा है, कोई केस चल रहा है, डायरेक्ट आप supreme court पहुंचो, आर्टिकल 131 के तहत supreme court आपकी बात सुनेगी, आपका केस को लिस्ट करा लेगी कि लाओ बताओ क्या चल रहा है आपके यहाँ। तो ये है supreme court की ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन। अब यहां पे supreme court के पास जो जो कुछ लिमिटेशन आ रही है with regard to original jurisdiction, वो क्या है? डिस्प्यूट जो हो, जो डिस्प्यूट हो, जो झगड़ा हो, वो हो, ऐसा कोई क्वेश्चन उसमें इन्वॉल्व हो, वेदर ऑफ लॉ और फैक्ट ऑन which, जिस क्वेश्चन के ऊपर ऑन which कोई एग्जिस्टेंस या extent of legal right depend कर रहा है, लीगल राइट डिपेंड कर रहा है, and question of political nature है, वो हम एक्सक्लूड कर रहे हैं, उस पर हम नहीं सुनेंगे। क्या बोला मैंने? मैंने बोला कि ऐसा होगा जब भी झगड़ा होगा तो झगड़ा होगा किसी क्वेश्चन के ऊपर कि क्वेश्चन क्या है, या तो क्वेश्चन कोई क्वेश्चन ऑफ लॉ है या क्वेश्चन ऑफ फैक्ट है। जब supreme court किसी चीज की तहकीकात करती है, कोई चीज की जब उसको एनालिसिस करती है उनके सामने कोई किसी केस की, तो दो तरीके से करती है कि क्या ये एक कानून का उल्लंघन है, कौन से कानून का उल्लंघन है ये, या ये कौन से कानून के अंतर्गत आ रहा है, या ये चीज हुई भी है कि नहीं हुई है, क्वेश्चन ऑफ फैक्ट कि हुआ है कि नहीं हुआ ये तो पता करो पहले, और हुआ है तो कौन सा कानून के तहत उल्लंघन हुआ, ये क्या हुआ है। अब ये जो क्वेश्चन हो ऐसा कोई भी, वो क्वेश्चन किसी एग्जिस्टेंस ऑफ किसी लीगल राइट पे डिपेंड हो रहा हो, बस। कोई पॉलिटिकल नेचर का क्वेश्चन है वो हम नहीं सुनेंगे, वो ठीक है, वो आप लड़ते रहो आपस में, हाईकोर्ट में जाओ, सुप्रीम ये और कहीं जाओ, देख लेंगे। Any suit brought before the Supreme Court by a private citizen against the centre और state can not be entertained under this, नहीं आ सकता। ये नहीं कल को कि मैं ही चले जाऊं सेंटर के खिलाफ supreme court में, नहीं। कोई अगर मैं कोई सूट लेके गया हूं, कोई लीगल सूट, कोई ऐसा कोई मानहानि का मुकदमा ठोकने जा रहा हूं मैं, नहीं, वो नहीं चलता हमारे यहां, ठीक है। अब लिमिटेशन क्या है? Any dispute arising out of any treaty, agreement, convention, alliance, agreement, सनद, ये सब क्या है? ये समझौते होते हैं, एग्रीमेंट होते हैं, अलायंस होते हैं। तो अगर कोई ऐसे इसके अराउंड कोई क्वेश्चन उठ रहा है which is pre constitutional in nature, मतलब क्या है कि संविधान की उत्पत्ति से पहले से ही है, कोई ट्रीटी हो रखी है। अब संविधान की उत्पत्ति से पहले ही कुछ ना कुछ ट्रीटियां थी हमारे यहां थी, और संविधान जब आया हमने देखा कि अच्छा, treaty provides that said jurisdiction shall not extend to such a dispute.
जब संविधान आ गया, इंडिया कहीं जाके बाहर जाके साइन करके आया है, कहीं कहीं जाके कहीं का सिग्नेटरी है, और फिर आके हमने कहा कि लो सेंटर पर केस हो गया supreme court में, नहीं, नहीं होगा, ऐसे केस में नहीं होगा। दूसरा क्या, जब कोई ट्रीटी ऑलरेडी, जब कोई प्रोविजन ऑलरेडी ये बोल रहा हो कि नहीं ये supreme court की जुरिस्डिक्शन में नहीं जाएगा, तब वो फिर supreme court नहीं सुनेगी उस पर। फिर क्यों सुनेगी जब मना ही हो चुकी है तो पहले से, ठीक है। दूसरा क्या है, जब रिवर वाटर डिस्प्यूट होते हैं बिटवीन स्टेट्स, तब ऐसे केस में रिवर वाटर ट्राइब्यूनल बनाए जाते हैं, जो रिवर वाटर ये डिस्प्यूट्स पे ही चर्चा करते हैं कि किस स्टेट को कितना पानी देना है, कितना पानी एलोकेट हो रहा है, कितना पानी छोड़ना है, कितना रिवर का यूज होगा, ये सब होगा। Matters referred to the finance commission, जो फाइनेंस कमीशन के पास जो मैटर जाते हैं वित्त आयोग, तो वो मैटर supreme court नहीं उठाएगी। ऐसा कोई दूसरा मैटर या adjustment of certain expenses and pensions between the centre and the states, जो ऐसा मैटर है वो इनके पास नहीं जाएगा, वो जाएगा फाइनेंस कमीशन के पास या सरकार के अपने डिपार्टमेंट के पास, ठीक है। यहां पे supreme court का ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन यहां पे लागू नहीं होता है। अब 61 में क्या हुआ था, पहला एक सूट लाया गया। कैसे लाया गया? ये पहली बार ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन के तहत, under the original jurisdiction of the Supreme Court, पहली बार वेस्ट बंगाल वर्सेस सेंटर होना शुरू हुआ। क्या हुआ था कि एक कोल माइनिंग, एक कोल बेयरिंग एरियाज थे वेस्ट बंगाल के अंदर, जहां पे कोयले का खूब सारा काम होता था। अब उसका एलोकेशन होना था, उसका एक्विजिशन होना था, उस जगह का किसी प्राइवेट कंपनी को देना था या सरकारी कंपनी को देना था for the extraction of coal. तो उसके लिए सरकार ने एक एक्ट पास किया था सेंटर ने, that is coal bearing areas acquisition and development act 1957, जो पार्लियामेंट ने पास किया था, सेंटर का एक्ट था। वेस्ट बंगाल ने कहा अरे ये तो हमारी जमीन थी, तो वेस्ट बंगाल चला गया supreme court, यहाँ पे इनको सेंटर को ले गए supreme court के पास। फिर supreme court ने डिसमिस कर दिया the suit by upholding the validity of the act. Supreme court ने कहा नो सॉरी, देश हित में कोयला चाहिए, हमारी खदानें, हमारी फैक्ट्रियां जो हैं, हमारे जो थर्मल पावर प्लांट हैं, इनको कोयला चाहिए ताकि बिजली का उत्पादन हो सके, ताकि एनर्जी का उत्पादन हो सके। आप आगे लड़ाई कर रहे हो, ऐसे नहीं होगा, ऐसे नहीं चलेगा, ये करना है तो इनको काम सही कर रहे हैं वो। फिर आगे चले, हमने कहा रिट जुरिस्डिक्शन, ये क्या है? रिट माने ऐसे supreme court के पास कुछ आर्टिकल 32 के तहत कुछ ऐसी चीजें हैं। ये क्या कहती हैं? ये कहती हैं कि supreme court इन सारी चीजों के तहत यहां पे सरकार से काम करवा सकता है, प्राइवेट पर्सन से काम करवा सकता है। और ये काम क्यों करवाने पड़ रहे हैं? क्योंकि किसी एक पर्सन का उल्लंघन हो रहा होगा फंडामेंटल राइट्स का। अब जो पर्सन का उल्लंघन हो रहा है वो एग्रीव्ड पर्सन है, वो आदमी को क्या बोलते हैं उसे, ठेस पहुंची है और असुविधा उनको हो रही है, खेद भी है उसके लिए, तो वो जो एग्रीव्ड पर्सन है he can go directly to the Supreme Court for the enforcement of these of his fundamental rights through these writs, ठीक है। अब Supreme Court has the original but not exclusive jurisdiction.
ये क्या बोला मैंने अभी पीछे हमने देखा है ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन कई मामलों में है। यहां पे क्या हो रहा है कि यहां पे ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन है पर एक्सक्लूसिव नहीं है। एक्सक्लूसिव क्यों नहीं है? क्योंकि हाई कोर्ट्स के पास भी रिट्स इशू करने की पावर है, हाई कोर्ट्स भी रिट्स इशू कर सकते हैं। दूसरा ये क्या है कि supreme court के पास जो रिट जुरिस्डिक्शन की जो पावर है that is only for the enforcement of fundamental rights and not for any other purposes. नहीं है। हाई कोर्ट के पास बाकी सारी पर्पसेस के लिए भी रिट जुरिस्डिक्शन है। supreme court के पास आर्टिकल 32 के तहत जो रिट जुरिस्डिक्शन है वो खाली खाली फंडामेंटल राइट्स को एनफोर्स करवाने के लिए है। तो इसलिए हाई कोर्ट के रिट जुरिस्डिक्शन से नैरोअर है supreme court का रिट जुरिस्डिक्शन। हाई कोर्ट बहुत आगे तक जाके रिट जुरिस्डिक्शन अप्लाई कर सकते हैं, हर जगह नहीं कर। supreme court खाली फंडामेंटल राइट्स के एनफोर्समेंट के लिए करवा सकती है, बस। ठीक है। Writ jurisdiction of high court is wider than supreme court, ये बात समझ में आ गई। दूसरे, पार्लियामेंट जो है वो इनको और पावर दे सकता है to issue writs for other purposes also, जब चाहे तब। ठीक है। जब हाई कोर्ट चैप्टर आएगा उसमें हम देखेंगे कि कैसे फंडामेंटल राइट से आगे भी जाके हाई कोर्ट्स अपने रिट इशू करते हैं। अब जो एपेलेट जुरिस्डिक्शन, एपेलेट माने ऊंचाई, सबसे ऊपर, बस हाईएस्ट, तो 132, 133, 140, 134 ये कहते हैं कि supreme court एक प्राइमरीली एक कोर्ट ऑफ अपील है and hears appeal against the judgments of the high courts. क्योंकि हाई कोर्ट्स के जजमेंट के खिलाफ जो अपील जा रही है, जो पहले प्रिवी काउंसिल पे जाया करती थी पुराने जमाने में, वो हमने ले ली है, अब हम देंगे उसको supreme court को। अब supreme court ही है जो सारी की सारी अपीलें सुनेगा, वो कोर्ट ऑफ अपील है। This means Supreme Court enjoys a wide appellate jurisdiction which can be classified under 4 heads. क्या क्या चार तरीके के से हम देखते हैं कि इनका एपेलेट जुरिस्डिक्शन है। कैसे? अपील्स इन कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स, जब संवैधानिक मैटर पर कोई अपील जा रही हो हाई कोर्ट के फैसले के अगेंस्ट, या appeals in civil matters, appeals in criminal matters, appeals by special leave, ये इंपॉर्टेंट रहती है। ठीक है। Now constitutional matter कैसे? Against the judgment of high court if case involves substantial question of law that requires the interpretation of constitution, तब क्या चाहिए होता है? Certificate of high court. ये एक हाई कोर्ट का सर्टिफिकेट लगाया जाता है साथ में जब अपील जा रही होती है supreme court में, तो हाई कोर्ट के यहाँ से एक सर्टिफिकेट लेके जाना पड़ता है कि हम सर आपने ये जो केस डिसाइड किया है हम इस केस को लेके जा रहे हैं supreme court, so please don't mind, और अपनी तरफ से एक सर्टिफिकेट दे दो, क्योंकि उस सर्टिफिकेट पे मेंशन होगा कि it involves a substantial question of law और इसका इंटरप्रिटेशन चाहिए, इसलिए हम supreme court के पास जा रहे हैं, प्लीज ये लिख के दो कि आपके यहां से ये केस जा रहा है। दूसरे, सिविल मैटर्स में अपील से supreme court तब जाएगी जब case involve substantial question of law of general importance, और यह होता है कि question needs to be decided by the Supreme Court. बस शुरू शुरू में बोला जाता था कि सिविल केसेस supreme court के पास तब जाएं जब उन सिविल केसेस की जो नकद वैल्यू होने वाली है सेटलमेंट के। सिविल केस माने क्या होता है? सिविल केस माने आम केस। तो इन केसेस में क्या होगा कि यहां पे पैसे के लेन देन, कौन कौन कितना ज्यादा लेनदार है किसी का, कौन कितना ज्यादा उधारी में है किसी के, कैसे पैसा वापस आएगा, ये सब होगा। सिविल केसेस है ये, सिविल केस में मानहानि भी आ जाएगी, जो भी आ जाएगी, ठीक है, मानहानि नहीं तो और चीजें आ जाएंगी। तो अब ऐसे में क्या होगा कि यहाँ पे पैसे का सेटलमेंट होगा, यहाँ पे देखा जाएगा कौन उत्तरदायी है ये पैसा चुकाने के लिए। तो अगर वो पैसे की जो अमाउंट है अगर वो 20,000 से कम है तब वो केस ना जाए supreme court के पास। पर लेकिन हमने एक 30th CAA amendment लेके आए 1972 में, हमने बोला कि नहीं नहीं, ये जो मॉनेटरी लिमिट लगाई गई है, ये पैसे की जो लिमिट लगाई गई है इसको हटा दो, ये जरूरत नहीं है। अगर सिविल केस है जाओ supreme court के पास जाओ, पर बशर्ते ये कंडीशन पूरी हो रही हो, ठीक है। क्रिमिनल मैटर्स पे कब, if the high court, अगर किसी हाई कोर्ट ने क्या कर रखा है, अगर high court has on appeal reversed an order of acquittal of an accused person and sentenced him or her to death. कि हाई कोर्ट ने क्या किया, पहले उनके पास एक केस आया किसी लोअर अदालत से, लोअर अदालत में उस किसी एक्यूज्ड को, किसी मुलजिम को सजा दी गई थी। सजा कौन सी दी गई थी? डेथ, सजाए मौत। फिर हाई कोर्ट ने क्या किया, उस फैसले को पलट दिया। हाई कोर्ट ने बोला कि नहीं, डेथ नहीं, हम उसको एक्विट कर रहे हैं, हम उसको बरी कर रहे हैं, बाइज्जत बरी कर रहे हैं, इज्जत समेत उसको बरी कर रहे हैं। तब हाई कोर्ट ने अगर कोई अपील रिवर्स कर रखी हो on the order of acquittal, ठीक है, तब उसको लेंगे। If high court has taken before itself case from any subordinate court and convicted the accused person and or sentenced him to death, तब हम करेंगे कि अगर हाई कोर्ट ने किसी दूसरी लोअर कोर्ट से केस खींच लिया अपने पास और ले आके क्या बोला कि हम उसको कन्विक्ट कर रहे हैं अक्यूज को for the sentence of death, तब ये केस जाएगा supreme court. फिर सर्टिफाइज, अगर हाई कोर्ट सर्टिफाई कर दे that the case is a fit one for appeal to the Supreme Court, high court ने सर्टिफाई कर दिया, हाई कोर्ट के जज ने लिख के भेज दिया कि जो केस मेरे पास आया है this needs to go to Supreme Court, Supreme Court सुने, ठीक है, तो चले जाएगा supreme court के पास मैटर। अब इसके बाद आगे चलेंगे, पहले दो केस में क्या होगा, पहले दो केस में क्या होगा कि अपील जो है, जो ये पिछले दो केस गए एक्विटल वाले और ये वाले दो केस, इन दोनों में, तो इनमें क्या होगा, appeal lies to Supreme Court as a matter of right. फिर तो क्योंकि भाई जो आदमी मौत की शैया पे जाने वाला है, जो आदमी सजाए मौत जिसको मिली है, तो उसके पास ही एक अपील की पावर तो हो भाई, वो कहाँ जाए, किस कौन कौन सुने उसकी बात, तो supreme court के पास चले जाए वो without any certificate of the high court. But अगर high court has reversed the order of conviction and has ordered the acquittal of the accused, तो फिर क्यों जाओगे? जब तुम्हारा एक्विटल हो गया है, तुम बाइज्जत बरी हो गए, फिर जाओगे supreme court नहीं नहीं मुझे सजा दो सर, मैं गुनहगार हूँ। गुनहगार थे तो पहली सजा ले लेते वहीं जाके, ऊपर क्यों आए, क्यों टाइम वेस्ट कर रहे हो? तो there is no right to appeal to the Supreme Court, फिर नहीं है। अब इसके बाद 1970 में पार्लियामेंट ने बोला कि हम क्रिमिनल एपेलेट जुरिस्डिक्शन को और एनलार्ज करेंगे और supreme court court का जो क्रिमिनल एपेलेट पोर्शन है, एपेलेट जुरिस्डिक्शन जो है supreme court का, कि वो अपील सुनती है और उसमें जो क्रिमिनल पार्ट है, फौजदारी का जो मामला है, उसमें हम उसको और वाइडर रेंज दे रहे हैं। कैसे कैसे? तो एक appeal lies to Supreme Court from the judgment of the High Court if, अगर हाई कोर्ट ने क्या कर रखा है, अगर High Court has on appeal reverse an order of acquittal of an accused person and sentenced him to imprisonment for life और फॉर 10 years, कि या तो उसको सजाए, उसको उम्र कैद दे दी हो, या 10 साल की कठोर कारावास या नॉर्मल कारावास दे दिया हो, तब जाके वो अपील जाएगी supreme court. दूसरा, पहले खाली डेथ पे थी, ठीक है, अभी ये उम्र कैद पे भी है और 10 साल की, और ये 10 साल कारावास पे भी है। नाउ अगर High Court has taken before itself any case from any subordinate court and convicted the accused person and sentenced him to imprisonment for life और 10 years, तो वही बात, अगर किसी दूसरी लोअर कोर्ट से केस खींच लिया अपने पास कि तुम मत करो सॉल्व, हम बता देंगे, रुक जाओ कर देंगे, और लेके अपने आप से लेके इन्होंने कहा कि गुनहगार सजा, इसको 10 साल की सजा दे दो या उम्र कैद दे दो, तो वो कहेगा अरे सर केस तो वहां चल रहा था मेरा, वो कहेगा नहीं नहीं अब हमने दे दी, जाओ बाय। फिर ये केस जाएगा supreme court कि सर देखो क्या किया मेरे संग, मेरा तो केस अच्छा खासा चल रहा था, मुझे बुला के ऊपर ले गए और मुझसे कह दिया कि तुम उम्र कैद होगी तुम्हें। अब फिर वो केस जाएगा supreme court. ठीक है, आसान बात समझ में आ रहा है। अब appeal by special leave, special leave petition यहां पे आती है। तो Supreme Court is authorised to grant in its direction, in its discretion special leave to appeal from any judgment in any matter passed by any court or tribunal in the country except for military tribunal and court martial. क्या बोला मैंने? मैंने बोला कि supreme court के पास अथॉरिटी है ये परमिशन ग्रांट करने की अपने विवेक से, अपने डिस्क्रिशन से, उनका मन है तो, कि वो स्पेशल लीव की दरख्वास्त लोगों की एक्सेप्ट करवा लें। उस स्पेशल लीव में अपील रखी होगी for any judgment in any court passed by any court और ट्राइब्यूनल, देश में कहीं भी किसी अदालत ने कोई फैसला दे रखा हो, और उसमें supreme court के ऊपर विवेक के ऊपर है कि वो कहें कि अच्छा लाओ उसके जो कोर्ट, जो लोअर कोर्ट ने जो फैसला दिया है लाओ मुझे दिखाओ क्या है, तब supreme court सुन सकती है वो फैसला through special leave petition, through special leave petition. याद रखना इसमें मिलिट्री कोर्ट या कोर्ट मार्शल यूज नहीं होगा। अगर मिलिट्री कोर्ट कोर्ट मार्शल का कोई फैसला है वो मिलिट्री का मैटर है, वो मिलिट्री देखेगी, उसमें supreme court इंटरफेयर नहीं करेगी। Now this provision contains these four aspects. क्या क्या है? It is a discretionary power, पहली बात तो कि ये जो पावर है ये पहली बात है डिस्क्रेशनरी, that means ये supreme court के अपने विवेक से आ रही है। विवेक, विवेक, किसी एक भले बच्चे का नाम भी है विवेक, जो अच्छा कमेंट भी करता है। सो ये supreme court के विवेक से आएगा और ये can not be claimed as a matter of right, किसी का अधिकार नहीं है। अब मेरे खिलाफ कोई केस चल जाए और वो केस चल रहा है लोअर अदालत में, अब मैं कह दूं नहीं मैं जा रहा हूँ supreme court. तो कहेंगे कैसे जा रहे हो supreme court? मैं कहूँगा मैं स्पेशल लीव से जा रहा हूँ, और स्पेशल लीव की मैंने दरख्वास्त दी supreme court. Supreme court ने कहा अबे केस चल तो रहा तुम्हारा, अपना काम करो जाके नीचे। मैं कहूँगा सर स्पेशल लीव पिटिशन मेरा राइट। बोल बाबा जाओ, कोई राइट नहीं है तुम्हारा, ठीक है। तो क्योंकि यह supreme court के विवेक के ऊपर है, चाहे तो सुने चाहे तो ना सुने। It can be granted in any judgment whether final or interlocutory, के किसी भी जजमेंट में, चाहे वो फाइनल उनका जजमेंट चल रहा हो, चाहे उससे पहले ही हो जाए, किसी और कोर्ट से आया हो, सुन लेंगे वो। तीसरा, it may be related to any matter, constitutional, civil, criminal, income tax, labour, revenue, advocates, etcetera etcetera. किसी भी मैटर पे अगर कोई केस चल रहा है कहीं पे, तो it can be related to special leave petition, अगर कोर्ट सुन ले तो, supreme court. चौथा, it can be granted against any court or tribunal and not necessarily against a high court. जरूरी नहीं है कि खाली हाई कोर्ट की अपील के अगेंस्ट ही, हाई कोर्ट के जजमेंट के अगेंस्ट ही आप अपील डाल रहे हो स्पेशल लीव, नहीं, चाहो तो आप लोअर कोर्ट, किसी फैमिली कोर्ट के जजमेंट के अगेंस्ट पहुंच जाओ supreme court, पहुंच सकते हो आप, जा सकते हो आप, ठीक है। Except of course military matter, military matter छोड़ दो आप। अब ये जो प्रोविजन है, इसका जो स्कोप है, it is very wide and vest the Supreme Court with plenary jurisdiction to hear appeals. Plenary मतलब होता है एब्सोल्यूट, एब्सोल्यूट मतलब पूरा पूरा यही है जो है सर्वे सर्वा, तो ये डिसाइड करेंगे सुनवानी है कि नहीं सुनवानी है। और ये कई दफे रात में भी दिन में भी सुनते हैं ये अपीलें। सॉरी, अब चलते हैं एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन। जब ये सलाह देते हैं तो सलाह देंगे किसको? या तो भाई जो सलाह मांगेगा उसको देंगे। तो 143 कहता है कि president can seek the opinion of Supreme Court. क्यों? जब प्रेसिडेंट के पास कोई क्वेश्चन हो, कोई उन्हें उनके पास कोई मैटर आ गया हो, क्वेश्चन ऑफ लॉ और fact of public importance which has arisen और which is likely to arise, राष्ट्रपति जी को लग रहा है, यानी कि सरकार को लग रहा है कि एक क्वेश्चन ऑफ लॉ के ऊपर हमें ओपिनियन चाहिए लीगल, और जो अथॉरिटेटिव ओपिनियन हो, जो परफेक्ट ओपिनियन हो, जो बिल्कुल रेडीमेड ओपिनियन हो, सही हो, तो ऐसी ओपिनियन जो होगी वो देगी supreme court. अब supreme court के पास क्वेश्चन इनका आ सकता है ऑफ ए लॉ और फैक्ट ऑफ पब्लिक इंपॉर्टेंस। दूसरा, on any dispute arising out of any pre constitutional treaty, agreement, covenant, engagement, सनद और अदर सिमिलर इंस्ट्रूमेंट। ये वही सब होते हैं जो मैंने बताया आपको। ये सारे सनद क्या होती थी, याद आया? सनद दी जाती थी, किसी के साथ एग्रीमेंट कर लिया, लीज कर ली, ये सब कर लिया, तो सनद बोलते थे। कवेनेंट, एग्रीमेंट, ट्रीटी, अलायंस, जितने भी कुछ भी हो सकता हो, एंगेजमेंट। तो ऐसे केस में अब वो ट्रीटियां जो संविधान के आने से पहले से थी, अब उन पे क्या होगा कि supreme court से पूछा जाएगा, सर समझ में नहीं आ रहा, डाउट में हम, ग्रे एरिया में हम कर रहे हैं ठीक या नहीं कर रहे हैं, ये बता दो। तो अब जब ये वाला मैटर होगा कि कोई क्वेश्चन ऑफ लॉ और फैक्ट है जो पब्लिक इंपॉर्टेंस का है, जो या तो आ चुका है या आने वाला है समय में, अब supreme court may tender और may not tender, may refuse to tender its opinion on to the president. चाहे तो दे चाहे तो ना दे, कहते हम नहीं ऐसे ऐसे एडवाइस दे रहे, पहले केस लेके आओ हमारे सामने, पूरा पूरा केस लाओ तब सुनेंगे। यहां पे जब प्री कॉन्स्टिट्यूशनल किसी ट्रीटी के ऊपर कोई क्वेश्चन का पॉइंट चल रहा है, बहुत डिस्कशन हो चुका है, समझ में नहीं आ रहा सरकार को, यहां पे Supreme Court must tender its opinion to the president, यहां देनी पड़ेगी, क्योंकि यहां पे कोई ऐसी अथॉरिटेटिव बॉडी है नहीं। सरकार को एक बिल्कुल अथॉरिटेटिव लीगल ओपिनियन चाहिए अपना काम करने के लिए, इसलिए यहां इनकी ओपिनियन देनी जरूरी है। यहां तो जब केस आए, या तो आया ही ना हो which is likely to arise, या आ चुका है लेकिन वो एज अ केस फॉर्म में नहीं आया supreme court के सामने, इसलिए वो दे नहीं रहे। दोनों ही केस में क्या होगा, the opinion express by the Supreme Court is only advisory and not a judicial pronouncement. यहां पे इनका ये खाली एडवाइस देने के रोल में supreme court एक्ट करेगा, ना कि जुडिशियल प्रोनाउंसमेंट। दे दिया तो दे दिया, अब यही करो, हो सकता है सुप्रीम सरकार ना करे। It facilitates the government to have an authoritative legal opinion on a matter to be decided by it. के कोई मैटर है, मसला है, उसके ऊपर supreme court ने फैसला दिया है, तो सरकार को एक लीगल ओपिनियन मिल चुकी है अच्छी। अब ये सारे मैटर हैं, अभी तक ऐसे 15 रेफरेंसेस राष्ट्रपति जी दे चुके हैं supreme court को। कहां से शुरू हुआ? 1951 से शुरू हुआ है और चलते चलते हम 2012 आ चुके हैं 2G spectrum case तक। यहां पे क्या किया राष्ट्रपति जी ने, अपने आप से इन री करके लिख दिया और बोल दिया कि मुझे supreme court की सलाह चाहिए तब मैं मानूंगा, also known as consultative jurisdiction. ठीक है, यहीं पे आता है हमारा इन री बेरूबारी, ये सारे लिखे हुए हैं इसमें यहाँ पे। ठीक है, अब ये आप लिस्ट है, ये लिस्ट एज सच तो हमें याद नहीं करनी है, पर कुछ कुछ मोटे मोटे केस हैं जो हमें पता है। अब बेरूबारी यूनियन हमें पता है, केशव सिंह केस, केशव सिंह केस याद है ना, एक एडिटर थे यूपी के, उन्होंने अपनी मैगजीन में कुछ लिख दिया था यूपी विधानसभा के अगेंस्ट, फिर यूपी विधानसभा ने उनको अरेस्ट किया था, फिर यूपी विधानसभा ने उनको प्रोड्यूस किया, वो बेल लेके आ गए इलाहाबाद हाईकोर्ट से। फिर इलाहाबाद हाईकोर्ट के दो जजेस जिन्होंने ये बेल दी थी उनको भी यूपी विधानसभा ने अरेस्ट कर लिया। फिर वो दो जज साहब जो थे वो supreme court गए, वो और हाई कोर्ट में गए, तो बहुत लंबा मैटर चला था वो। ठीक है, तो ये सब हुआ था। तो ये सारे के सारे ऐसे मैटर थे जो इंपॉर्टेंट थे और इस पे राष्ट्रपति जी ने सलाह मांगी है। अब अ कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड के आर्टिकल 129 कहता है कि supreme court के पास दो पावर है। क्या पावर है? दो ये हैं। पहली तो ये कि supreme court के जो जजमेंट्स होते हैं, प्रोसीडिंग्स होती हैं और जो भी ये एक्शन लेते हैं, ये are recorded for perpetual memory and testimony. कि ये जितने ये जो मैटर आए हैं, जो supreme court ने जितने भी ये दस्तावेज लिखे हैं, साइन किए हैं, जो प्रोसीडिंग्स आई हैं इनके यहाँ, जजमेंट्स, डिक्री, ऑर्डर, ये सारे के सारे they are retained, they are recorded for perpetual memory, for testimony. मतलब क्या हुआ कि these records are admitted to be of evidentiary value and can not be questioned when produced before any court. जब देश में किसी और अदालत में ऐसे supreme court के किसी पुराने वर्डिक्ट के बारे में बता दिया जाएगा कि सर याद कीजिए supreme court ने एक एक गोपालन में ऐसा कह रखा था, तब उस समय कोई कोर्ट ये नहीं कहेगी हाँ पता नहीं कौन supreme court क्या कह दिया। नो, जो supreme court ने कहा है वो लिखा हुआ है, वो लिख के रखा हुआ है और वो ऑल इंडिया रिकॉर्ड्स में supreme court के वहां पे जाके रखा हुआ है, उसको निकालो, उसको देखो, supreme court ने उसको वेल सेटल्ड कर दिया है। सो इसका मतलब है कि ये सेटल्ड पोजीशन की बात होती है कि जब supreme court कोई इंपॉर्टेंट सेटल्ड कोई केस को सेटल करती है तो उसको सुनना पड़ेगा, उसको मानना पड़ेगा। हर कोर्ट उसको एविडेंशियरी वैल्यू के तहत लेगी कि एविडेंशियरी वैल्यू है। जो supreme court ने पहले बोल रखा है वो जो बोला गया है अगर वो कोर्ट में एडमिट किया करवाया जा रहा है, that means it is forming an evidence कि है। और दूसरा, they are recognised as legal precedents and legal references. Legal precedent माने जो लीगल प्रेसिडेंट क्या होती है, प्रेसिडेंट माने कन्वेंशन, बन गया तो बन गया, अब कह दिया तो कह दिया, और ये प्रेसिडेंट है तो है, इसको तोड़ो मत। दूसरा, ये लीगल रेफरेंस भी है। जब कई बार वकील लोग कोर्ट में ऐसा बोलते हैं, sir in the case of A K Gopalan, in the case of Minerva Mills, in the case of this, आपके सामने supreme court ने ऐसा बोला था 20 साल पहले, 25 साल पहले, वो माना जाएगा क्योंकि वो एक well settled position of law है। इसको अच्छे से लिखते हैं वरना आपको दिखेगा नहीं है, ठीक है। तो well settled position of law मतलब अब supreme court ने इसको फिक्स कर दिया है, अब ये पोजीशन चेंज नहीं हो सकती है अनलेस खुद supreme court ना करे, पोजीशन ऑफ लॉ, ठीक है। आई बात समझ में? दूसरा पावर क्या है supreme court की? It has the power to punish for contempt of court either with simple imprisonment और फॉर अ टर्म ऑफ 6 महीना और विद फाइन ऑफ 2000 और विद बोथ। supreme court की अवमानना, supreme court की कंटेम्प्ट करना, मतलब 2000 का तो जुर्माना लगना ही लगना है, जेल हो ना हो देखी जाएगी। नाउ 91 में supreme court ने बोला था कि it has the power to punish for contempt not only of itself but also of high court, subordinate courts and tribunals functioning in the country. मतलब किसी और कोर्ट की भी आपने अगर अवमानना करी, supreme court कहेगी बेटा आओ चलो खड़े हो जाओ, खड़े होके पहले सॉरी बोलो, मुर्गा बनो, मतलब ऐसा तो नहीं बोलेगी पर अपॉलोजी लिखवाएगी, ठीक है, अपॉलोजी लिखवानी पड़ेगी, उसके बाद जुर्माना भी होगा, उसके बाद सब कुछ होगा, ठीक है, वो आगे ही प्रोसीडिंग है। कुल मिला के क्या है कि supreme court पनिश कर सकती है not only for the contempt of itself but for any other court functioning in the country, सबके ऊपर। कंटेम्प्ट के ऊपर याद करना, 1961 में एक कमेटी बनाई गई थी एचएन सान्याल जी के तहत। एचएन सान्याल जी कौन है पता है? ये थे उस समय के additional solicitor general of India.
ठीक है, HN Sanyal जी के <clears throat> नेतृत्व में एक कमेटी का गठन हुआ, उसका नाम था सान्याल कमेटी, और वो ये एग्जामिन किया उन्होंने कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट कैसा हो, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में सजा कैसी हो। फिर इस कमेटी की रिपोर्ट आई 2 साल बाद, 2 इयर्स लेटर, 2 इयर्स बीत चुके हैं, 1963 आ चुका है, और यहाँ पे फिर एक सरकार ने एक्ट बनाया, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक्ट 1971, ठीक है। सो इन्होंने अपनी रिपोर्ट दी थी 2 साल के बाद। फिर एक एक्ट आ गया 1971 में, उसमें कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में बोला गया है कि या तो कंटेम्प्ट सिविल होगी या क्रिमिनल होगी, ठीक बात है। या तो कंटेम्प्ट ऐसी होगी जो कि सिर्फ बात ना मानने वाली कंटेम्प्ट है कि supreme court ने जजमेंट दे रखा है, लेकिन लोगों ने क्या किया, विलफुल डिसोबीडियंस कर दिया, जानबूझ के supreme court की अवमानना करी है, डिसओबीडियंस। जैसे गांधी जी का जो आंदोलन था, असहयोग, सहयोग नहीं कर रहे हैं आपका, नहीं मान रहे आपकी बात। दूसरा, इस of any judgment, order, writ or other process of a court or wilful breach of an undertaking given to a court. ये क्या हुआ? पहली चीज तो ये कि विलफुल डिसओबीडियंस, असहयोग करना, जानबूझ के नहीं मान रहे उनकी बात जो supreme court ने जजमेंट दे रखा है। दूसरा, जो आपने supreme court में अंडरटेकिंग दी है, जो आपने साइन किया है कि हाँ साहब मैं जब तक केस चलेगा मैं देश छोड़ के नहीं जाऊंगा, और आप जाके भाग गए बांग्लादेश, नहीं, ये कंटेम्प्ट हो गया। फिर तो कंटेम्प्ट है कि आपने विलफुल ब्रीच किया है अपनी अंडरटेकिंग जो आपने कोर्ट को दी थी, तो ये हो गई सिविल प्रोसीडिंग, सिविल कंटेम्प्ट। अब चलो क्रिमिनल। क्रिमिनल में क्या होगा? पब्लिकेशन ऑफ एनी मैटर और डूइंग एन एक्ट, या तो कोई छापना कोई बात को या कोई काम करना, कैसा, जो स्कैंडलाइज करे या लोअर कर दे supreme court की अथॉरिटी, सॉरी कोर्ट की अथॉरिटी, किसी भी कोर्ट की अथॉरिटी, कोर्ट की अथॉरिटी को जो लोअर कर दे, उनकी ऑनर को कम कर दे। प्रेजुडिसेस और interferes with the due course of judicial proceeding, कि अभी कोर्ट में मैटर चल रहा था, मैटर चालू होना था, आपने ऐसी बात करी कि पब्लिक ओपिनियन बन चुकी है, मीडिया ट्रायल हो चुका है, और अब ये इंटरफियर कर रहा है जज के अपने काम करने में, that means it is wrong thing. तीसरा, इंटरफियर्स और obstructs the administration of justice in any other manner, किसी भी तरीके से अगर आपने न्याय के एडमिनिस्ट्रेशन में, जस्टिस के एडमिनिस्ट्रेशन में, अगर आपने जस्टिस के प्रशासन में अगर आपने हरकत करी, वो कंटेम्प्ट है, सीधा सीधा कंटेम्प्ट है, दूसरी कोई बात चलेगी नहीं वहां पे। अब इनोसेंट पब्लिकेशन, माने जो मासूम पब्लिकेशन है, जो सच बात लिख रहा है, कोई अगर एडिटर है, मैं अगर एक प्रकाशन चलाता हूं और मेरे यहाँ मैं एक मंथली और या हफ्ते वाला एक मैगजीन निकालता हूं, 2 पेज का, 4 पेज का, उसमें मैं कोर्ट की कोई जो जाहिर मैटर है, जो सच मैटर है, फेयर है, एक्यूरेट रिपोर्ट है जुडिशियल प्रोसीडिंग की, सारी की सारी मैं चीजें वो लिख के दे रहा हूं, लोगों को बांट रहा हूं, लोगों को पढ़ाना चाह रहा हूं कि देखो कोर्ट ऐसे काम करती है, कोर्ट ने इस साल ये कहा, इस महीने ये बोला, कल की तारीख में ये इनके पास ये लिस्टिंग है, ये सारे मैटर पे चर्चा करेगी। तो ऐसी पब्लिकेशन को हम बोलेंगे इनोसेंट पब्लिकेशन है, इसमें कोई हार्म नहीं है और ये होनी भी चाहिए, तो इसको एनकरेज भी करवाओ, ये ठीक है। And fair and reasonable criticism of judicial acts and comment on the administrative side of the judiciary do not amount to contempt of court. ये नहीं होंगे। आप ये सब करोगे that means you are done, फिर आपका काम नहीं चलेगा। अगर आपने ये सब ये किया, वो हम सुन लेंगे, वो ठीक भी है, वो आप करो भी, लोगों को जागरूक करो भी, वो भी जरूरी है। अब चलो पावर ऑफ जुडिशियल रिव्यू। जब वो जुडिशियल अपने रिव्यू के तहत किसी भी सरकार के पार्लियामेंट के किसी भी अंग के काम को उठा लेते हैं कि तुम क्यों कर रहे हो ऐसा बेटा, क्या बात है, क्यों इतनी जल्दी है, क्या है, तब उसको बोलते हैं जुडिशियल रिव्यू कर रही है। तो judicial review is the power of the Supreme Court to examine the constitutionality, संवैधानिकता of legislative enactment and executive order of both central and state government. के जब भी लेजिस्लेचर एग्जीक्यूटिव, चाहे स्टेट का हो चाहे सेंटर का हो, कोई अगर लेजिस्लेटिव इनैक्टमेंट, कोई कानून बनाया गया है या कोई एग्जीक्यूटिव का अपना ऑर्डर था और उन्होंने उस ऑर्डर को जाने कैसे निभाया है, तो ऐसे केस में इन ऑर्डर्स की, इन एक्ट्स की संवैधानिकता चेक करने के लिए, कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी चेक करने के लिए Supreme Court uses the tool of judicial review. अगर ऐसा करने पे यह पाया गया कि they are found to be violative of the constitution, that is ultra vires, then they are declared as illegal, unconstitutional, invalid, null and void by the Supreme Court. खत्म, खत्म, कुछ नहीं चलेगा। अगर आपने ऐसा किया, कोई ऐसा एक्ट, कोई ऐसा एग्जीक्यूटिव ऑर्डर, चाहे सेंटर का चाहे स्टेट का, किसी का भी, जो कि एक ये दिखा रहा है कि ये वायलेटिव है ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस, वायलेटिव है ऑफ संविधान, you are done, ultra vires, नहीं चल पाएगा। इसी से फ्रेज आया है जुडिशियल रिव्यू का, लैटिन में एक बहुत तगड़ा फ्रेज है। और ये जो जुडिशियल रिव्यू का जो टेक्स्ट है ये कहीं आपको संविधान में नहीं दिखेगा। ये खाली खाली कुछ कुछ आर्टिकल अगर आप पढ़ोगे, 13, 32, 131 से 136, 143, 226, 246, 256, इन सब में आपको पढ़ते पढ़ते पता चलेगा कि अच्छा ये है हमारा जुडिशियल रिव्यू। <clears throat> ये बहुत नोबल फीचर है, ये बहुत इनोवेटिव फीचर है, संविधान में कहीं है ही नहीं। जुडिशरी ने अपने आप इसको अपने कोख से पैदा किया है कि ये इंपॉर्टेंट है, नहीं तो संविधान की प्रोटेक्शन करे कौन, फिर हमें ही करनी है, तो इन्होंने अपने आप से बना लिया है। फिर आता है रिव्यू जुरिस्डिक्शन। रिव्यू मतलब खुद ही का रिव्यू करना। Supreme Court has the power to review any judgment pronounced or order made by it. ये कर सकती है। क्यों कर सकती है? क्योंकि कई बार हो सकता है कि आगे चल के और जज कन्विंस हो जाए। जैसे डिसेंटिंग ओपिनियन में क्या होता है, जब एक जज बोलता है कि मैं खड़ा होके अपने सारे ब्रदर जजेस के अगेंस्ट जा रहा हूं और मुझे नहीं लग रहा है कि मेरे सारे जो ब्रदर जजेस हैं ये लोग सही डायरेक्शन में जा रहे हैं, मैं अलाइन नहीं हूं, मैं इनके साथ नहीं हूं, फिर वो अपनी डिसेंटिंग ओपिनियन देते हैं। इसका मतलब क्या है कि एक जज ने खड़ा होके अब सारे बाकी जजेस की बात नकार दी। अब क्या होगा कि वो जज की बात हो सकता है आगे चल के और लोग मान जाएं। आज एक जज कन्विंस है, कल और भी हो सकते हैं। तो supreme court के पास खुद के पास पावर होनी चाहिए कि वो अपने जजमेंट को बाद में रेक्टिफाई कर पाए। इसी वजह से एक एक गोपालन केस हुआ, शंकरी प्रसाद केस के बाद बाकी केस आए, केशवानंद भारती केस आया, इवन फर्स्ट जजेस केस के बाद सेकंड जजेस केस में supreme court ने अपनी राय बदल ली। तो एक review petition has to be filed within 30 days from the date of the judgment or order sought to be reviewed। कि अगर आज जजमेंट आया है 30 दिन के अंदर आप दोबारा से रिव्यू पिटीशन डाल दो। Also the review petition should be submitted to the same जज or bench that delivered the judgment or order। इनके पास जजमेंट, इन्हीं जो बेंच ने जजमेंट दिया है उसी बेंच के पास चले जाए। अब review petition is allowed on the following grounds। कब कब? जब कोई नया और इंपॉर्टेंट मैटर आ जाए, एविडेंस आ जाए बाहर, कोई नया साक्ष्य आ जाए, नया सबूत आ जाए बाहर, कि लो सर तो हमें पता ही नहीं था पहले, लो देखो। और मिस्टेक और error apparent on the face of the record, के हाँ साहब है प्रॉब्लम आई है, देखो सबको लग रहा है ये जजमेंट आपका ठीक नहीं था, एक बार दोबारा से इस पर बात करते हैं, दोबारा से इस पर सवाल कर लेते हैं। या फिर एनी अदर सफिशिएंट रीजन, कोई और इंपॉर्टेंट सफिशिएंट मैटर लग रहा है कि हाँ जजमेंट किसी के फेवर में ज्यादा नहीं दिख रहा है, बहुत किसी के संग अन्याय हो गया, तो उसको सुन लेंगे दोबारा से। पर the court may either dismiss the review petition or direct notice to the opposite parties कि हाँ हमने डिसीजन ले लिया है, अब हम इस पर दोबारा से चर्चा करने वाले हैं। अगर इवन आफ्टर डिसमिसल, अगर डिसमिसल हो गया रिव्यू पिटीशन का, किसी supreme court ने कहा नहीं सुन रहे, जो अपना डिसीजन दे दिया सही है जाओ, तब उसके बाद भी कोर्ट एक बार और रिकंसिडर कर सकती है अपना फाइनल जजमेंट और order by way of a curative petition. ये क्यूरेटिव पिटीशन होती है। क्यूरेटिव पिटीशन माने कि सर एक लास्ट बार देख लो, क्या पता कुछ हो ही जाए, बस इसलिए। पर ये लिमिटेड ग्राउंड्स के लिए होती है। कब कब? जब principles of natural justice violate हो तब। याद है पीएनजे के 3 नियम होते हैं, एक जज कभी अपने मामले में जज नहीं बनेगा, याद है, you have to hear the other side, audi alteram partem, ये सारे पीएनजे होते हैं। तो प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस में वायलेशन अगर हो गया हो, to cure a gross miscarriage of justice, कि अगर बहुत ही अन्याय हो गया कहीं और हम मान नहीं पा रहे हैं उस बात को, लेकिन यार जजमेंट है तो है, लेकिन क्या कर, अब रिव्यू पिटीशन फेल हो गई है, फिर उसके बाद हमने क्यूरेटिव पिटीशन बुला के हमने उससे काम करवाया। Now to prevent abuse of the process of the court, bias of the जज, इन सारे केस में।
ये क्या है? Curative petition is the final and last option for the people to acquire justice as mentioned and promised by the Constitution of India. ये लास्ट रास्ता है, ये आखिरी, इसके बाद तो नहीं बचा है रास्ता। अब क्या करोगे रास्ता? A curative petition may be filed after a review plea against the final decision, the final conviction is dismissed. अगर फाइनल रिव्यू पिटीशन भी फेल हो गई और कन्विक्शन आ चुका है, उसके बाद क्यूरेटिव पिटीशन जाएगी और क्यूरेटिव पिटीशन फिर एक बार सुन लेगी, अच्छा लाओ ठीक है लाओ देख ही लें, क्या पता कुछ रह ही गया हो, सच में ही कुछ सही कह रहे हो आप लोग। अब कॉन्स्टिट्यूशनल इंटरप्रिटेशन, इंटरप्रिटेशन क्या है कि संविधान को कैसे इंटरप्रेट किया गया, कैसे समझा गया है। हो सकता है संविधान में लिखा गया है अ क्विक ब्राउन फॉक्स, अब इसको और कैसे इंटरप्रेट कर सकते हो आप? A fast moving grey blackish brownish fox, ऐसे कुछ बोल सकते हो आप, ठीक है मैंने इंटरप्रेट किया ऐसा कुछ कि, तो अब फॉक्स का मैं क्या इंटरप्रिटेशन कर रहा हूं? फॉक्स यानी लोमड़ी, लोमड़ी लाल होनी चाहिए, भूरी होनी चाहिए, कुत्ते के साइज की होनी चाहिए, तो मैं इंटरप्रिटेशन कर रहा हूं एक छोटे से सेंटेंस की। अब ऐसे ही संविधान में जो सेंटेंस लिखे हुए हैं लीगल लैंग्वेज में, तो Supreme Court is the ultimate interpreter of these lines, of this text in the Constitution. Now it can give the final version to the spirit and content of the provisions, कि जितने भी संविधान में प्रोविजन प्रावधान लिखे हैं उनका असल मतलब क्या है, उनकी असली उनकी अंतरात्मा क्या थी, उनकी सारी की, और it can and the verbiage use in the Constitution, कि संविधान में जो लैंग्वेज यूज करी गई है, जो टेक्स्ट यूज किया गया है, जैसी जो बोलचाल है उसमें, संविधान बहुत हैवी वर्डिंग है, बहुत हैवी इंग्लिश है उसमें, लीगल इंग्लिश है। सो supreme court ने कुछ ऐसे वेरियस डॉक्ट्राइन दी हुई हैं जिनके तहत वो अप्लाई करती है। क्या क्या डॉक्ट्राइन है? डॉक्ट्राइन ये सारी डॉक्ट्राइन है। डॉक्ट्राइन माने क्या होता है? डॉक्ट्राइन माने होता है थ्योरी, थ्योरी या प्रिंसिपल, ठीक है, या फंडामेंटल, कुछ भी कह लो आप इसको, प्रिंसिपल या फंडामेंटल। तो इनके तहत क्या होगा, ऐसे डॉक्ट्राइन के साथ supreme court क्या करती है कि देखो हमने ऐसी कुछ डॉक्ट्राइन बना रखी हैं और हमें सब आता है। तो ऐसी 13 डॉक्ट्राइन है, इनको एक एक करके देखते हैं। ये बुक में आपके नहीं है, बुक में खाली नाम लिख के छोड़ दिया है। ये डॉक्ट्राइन पढ़नी जरूरी है क्योंकि ये डॉक्ट्राइन इंपॉर्टेंट है यार। ये 13 की 13 डॉक्ट्राइन, इनमें से कोई कमजोर नहीं है, सब जरूरी है। अब डॉक्ट्राइन ऑफ सेवरेबिलिटी, सेवरेबिलिटी क्या है? सेवर करना, टू सेवेयर, टू सेवेयर, सेवेयर मतलब काट देना अलग से, टू एम्प्यूटेट, टू अलग से छोटा सा हिस्सा निकाल दिया। अब क्या है, मान लो कोई कानून है, कोई सा भी एक्ट है, अब उसमें क्या होगा कि कुछ ऐसा प्रोविजन होगा जो कि क्या होगा, संविधान के अल्ट्रा वायरस जा रहा होगा, जो संविधान के साथ कंसिस्टेंसी में नहीं होगा, provisions which are not in consistency with the constitutional provisions, तब क्या होगा? ऐसे में पूरे लॉ को नकारा नहीं जाएगा, पूरे लॉ को ठीक रखा जाएगा, पर उतने हिस्से को हटा देंगे, बस उसको सिवियर कर दिया, उसको एम्प्यूटेट कर दिया, इतने हिस्से को निकाल के बाहर लेके आ गए। हमने कहा ये हिस्सा जरूरी नहीं है क्योंकि ये संविधान के अगेंस्ट जा रहा है, इसलिए हम इसको हटा रहे हैं, बाकी पूरा लॉ आपका ठीक है। बस यही लैंग्वेज है इसकी। Doctrine severability means that when some particular provision of the statute offends or is against the constitutional limitation, but that provision is severable, उसको कैंची चला सकते हैं वहां पे from the rest of the statute, only that offending provision will be declared void, बस, and not the entire statute. खत्म बात। The whole law or act would not be held invalid, जो जरूरी है उसको हटा दिया जाएगा। That is the fundamental of severability. अब इसमें इंपॉर्टेंट जजमेंट हमने देखे हैं दो, A K Gopalan case of course और हमारा state of Bombay versus FN Balsara. तो ये दो केस में ये हुआ था। supreme court ने बोला था कि इनकंसिस्टेंसी ऑफ the constitution अगर हो रही है, only the dispute provision of the act will be void and not the whole of it, and every attempt should be made to save as much possible of the act. रोको इसको, बचाओ। अब कौन सा केस था ये? कौन सा केस था ये? लैंड रिफॉर्म्स, ठीक है, यहां से आया था। अब state of Bombay, 8 sections of the ये एक्ट था, Bombay prohibition act, were declared invalid. The Supreme Court said that the portion which was invalid to the extent of fundamental rights was separable from the rest of the act. ठीक है, बस सिंपल सिंपल है। आगे चलो, डॉक्ट्राइन ऑफ वेवर। वेवर माने माफ कर देना, जाने देना, छोड़ दिया। According to this doctrine of waiver, any person who is entitled to any right or privilege, जिसको कोई अधिकार का हक है पर वो अधिकार नहीं लेना चाह रहा है, वो कह रहा है नहीं चाहिए, बाहर में जाओ, नहीं रखूंगा, तो छोड़ सकते हो, आपकी मर्जी है, बस ठीक है। अगर if he does so with his free will, अगर वो अपनी मर्जी से कर रहा है तो it is a voluntary renunciation of a known right or privilege, और उसे पता हो कि ऐसा करने से उसको नुकसान क्या है। Doctrine operates on the assumption that a man is the best जज of his interest under any legal liability, कि कोई भी लीगल लायबिलिटी उसके ऊपर पड़ने वाली, कोई लीगल प्रॉब्लम चलने वाली है, एंड he knows कि क्या होने वाला है, and that he has the knowledge of the consequence while intentionally giving up the privilege of such right. ठीक बात कि अपनी प्रिविलेज छोड़ रहे हैं। अब a citizen of India can not waive off his fundamental rights. Doctrine of waiver is not applicable to fundamental right in India. ये एक केस था, यही केस था Basheshwar Nath versus the commissioner of income tax 1958। तो इस केस में supreme court ने कहा था कि ऐसा है, ये जो पेटिशनर है ना, इन्हें होश ही नहीं है, इन्हें पता ही नहीं है कि क्या करने जा रहे हैं, नहीं कर सकते आप, फंडामेंटल राइट नहीं छोड़ सकते अपने, फंडामेंटल राइट ही छोड़ दोगे अपने, वो नहीं कर सकते आप। Supreme Court rejected the contention of respondent that petitioner by voluntarily entering into an agreement to pay tax had waived his fundamental right guaranteed under Article 14. Supreme Court ने कहा कि ना, आर्टिकल 14 वो उसके तहत तुम क्या सोच रहे हो, तुम सबसे अलग हो? नहीं, तुम बराबर हो सबके। अब Supreme Court had held that the fundamental rights of a person can not be waived off. ये नहीं आप छोड़ सकते, खुद ही से आप खड़े होकर कह दो कि नहीं नहीं मुझे नहीं चाहिए मेरे फंडामेंटल राइट भी, मैं ऐसे ही ठीक हूँ। अरे भाई कैसे ठीक हो भाई, बिना फंडामेंटल राइट के रहे हो कैसे, कहाँ लेके जाओगे अपना personality. So doctrine of eclipse, eclipse माने क्या होता है? ग्रहण लगाना। अब ग्रहण क्या है? मान लो कोई पूरा एक्ट है, ये याद है, ये सूर्य ग्रहण है कुल मिला के। तो अब सूरज के सामने चांद आके खड़ा हो गया है। अब क्या हो रहा है यहां पे, एक ये पूरा एक्ट है complete existing law which violates the fundamental right. अब इसमें यहां फंडामेंटल राइट है इतने सारे यहां पे। अब क्या हो रहा है, the prospective nature of provision under article 13 clause 1, article 13 fundamental rights याद आ गया होगा मालिक। तो आर्टिकल 13 क्लॉज 1 कहता है हैज के any law inconsistent with the fundamental rights, ठीक है, has led to the emergence of doctrine of eclipse. क्या है एक्लिप्स में? This provision mainly deals with pre constitutional laws and declares all such laws as void to the extent to which they are inconsistent with the fundamental rights. सारे के सारे लॉज खराब हैं जब तक वो फंडामेंटल राइट्स के अगेंस्ट जा रहे हैं, फंडामेंटल राइट्स के साथ आ जाओ तो ठीक हो, बस कुल मिला के। फंडामेंटल राइट्स, अब देख लो यहां पे समझ में आएगा। Fundamental rights overshadow the law or act and makes it unforeseeable, makes sorry unenforceable, so but not void ab initio. Ab initio मतलब क्या होता है? Having no legal effect from inception. अब कुल मिला के मैं ये कह रहा हूं आपसे कि परेशान मत हो, जब तक फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन होता रहेगा तब तक कोई भी एक्ट चल नहीं सकता यहाँ पे, कोई भी लॉ चल नहीं सकता यहाँ पे। खास करके हम प्री कॉन्स्टिट्यूशनल एरा की बात कर रहे हैं, अगर वहां से आया हुआ कोई भी कानून है तो ये याद करना कि fundamental right have to overshadow such laws. Fundamental rights overshadows the law or act and makes it unenforceable but not void ab initio. के उनको लीगल इफेक्ट उनका खत्म हो जाएगा फ्रॉम इंसेप्शन, बस फंडामेंटल राइट वाला क्लॉज हटा दो, जहां से फंडामेंटल राइट वायलेट हो रहा है वो हटा दो। However if shadow cast on such law by relevant FR is removed by an amendment, अगर अमेंडमेंट के तहत वो आपने वो शैडो हटा दी जो फंडामेंटल राइट पे जो लग रही थी हटा, फिर तो वो ठीक है। The law <clears throat> then law would again become constitutional and enforceable, fundamental right नहीं छुआ जाएगा। ये थी डॉक्ट्राइन ऑफ एक्लिप्स, ग्रहण वाली। अब डॉक्ट्राइन ऑफ टेरिटोरियल नेक्सस मतलब क्या है समझने में? ये हमारा देश है, ठीक है, इस देश में दो तीन स्टेट हैं, होने को तो बहुत है पर हमने दो तीन लिए हैं। अब ये एक स्टेट है ए, ये एक स्टेट है बी, ये स्टेट है सी। अब क्या हो रहा है, ए और बी ने आपस में दोस्ती कर ली। इन्होंने बोला कि ऐसे कुछ एरिया पे अगर कोई चीज बन रही है इस पे ऐसे कुछ, ये एरिया कोई ज्योग्राफिकल एरिया नहीं है, मैं मान के चल रहा हूं ये इनका इनका अपना टेरिटोरियल डोमेन है, यहाँ यहाँ पे अपना कानून चला सकते थे। पर इन्होंने क्या किया, इन्होंने हाथ मिला लिया, इन्होंने कहा हमारे आने वाले सामान पे तुम टैक्स लगा लो, तुम्हारे आने वाले सामान पे हम टैक्स लगा लेंगे। तो अब एक टेरिटोरियल नेक्सस बन गया है, टेरिटोरियल कबाल बन गया है। कबाल माने CABAL, कुछ और मत समझना इसको, CABAL, एक कबाल, कॉर्पोरेशन, एक एमेलगेशन, एक कुछ भी और, ठीक है। तो laws made by state legislature are not applicable outside the state. पहली बात तो ये, जो स्टेट का कानून बन रहा है वो अपने स्टेट में बनेगा, एक्सेप्ट when, बस तभी when there is a sufficient nexus between the state and the object. यानी कि doctrine derives its power from article 245 of the Indian constitution, जो ये कहता है कि अगर दो स्टेट्स के बीच में नेक्सस है और ये चीज सेट हो रही है कि एक स्टेट का में जो टैक्स लग रहा है वो because of दूसरे स्टेट की प्रॉपर्टी के आने से लग रहा है, इसलिए लगाना पड़ रहा है, तो ठीक है, तो वो लग सकता है। क्या हुआ था state of Bombay versus RMDC, इसमें बोला गया, supreme court ने बोला कि there existed a sufficient territorial nexus to enable the Bombay legislature to tax the respondent RMDC as all the activities which the competitor is ordinarily expected to undertake took place mostly within Bombay. भले ही RMDC Bombay के स्टेट में नहीं थी, पर RMDC अपने काम कर रही है बॉम्बे में, तो टैक्स नहीं दोगे? टैक्स दोगे, बस उतनी चीज है ये, बस, ठीक है। Doctrine of pith and substance. Pith क्या होता है? पिथ मींस सच्चा नेचर क्या है, ट्रू भावना क्या है, ट्रू नेचर क्या है। Substance means the most important और एसेंशियल पार्ट ऑफ समथिंग। जैसे अब क्या है, यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट, तीन लिस्ट है हमारे यहां। अब ये तब होता है to resolve the inconsistency between laws made by centre and the state legislature. कि हमें पता है कि <clears throat> एक पर्टिकुलर कोई कानून है, law, it relates to a particular subject, चाहे किसी में भी हो, पर दोनों में बीच में कुछ ना कुछ उथल पुथल चल रही है कि कोई कह रहा है नहीं नहीं सर ये मेरे लिए था, ये मैं मेरी लिस्ट में था, मुझे करना था, आप क्यों कर रहे हो। स्टेट कह रहा है नहीं नहीं मैं करूंगा। सेंटर कह रहा है मान जाओ गुरु, थोड़ा सा तुम अब क्यों लड़ाई कर रहे हो। तो usually applies where the question arises out of question arises of determining whether a part of law, whether a particular law relates to a particular subject या फिर नहीं, ठीक है। तो पहली बार ही एक्नॉलेज हुआ था in the Canadian constitution and then in India, and it came to adopted in the pre independence period only. पहले ही चालू कर लिया हमने GOI 1935 में, हमने तभी कह दिया कि ये बढ़िया चीज है। ऐसे में क्या होगा, यूनियन और स्टेट लिस्ट के बीच में, कॉन्करेंट लिस्ट के बीच में अगर कोई उथल पुथल चल रही है कहीं में आपस में, और कोई कह रहा है कि नहीं नहीं सर ये तो मेरा था, और ये सेंटर कह रहा है भाई मान जाओ हमारा इस पर अधिकार है, हमारे पास doctrine of pith and pure substance है हमारे पास, ठीक है। अब आएंगे डॉक्ट्राइन ऑफ कलरेबल लेजिस्लेशन, मतलब कलरेबल मींस रंगीन कानून। तो कुल मिला के क्या है, मान लो मुझे कोई एक एक्ट पास करना था, अब मुझे पता है कि मैं एक पेंसिल पे 50% जीएसटी नहीं लगा सकता हूं, ठीक है, ओके, 50% जीएसटी स्टेशनरी एजुकेशनल चीज पे लगाना अच्छी चीज नहीं है, नहीं लगा सकता था मैं, ये गलत बात है। अब ऐसे में मैं किसी और तरीके से कोई और एक्शन के तहत किसी और एक्ट के बीच में घुसा दूं पेंसिल बीच में और बोल दूं पेंसिल तो पे तो 50% लगेगा, तो ये गलत बात है। बस यही है। When a legislature aims to do something that it is unable to do or is beyond its capability or authority, जब लेजिस्लेचर यानी पार्लियामेंट या स्टेट जो भी हो, जब उन्हें पता है कि वो इस चीज पे काम नहीं कर सकते हैं पर वो कर रहे हैं within the limitation of its government's constitution, it colours the law with a concealed motive or purpose, किसी और पर्पस के साथ उसको जोड़ दिया और करवा लिया, then allowing it to accomplish its original hidden goal, उसको कहते हैं डॉक्ट्राइन ऑफ कलरेबल लेजिस्लेशन। कि आपने अगर सीधी उंगली करके आपने अगर घी नहीं निकाला तो आपने उंगली टेढ़ी कर ली, this is wrong, ये नहीं कर सकते आप। लैटिन में एक फ्रेज है जो बोलते हैं whatever legislature can not do directly it can not do indirectly also. अगर आप ऐसे नहीं कर सकते थे तो आप ऐसे भी नहीं कर सकते थे, ठीक है, ये नहीं करना था आपको, क्यों किया, गलत कर दिया, आप इसको सही करो। जैसे MR Balaji versus state of Mysore case हुआ था 62 में, supreme court ने बोला it declared the state order reserving 68% of seats in education institutes null and void, क्योंकि आर्टिकल 15 क्लॉज 1 क्लॉज 4 का उल्लंघन चल रहा था, ये नहीं हो सकता था। जो बैकवर्ड क्लास के लिए स्टूडेंट्स का जो आरक्षण दिया गया था उसको स्टेट ऑफ मैसूर के लिए बोल दिया गया सॉरी नहीं जरूरत है आपकी, इतनी मेहनत क्यों कर रहे हो। फिर doctrine of implied powers. Implied power क्या होती है? इंप्लाइड माने इनहेरेंट, अपने आप से, जो लिखी नहीं गई है पर है। A political power that is not enumerated, जो लिखी नहीं गई है बट नॉनदलेस एग्जिस्ट्स, जो है, क्योंकि होने उसको होना ही होना है, because it is needed to carry out an express power. आप भले ही मत लिखो आप, पर वो उस पावर के बिना आपसे काम नहीं हो पाएगा, इसलिए वो जरूरी है वो power. Thus as the name suggests, implied power is something that has existence by virtue of express power and is something without which an express power cannot be exercised. नहीं चल सकती। तो ये तो अगर implied power क्या होगी, जैसे अब मैं सेंटर हूं यार, मेरे पास पावर है कि मुझे स्टेट्स का ध्यान रखना है। अब स्टेट्स कल को खड़े होकर ये ना बोलने लग जाए कि सर हम तो चले इंडिया से, या हम अपने आप से अलग सिक्का चलाएंगे अपने स्टेट में। अरे कैसे, सेंटर मैं इसीलिए हूं क्योंकि मेरे पास पावर है करेंसी को मोनेटाइज करने की, इनको सबको करेंसी बनवाने की, सब कुछ देखने की, और तुम कर रहे हो, खड़े हो गए अपने आप, भले ही पावर नहीं लिखी हो पर पावर है मेरे पास। अब doctrine of incidental and ancillary powers, ये क्या है? If a legislative body has the power to legislate on a particular matter, then they have the power to legislate on ancillary topics related to that matter. Ancillary माने साइड वाले, साइड वाले, साइड वाला, ठीक है, ठीक है, जो आजू बाजू भी है उसके, जैसे आर्टिकल 4। आर्टिकल 4 क्या कहता है कि altering the names of states, ठीक है, अंडर आर्टिकल 2 एंड 3। तो इसमें power to make consequential changes in the law on matter supplemental and incidental to the law providing for altering the names of state, कि ये कोई बहुत बड़ा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट नहीं माना जाएगा, ठीक है, ही चलेगा। अब आर्टिकल 169 ये कहता है, talks about the power given to the parliament on abolition और क्रिएशन ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल्स। जब किसी स्टेट में विधान परिषद बनवाने होते हैं, किसी स्टेट में लेजिस्लेटिव काउंसिल्स बनवाने होते हैं, तब क्या होता है, तब उस समय जो जो और बाकी प्रोसेस करवानी होगी वो भी मंजूर होगी, वो भी जाहिर बात है कि ठीक है। As may be necessary to give effect to the provisions of the law and may also contain such supplemental, incidental and consequential provisions as parliament may deem necessary. कि पार्लियामेंट को जो लगे था उस समय इंपॉर्टेंट है वो पार्लियामेंट करवा सकती है। डॉक्ट्राइन ऑफ प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट माने वही जो मैंने आपको बताया कि ट्रेडिशन, ट्रेडिशन, कस्टम, कस्टम है तो है, अब रहेगा, अब ये तो बदलना नहीं चाहिए जब तक जरूरी ना हो। तो भाई 141 क्या बोल रहा है कि a decision that has already been taken by a higher court is binding to the lower court and at the same time it stands as a precedent to the lower court judgment which cannot be altered by a lower court. Supreme court ने अगर दे दिया है कि हाँ आधार एक्ट ठीक है, आधार एक्ट में ये बस चेंजेस कर लो, आधार एक्ट उसके बाद ठीक है, उसके बाद लोअर कोर्ट कल को खड़े होकर ये नहीं कहेगा नहीं नहीं कौन सा आधार एक्ट मैं नहीं जानता, नहीं नहीं, supreme court ने कह दिया, सेटल कर दिया, ठीक है, अब रहेगा। ये principle is known as stare decisis, ये भी लैटिन फ्रेज है, स्टेयर डिसाइसिस एट नॉन क्वाइटा मोवेर, ठीक है, है तो है भैया, लैटिन वर्ड है, मान लो इसको ऐसे ही। It means to stand by the decided matters, जो मैटर डिसाइड हो गए, well settled position of law, well settled, settled, ये एक्चुअल लीगल वर्ड है, इनको ऐसे के ऐसे याद करना, ये यही लिखे जाएंगे, पोजीशन ऑफ लॉ, ऑफ लॉ, ठीक है। नाउ ये commonly known as concept of precedent India में, बस इतनी सी बात है। इसके बाद आगे चलो, doctrine of occupied field, also known as doctrine of covered field. ये क्या बोल रही है? ये बोल रही है कि जो डॉक्ट्राइन है of occupied field indicates a field that is or has been occupied, as the name suggest. It means that certain subjects in the state list are within the purview of the parliament. वो हैं ही हैं, रहेंगे, क्यों नहीं रहेंगे? जैसे ये नाम आती है, आपको समझ में आना चाहिए कि अच्छा Health is a state subject. फिर क्यों मिनिस्ट्री ऑफ आयुष है, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ है स्टेट, ये सेंटर की, और सब कुछ है, तो क्योंकि जरूरी है, क्योंकि it is an occupied field. ये स्टेट सारे अपने आप से नहीं करवा पाएंगे। आयुष योजना लगवाना, जन औषधि प्रोग्राम लगवाना, सब कुछ करवाना बहुत बड़ी चीज होती है। तो इसलिए सेंटर के पास ये कवर्ड फील्ड है, ऑक्यूपाइड फील्ड है। इनमें तो act of parliament is occupying a subject over which state legislature is also empowered to legislate. चाहे कॉन्करेंट लिस्ट का टॉपिक हो, चाहे स्टेट लिस्ट का टॉपिक हो, एग्रीकल्चर, ठीक है, एजुकेशन, ये सारे के सारे टॉपिक। अब प्रोस्पेक्टिव ओवररूलिंग कि ये आया है अमेरिकन सिस्टम से। इसमें बोला गया है that a decision made in a particular case would have operation only in the future and will not carry any retrospective effect. जो डिसीजन आया है वो आज आया है, आज से आगे चलेगा, आज के पीछे नहीं जाएगा वो जजमेंट। अब जो हो गया, अभी तक जो होना था उसको भूल जाओ, अब आज जजमेंट आ गया, प्रोनाउंस हो चुका है, ये अब आगे चलना है। नाउ ये पहली बार आया था Golaknath versus state of Punjab, याद आ गया, याद आ गया, versus state of Punjab. Golaknath, बहुत ज्यादा जमीन थी इनके पास, पंजाब सरकार ने कहा दे दो हमको, इन्होंने कहा नहीं दे रहे। फिर डॉक्ट्राइन ऑफ हारमोनियस कंस्ट्रक्शन, ये क्या कहती है? हारमोनियस कंस्ट्रक्शन माने कि भैया अच्छे से कर लो, कोई आपस में झगड़ा वगड़ा मत करो, avoidance of conflict. Provision of the statute, statute माने होता है कानून, कानून, ठीक है, कोई सा भी कानून, should not be interpreted और कंस्ट्रूड इन आइसोलेशन। किसी एक प्रोविजन को, प्रावधान को पढ़ के मैं सोचो कि हाय ये तो वायलेट कर रहा है फंडामेंटल राइट को, कि हाय ये तो वायलेट कर रहा है डीपीएसपी को, नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता है, ठीक है। उसको पूरे से पढ़ो, सब कुछ मिला जुला के पढ़ो, समझ में आ जाएगा कि क्या ये वायलेट सच में कर रहा है या नहीं कर रहा है। उसको पूरे से पढ़ो as a whole, so as to remove any inconsistency और रिप्यूनेंसी। अब ऐसे में क्या होगा कि the court must avoid a clash on contradicting provisions and they must construe the opposing provisions so as to harmonize them. कहां का भी यूज हुआ है ये? फंडामेंटल राइट्स एंड डीपीएसपी। ये केस याद है? फंडामेंटल राइट और डीपीएसपी के बीच में हारमोनियस, और difference between fundamental rights, between fundamental rights and legislative privileges, between fundamental rights and amendment procedures, ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट केस थे। और में से ये तो मैं बहुत बार बोल चुका हूं यार, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर FRs and other part of the constitution, that is say FD, ठीक है, मान के चलो कौन सा केस था ये, फंडामेंटल राइट और फंडामेंटल ड्यूटी, कौन इंपॉर्टेंट था? Between different entries of list, जितनी सारी लिस्ट है हमारी आपस में, ठीक है।
अब doctrine of liberal interpretation, simple बात है इसमें यह है, लिबरल होके सोचो, पूरा खुला होके सोचो, बहुत ही नैरो माइंड से मत पढ़ना कॉन्स्टिट्यूशन को। इन्होंने बोला है कि constitution must be interpreted in a broad and liberal manner and not in a narrow और पेडांटिक सेंस। कि ऐसा नहीं हो कि जरा सी बात सोच के उतना ही उतना बस सोच रहे हो, आगे कुछ सोच ही नहीं रहे हो। supreme court ने बोला हुआ है a constitutional provision is never static and it is ever evolving and ever changing and therefore does not admit of a narrow pedantic or syllogistic approach. Syllogistic, ये पता है कहां से आया वर्ड? ये आपको पढ़ना है सीसैट में। सिलोजिज्म, सिलोजिज्म याद है? सिलोजिज्म क्या होते हैं? कभी सॉल्व किए हैं केसेस सिलोजिज्म वाले? इसमें होते हैं all cats are dogs, all dogs are pens, some dogs are cats, ये वाले क्वेश्चन, तो उसको बोलते हैं सिलोजिज्म। तो सिलोजिज्म में क्या होता है कि वो नॉर्मल नहीं लगेगा, आप वर्ड सोच, आप सेंटेंस सुनोगे आपको लगेगा क्या लिखा है, क्या है ये, पर लेकिन वो सॉल्व होते हैं वेन डायग्राम से। जैसे ऑल कैट्स are dogs, हाँ ठीक है, and some dogs are pens, तो लो ऐसे बना दिया। तो इसमें से फिर देखो क्या ये पॉसिबल है, क्या ये पॉसिबल है। इसका मतलब होता है सिलोजिज्म सॉल्व करना, सिलोजिस्टिकली किसी चीज को सोचना। तो ये आपका सीसैट का पोर्शन बनता है और आपके और बाकी पीसीएस के छोटे मोटे और उससे नीचे वाले छोटे एग्जाम्स में ये आते हैं। सो यहाँ पे डॉक्ट्राइन ऑफ लिबरल इंटरप्रिटेशन खत्म होता है, यहाँ पे सारी डॉक्ट्राइन खत्म होती है। अब हम शुरू करेंगे बाकी supreme court की अदर पावर्स, यानी कि जो supreme court के पास जो और पावर हैं, एपेलेट, ओरिजिनल, एडवाइजरी, ये सारी जुरिस्डिक्शन के बाद supreme court के पास एक पावर और आती है, that is other powers of Supreme Court. अब इसमें जैसे क्या, it decides the dispute regarding the election of the president and the vice president, और ये जो बोलते हैं वो original, exclusive and final authority होते हैं। ये ही हैं जो inquire into the conduct and behaviour of the chairman and members of UPSC, SPSC, JSPSC on a reference made by the president. If it finds them guilty of misbehavior, it can recommend president for their removal. और जब ये अपनी एडवाइस देंगे, that advice is binding on the president, क्योंकि इन्होंने फिर वो खोजबीन के, एनालाइज करके, इंटरोगेट करवा के, सब करवा के तब वो फाइंडिंग दी है निकाल के। It is authorised to withdraw the cases pending before the high courts and dispose them by itself. High court से बोले लाओ इधर लाओ केस, तुमसे नहीं हो पा रहा, इतने समय से दे रखा था, लाओ अब लाओ, मैं दो हम करें। It can also transfer a case or appeal pending before one high court to another high court. एक हाई कोर्ट को छोड़ के बोले कि तुम अब छोड़ दो, मद्रास हाई कोर्ट को दो, वो सॉल्व कर देंगे, ठीक है। A law and judgment of Supreme Court is binding on all courts in India. ये तो है ही, यही तो हमारा सिंगल वर्टिकल इंटीग्रेटेड जुडिशरी का पहचान है। अब it has power of judicial superintendence and control over the courts and tribunals in the country functioning in the entire territory of the country. कि जितनी देश में जितनी कोर्ट कचहरी चल रही हैं, ट्राइब्यूनल चल रही हैं, they Work under the supervision and superintendence of Supreme Court. Now Supreme Court का जो जुरिस्डिक्शन है और जो पावर है with respect to matters in the union list है can be enlarged by the parliament. करवा सकती है पार्लियामेंट चाहे तो यूनियन लिस्ट के ऊपर जो supreme court के पास जो जुरिस्डिक्शन है, supreme court कानून नहीं बना सकती है, पर supreme court कानून बनने के बाद सुनेगी तो सही ना। अब उसको पार्लियामेंट और एनलार्ज कर सकती है उस अपने इस डोमेन को। Its jurisdiction and powers with respect to the other matters can be enlarged by a special agreement of the centre and the states. चाहे तो स्टेट ये भी कहते हैं कि हाँ सर एक काम करो, आप हमारे टॉपिक भी दे दो supreme court को, supreme court उस पर भी चर्चा कर सकती है। ठीक है, कर सकती है तो बहुत अच्छा ही है फिर तो। अब यहां पे हम डिफरेंस देखेंगे हमारे और अमेरिकन supreme court के बीच में कैसे कैसे हैं। हमारे के पास है original jurisdiction is confined to federal cases only, ठीक है। यहां पे क्या है, its original jurisdiction covers not only federal cases but also cases relating to naval force, maritime activity, ambassadors, सबके सब उनके ऊपर भी अमेरिकन supreme court पूरी निगाह रखती है। वहां की नेवी के ऊपर, वहां की एयरफोर्स के ऊपर, सोचो वहां की मैरीटाइम एक्टिविटी जितनी जो उनकी नौसेना की जो एक्टिविटियां चल रही हैं, जो पानी में उनकी जितनी गतिविधि चल रही है उसके ऊपर भी सुन लेगी वो। Now it's appellate jurisdiction, यानी उनका जो हाईएस्ट अपील वाला जो पोर्शन है, covers constitutional, civil and criminal cases. यहां पे is confined to only constitutional cases only. American Supreme Court has no such plenary power, absolute power नहीं है उनके पास। यहां पे it has a very wide discretion to grant special leave petition in any matter against the judgment of any court or tribunal. वहां है ही नहीं, क्योंकि सारे के सारे जो supreme court हैं वो स्टेटों के पास हैं अपने अपने नीचे, उनके ऊपर अपील कोई है ही नहीं वहां पे। अब it has no advisory jurisdiction, it has advisory jurisdiction. ये एडवाइस देते हैं ये हमारे राष्ट्रपति जी को। नाउ इनका जुडिशियल रिव्यू is limited. यहां पे जुडिशियल रिव्यू जो है बहुत वाइड है। जुडिशियल रिव्यू यहां पे मतलब जो है वो कुल मिला के सबकी गर्दन पकड़ लेते हैं। अब कई बार supreme court के सिटिंग जजेस ने बोला है कि बेटा हमसे बड़ी पावर कोई नहीं है, चाहे कोई कुछ भी कह ले, president of the free world, most powerful person of the western hemisphere, राष्ट्रपति है यूएस का, बेटा नहीं, जो अमेरिकन supreme court के पास जुडिशियल रिव्यू की पावर है वो बहुत बड़ी पावर है, बहुत ज्यादा। कांग्रेस की, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव की, सेनेट की, किसी और की, राष्ट्रपति के एडमिनिस्ट्रेशन में किसी की भी वो खिंचाई कर सकते हैं और वो कर देते हैं। It defends right of the citizens according to the procedure established by law, यहां पे according to the due process of law. पर supreme court ने मेंशन कर दिया है कि हमारे यहां भी due process of law ingrained है, क्योंकि already procedure established by law है, इसलिए इसमें हमारा डीपीएल भी पीछे पीछे है हमारे साथ, मानना पड़ेगा। Its jurisdiction and powers can be enlarged by parliament, यहां पे are limited to that conferred by the constitution. जो संविधान में लिख दिया गया वो अब अमेरिकन supreme court के पास उतना ही है। Now Power of judicial superintendence and control over state high courts due to integrated judicial system है ही। हमारे इलाहाबाद हाई कोर्ट हो, चाहे जयपुर हाई कोर्ट हो राजस्थान, चाहे कोई और हाई कोर्ट हो, सबके सब supreme court के अंडर है। यहां पे कुछ है ही नहीं। यहां पे it has no such power due to double और सेपरेटेड सिस्टम हमारा जुडिशरी का अमेरिका में, वो डिफरेंस इनके यहाँ है। यहां पे एक और है कि जितने सारे ये आर्टिकल थे जो रिलेट कर रहे थे, जो हमने अभी पढ़े हैं, ठीक है, आर्टिकल नंबर 124 से लेके हमारा 147 तक हमने यहां पढ़ डाला, ये यहां पे खत्म हो रहा है। अब इसके बाद चैप्टर ये खत्म हुआ, अभी चलते हैं हम अपने PYQs पे। अब higher judiciary, supreme court, high courts के ऊपर धमाधम क्वेश्चन है। 13 में, 17 में, 18 में, 19 में तो दो क्वेश्चन आए हैं, एक ये, एक ये, उसके बाद 20 में ये, 21 में ये। खैर मेंस में तो आप आगे देखना, पहले प्री देख लो। तो 2022 का question, simple question, statement straight forward है बुक से। Pursuant to the Sanyal Committee's report, the Contempt of Court Act 1971 was passed. Yes, perfect, correct. हमारे एडिशनल सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया, तो इन्होंने रिपोर्ट दी 2 साल में, उसके 8 साल बाद फिर जाके हमारा COCA 1971 हमारा आया। फिर Constitution of India empower Supreme Court and the High Courts to punish for the contempt of themselves. Very good, yes. The Constitution of India defines civil contempt and criminal contempt. No, why? यही तो बना है COC act के तहत, और आया ही क्या है फिर? तो ये हमारा आया है एक्ट के तहत। ये संविधान ने कभी डिस्क्राइब नहीं किया है कि सिविल और क्रिमिनल कंटेम्प्ट क्या होती है। उन्होंने कहा हाँ कंटेम्प्ट की सजा आप दे सकते हो, ठीक है। In India the parliament is vested with the powers to make laws on the COC. Yes, because the parliament made a law already on COC. So 1, 2 and 4, that is statement option B. Coming to next question, 2022 का क्वेश्चन है ये। तो क्या क्वेश्चन था? Government law officers, legal firms, ये रिकॉग्नाइज होते हैं as advocates, but corporate lawyers and patent attorneys are excluded from the recognition as advocates. No, sorry, very wrong statement. Advocates Act, Advocates Act एक चीज है, तो इस एक्ट के तहत बोला गया है ये सब के सब जो हैं, ये सारे के सारे एडवोकेट माने जाएंगे, ये एडवोकेट हैं। अब ठीक है, दूसरी स्टेटमेंट सुनते हैं। Bar councils have the power, bar councils have the power to lay down the rules relating to legal education and recognition of law colleges. Yes, जैसे मेडिकल काउंसिल होता है जो देश में हायर मेडिकल एजुकेशन को रेगुलेट करता है, बताता है, ऐसे ही बार काउंसिल है जो हमारा लॉ सिलेबस, जो हमारा जितना भी हमारा LLB का जो करिकुलम है उसको डिजाइन करता है। ये बताता है कि लॉ कॉलेजेस में क्या पढ़ाया जाना चाहिए, कितने लेवल का पढ़ाया जाना चाहिए, etcetera etcetera. Now ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन की बात हो रही है supreme court के। क्वेश्चन है कि a dispute between the government of India and one or more states, क्या ये ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन में आएगा? यस, ये आएगा। A dispute regarding elections to either house of the parliament on that of the legislature of state, no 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 no, MPs वगैरह के इनके नहीं आते हैं। A dispute between the government of India and a UT, of course not, because government and UT are already on the same page. Government he control करती है UT को। A dispute between two or more states, yes, ये आता है। तो 1 और 4 आ रहे हैं, हमारा आंसर है C. Now coming to next question, power of Supreme Court of India to decide disputes between centre and states falls under original jurisdiction. यही तो इनका ओरिजिनल काम है, पहला ही काम इनका यही बनाया गया है कि सुनो सबकी लड़ाई झगड़े। नाउ 2012 का question, what is the provision to safeguard the autonomy of the Supreme Court of India? क्या क्या प्रोविजंस हैं? While appointing the Supreme Court judges, the President of India has to consult the CJI. Yes, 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 absolutely. Now, Supreme Court judges can be removed by Chief Justice of India only. No, कहां से? कदापि नहीं। Impeachment, removal, यही तो कहानी है पूरी। Now, salaries of the judges are charged on the CFI to which the legislature does not have to vote. Yes. All appointments of officers and staff of the Supreme Court of India are made by the government only after consulting the Chief Justice of India. No, absolutely no. कई ऐसे ऑफिसर्स होते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक होते हैं supreme court में, जो सीजेआई साहब खुद से अपॉइंट करवाते हैं, अपने नाम से अपॉइंट होते हैं, वो राष्ट्रपति जी से या सरकार से मंजूरी लेकर नहीं होते हैं। सो आंसर is पहली स्टेटमेंट सही है और तीसरी स्टेटमेंट सही है, 1 and 3 only, correct हो गया यहां से। आगे चलते हैं। Power to increase the number of जजेस in Supreme Court of India is vested in 2014 का क्वेश्चन, बहुत simple question, in the parliament. ये तो सोचना भी नहीं है, पार्लियामेंट ही एक्ट बनाता है, नंबर ऑफ जजेस अमेंडमेंट एक्ट, ठीक है। तो अब आगे चलो, the motion to impeach a जज of the Supreme Court of India, यहां पे एन आ गया है, इसको हटा देते हैं, of India can not be rejected by the speaker of the Lok Sabha. क्या ऐसा हो सकता है? No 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 no, speaker can reject that motion which encourages, which intends to remove a sitting judge. Speaker can reject it, speaker कर सकता है रिजेक्ट, और स्टेटमेंट कह रही है कि स्पीकर can not reject, मतलब can not be rejected by the speaker. So statement is wrong. Constitution of India defines and gives details of what constitutes incapacity and proved misbehaviour. No, supreme हमारे संविधान ने कुछ भी नहीं बताया है कि क्या चीज मानी जाएगी प्रूवन मिसबिहेवियर, क्या चीज मानी जाएगी इनकैपेसिटी, संविधान को नहीं पता। संविधान ने कहा है ये इंक्वायरी कमेटी जाने।
अब details of the process of impeachment of the judges of the Supreme Court of India are given in the Judges Inquiry Act of 1968. Yes, ये है, ये करेक्ट है हमारे यहाँ। अगर if the motion of the impeachment of a judge is taken up for voting, अगर वोटिंग हो गई, ठीक है, the law requires the motion to be backed by each house of the parliament and supported by a majority of total membership of that house and by not less than 2/3 of total membership of that house present voting. बिल्कुल करेक्ट, बिल्कुल सही वाला correct, 3 and 4 only, correct answer. आगे चलते हैं। With reference to Constitution of India, prohibition or limitation or provision contained in ordinary laws cannot act as prohibitions or limitations on the constitutional powers under Article 142, which is power of Supreme Court. Supreme Court का special power, ये क्या power है? To summon, summon करेंगे या डॉक्यूमेंट मंगवाएंगे, ये सब करवा सकती है। तो अब supreme court की पावर की बात हो रही है, सो बात करते हैं। Decision taken by Election Commission of India while discharging its duties cannot be challenged in any court. No, wrong, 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 wrong. गलत, गलत, गलत। Supreme Court of India is not constrained in the exercise of its power by laws made by the Parliament. No, ये सही है। तो it is not constrained in the exercise of its power. अब in the event of a grave financial crisis in the country, the President of India can declare a financial emergency without the council of the cabinet. Very wrong. बिना कैबिनेट की मंजूरी के, बिना कैबिनेट की सलाह के राष्ट्रपति जी हाथ भी नहीं उठा सकते हैं, उन्हें करना पड़ेगा जो कैबिनेट कहेगी। Now state legislatures can not make laws on certain matters without the concurrence of the union legislature. No, wrong. State legislatures have their own state list, जहां पे वो अपना काम करते रहते हैं। तो statement B is only correct, जो supreme court की स्पेशल पावर का बखान करता है कि ठीक है। अब आगे चलो। With reference to Indian judiciary, consider the following statements. बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। Now any retired जज of the Supreme Court of India can be called back to sit and act as the Supreme Court judge by the Chief Justice of India with prior permission of the President of India. Yes, correct, बिल्कुल सही है। A High Court in India has the power to review its own judgment as the Supreme Court does. अब यहां पे क्या हुआ है, कई लोगों ने इसका आंसर गलत कर दिया था और लोगों ने बोला था कि ये स्टेटमेंट गलत है, पर ऐसा नहीं है, दोनों आंसर सही हैं इसके, दोनों स्टेटमेंट सही हैं। हाई कोर्ट के पास भी रिव्यू जुरिस्डिक्शन है अपना। नाउ इनमें से कौन है जो संविधान का कस्टोडियन है? कई पीएसआईआर के स्टूडेंट्स ने इसमें गलती कर दी। अब कई पीएसआईआर के स्टूडेंट्स को लगेगा, बोल रहे थे कि सर सर प्रेसिडेंट है, प्रेसिडेंट है। अरे भाई, संविधान का कस्टोडियन, गारंटर और पूरा संविधान का प्रोटेक्टर कौन है? हमारा supreme court of India ही तो है, बचा कौन? यही तो रहेगा। सो विद that हमारे यहाँ PYQs खत्म होते हैं और इसी के साथ इस चैप्टर को हम अलविदा कहते हैं। अगली क्लास में चलेंगे नेक्स्ट चैप्टर पे। Till then you stay safe, stay healthy, good luck.